Hey guys, hello everyone, good morning, good morning, good morning. मेरी आवाज आ रही है कि एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन के अंदर सभी लोग बता दो। बच्चा लोग मेरी आवाज आ रही है क्या सभी को? Am I audible to everyone? एक सेकेंड, चलो यार मेरे को मेरी आवाज आ रही है। I hope कि आप लोगों को मेरी आवाज आती होगी। एक बार जल्दी से कमेंट में बता दो यार, ये कौन है यार NCERT. अरे भाई यार लोग सुबह सुबह उठ के भगवान का नाम लेते हो तुम, ये बेस्ट वो बेस्ट, कल के दिन बोलोगे कि that Ravi's father is best, my father is not best, ऐसा बोलोगे क्या? नहीं बोलोगे ना, तो नहीं बोलते बेटा, ठीक है ना, ऐसा नहीं बोलते कभी भी। Okay, good morning, good morning, good morning. यार मेरा बाल अभी तक ठीक नहीं हुआ, it is under process कि वो शाम तक ठीक हो जाना चाहिए यार। ओके ओके चलो यार बहुत बढ़िया। तो we will wait for one minute, पहले सभी को ज्वाइन कर लेते हैं। माइंड फ्रेश है सभी का? बताओ क्या माइंड सभी का फ्रेश है बच्चों? Is your mind is fresh, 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 fresh है माइंड? माइंड फ्रेश है? चलो आ जाओ, एक सिंगल शॉट में इसको निपटा देते हैं यार, भले दो या तीन बज जाए लेकिन मैं इसको खत्म करवा दूंगा, ठीक है। हाँ, सो अभी हम लोग Body Fluids and Circulation को एक सिंगल शॉट में ना पूरा का पूरा निपटा देंगे यार। बच्चों ये चैप्टर जो है ना बहुत ज्यादा कंसेप्चुअल चैप्टर है यार, ये बहुत ज्यादा कंसेप्चुअल चैप्टर है, इसको तुम रट नहीं सकते हो यार, है ना। इसको अगर कोई टीचर अगर तुमको ये बोले कि इसको रट के जाना है ना, फिर वो टीचर को पढ़ाना छोड़ देना चाहिए यार। ये पूरा कंसेप्चुअल है और इसमें NCERT समझना बहुत जरूरी है। अगर NCERT नहीं समझ में आएगा तो कटोरा लेके बैठना पड़ेगा अपने को फिर किसी मेडिकल कॉलेज के बाहर, या तो फिर चाय का जो वैकेंसी निकलेगा मेडिकल कॉलेज में चाय बनाने का वैकेंसी, उसका वैकेंसी लेना पड़ेगा। ओके हाँ, एक ही शॉट में इसको निपटा देते हैं, ठीक है। ओके चलो यार, should we start now? Okay देखो Body Fluids and Circulation में अपन क्या पढ़ेंगे बच्चों? सबसे पहली बात हम लोग पढ़ेंगे ब्लड क्या है, ब्लड क्या है, ठीक है, और ब्लड का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है। यही दो चीज आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, ये दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। So without wasting any further time आइए शुरू करेंगे इसको। Okay let's start this chapter. कल क्लास नहीं हो पाई थी जिसके लिए सो सॉरी यार, मुझे दिल से ना माफ कर देना तुम लोग, ठीक है ना। कल का मेरा दिन बड़ा पनौती गया था। ओके अच्छा, शुरू करने से पहले कितने लोगों ने एन्युइटी नहीं लिया? जिसने नहीं लिया भाई एन्युइटी इस क्लास के बाद सभी लोग जाके बाय कर लेंगे, ठीक है। वो टेस्ट सीरीज का फिर मैं प्राइस है ना चौदह सौ कर दूंगा, वो बन जाएगा उस समय तुम्हारा, देख वही वो होगा एग्जाम के पहले ना, वही होगा, ये Unacademy कर देगी, ठीक है ना, तो उससे पहले तुम ले लेना। चलो आ जाओ जी, शुरू करें बच्चों, आइए चलो। सबसे पहली बात तुम्हारी NCERT क्या कहती है? NCERT कहती है you have learn that all the living cells have to be provided with the nutrient. बच्चों जितने भी लिविंग सेल्स हैं क्या उनको न्यूट्रिएंट चाहिए? क्या जितने भी लिविंग सेल्स हैं उनको न्यूट्रिएंट चाहिए? अब ये न्यूट्रिएंट मिलेगा कैसे? सारे लिविंग सेल्स को न्यूट्रिएंट मिलता कैसे है जी? देखो तो जब भी तुम्हारा जो एब्जॉर्बेबल फूड होता है, Absorbable food. आपको याद होगा विलाई में फूड है ना एब्जॉर्ब होते हैं, विलाई में ना फूड आपके एब्जॉर्ब होते हैं। विलाई में जब फूड एब्जॉर्ब होते हैं ना तो एक्चुअली में जाते कहां पर है बच्चों, वो जाते हैं आपके सेल के पास। तो एब्जॉर्बेबल फूड के क्लास में कौन कौन आ जाएगा तुम्हारे पास, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, यही सब होता है। हम्म, आइए जी बच्चों, क्या सेल को ऑक्सीजन चाहिए? क्या क्या सेल को ऑक्सीजन चाहिए? अच्छा, ऑक्सीजन क्यों चाहिए? ऑक्सीजन का ना मेटाबॉलिक फंक्शन होता है बच्चों, ऑक्सीजन का मेटाबॉलिक फंक्शन होता है। और कोई मुझे बताएगा कि सर वो कौन सा मेटाबॉलिक फंक्शन है? That is a respiration. Oxygen respiration में मेजर रोल प्ले करता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद तुम्हारी NCERT कह रही है कि तुमने उसको न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करा दिया, तुमने उसको ऑक्सीजन प्रोवाइड करा दिया, एंड अदर एसेंशियल सब्सटेंसेस। भाई लिविंग सेल को ना और भी एसेंशियल सब्सटेंसेस चाहिए। अब वो कौन कौन से होंगे जी बच्चों? उसमें तुम्हारे हो जाएंगे हार्मोन्स और एलिमेंट्स लगते हैं, जैसे कि ब्लड क्लॉटिंग में कैल्शियम की आवश्यकता होती है, है ना। ब्लड में बहुत सारे हार्मोन्स होते हैं, एंटीकोगुलेशन हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है कि ब्लड की विस्कोसिटी भी एक मेंटेन्ड रहती है, रहती है नहीं? अच्छा, जो हार्मोन ब्लड में मिलता है वो हार्मोन्स को अपन क्या कहते हैं बच्चों बताओ? एक्सोक्राइन ग्लैंड का सिक्रेशन होगा या वो एंडोक्राइन ग्लैंड का सिक्रेशन होगा? तो वो आपके पास एंडोक्राइन ग्लैंड का सिक्रेशन होता है बच्चों, है ना, एंडोक्राइन ग्लैंड का सिक्रेशन है, क्योंकि वो सीधा ब्लड में आके ड्रेन कर रहा है आपका। डन है बच्चों, आ जाओ जी। अब ऑल्सो द वेस्ट और हार्मफुल सब्सटेंसेस प्रोड्यूस्ड। क्या बच्चों सेल आपका हार्मफुल सब्सटेंस बनाता है क्या? क्या सेल आपका हार्मफुल सब्सटेंस बनाता है क्या? अब ये हार्मफुल सब्सटेंस कौन है? ये हार्मफुल सब्सटेंस है तुम्हारा कार्बन डाइऑक्साइड। जब मेटाबॉलिज्म हो जाता है ना तो ये कार्बन डाइऑक्साइड का प्रोडक्शन करता है सेल। अब क्या होगा जी, it have to be removed continuously for a healthy function. इसका मतलब क्या बच्चों कि ऑक्सीजन आपको कॉन्टिन्यूअसली सप्लाई करना है और कार्बन डाइऑक्साइड आपको कॉन्टिन्यूअसली बाहर निकालना है ऑफ द टिश्यू, टिश्यू के बाहर आपको बाहर निकालना है जी। क्लियर है क्या? अच्छा, अब ये सब काम कौन करेगा? अगर आपको याद होगा तो हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में क्या बोला था कि ऑक्सीजन टिश्यू के पास कैसे आ रहा है बच्चों? ऑक्सीजन टिश्यू के पास किसके द्वारा आ रहा है? ब्लड के द्वारा आ रहा है। टिश्यू से कार्बन डाइऑक्साइड कैसे जा रहा है? तो ब्लड के द्वारा जा रहा है। तो ये पूरा जो काम है वो कौन देखने वाला है? वो ब्लड सर्कुलेशन देखने वाला है। देखने वाला है कि नहीं देखने वाला है? यस, आप देखो यार, हम्म, ठीक है। अब यहां पर ना देखो साफ साफ लिखा है, it is therefore essential to have a efficient mechanism. अब ये इफिशिएंट मैकेनिज्म कौन है बच्चों? ये है आपका ब्लड सर्कुलेशन, ये है आपका ब्लड सर्कुलेशन।
ये वो इफिशिएंट मैकेनिज्म है blood circulation for the movement of this substance to the cell and from the cell. ध्यान देना मुन्ना, टू दी सेल का मतलब क्या है जी? सेल के पास कौन आ रहा है? टू दी सेल, सेल के पास आ कौन रहा है? ऑक्सीजन आ रहा है। फ्रॉम दी सेल, सेल से लेकर हम किसको जा रहे हैं बच्चों? हम कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर जा रहे हैं। क्लियर है? यहां तक बातें क्लियर है? अच्छा, तो मुन्ना ये जो ब्लड सर्कुलेशन है वो सारे ऑर्गेनिज्म में रखना पड़ेगा? बोलो यार, क्या ये जो ब्लड सर्कुलेशन का जो मेथड है ट्रांसपोर्ट में के लिए आपको हेल्प कर रहा है, तो छोटा ऑर्गेनिज्म हो चाहे वो बड़ा ऑर्गेनिज्म हो, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर ये होना चाहिए भैया। कैसे आ जाएगा? देखो कैसे आएगा अब उसके अंदर। अब different group of animals have evolved a different method for this transport. अब ये दिस ट्रांसपोर्ट का मतलब क्या है मुन्ना? ओके, दिस ट्रांसपोर्ट का मतलब जो भी न्यूट्रिएंट का ट्रांसपोर्टेशन करना है, अलग-अलग ऑर्गेनिज्म ने अलग-अलग तरीके से अपने आप को मॉडिफाई किया। जैसे कि अब सिंपल ऑर्गेनिज्म लाइक, अब सिंपल ऑर्गेनिज्म में कौन-कौन आएगा बच्चों? स्पंजेस आएंगे, फाइलम पॉरीफेरा और सिलेंट्रेटा। अब ये लोग क्या करते हैं मुन्ना? They circulate water from their surrounding through their body cavities to facilitate the cell to exchange this substance. अगर आपको याद होगा, अगर आपको याद होगा तो इनके पास क्या होता है बच्चों? अब मैं यहां पे अगर लिखूं स्पंजेस के बारे में, स्पंजेस के पास क्या होता है? स्पंजेस में आपका ऑस्टिया होता है, ऑस्टिया, ऑस्टिया पोर्स है, ऑस्टिया द्वारा वो तुम्हारा स्पॉन्जोसिल में जाएगा, कैविटी में जाएगा, कैविटी में जाएगा। ओके, ऑस्टिया, ऑस्टिया द्वारा तुम्हारा स्पॉन्जोसिल में जाता है और फिर बाद में तुम, तुम्हारे पास क्या होगा जी, ये बाहर की ओर निकल जाएगा जी, ऑसिकुलम। ऑस्टिया, एक मिनट रुक जाओ, एक पता नहीं क्या हो रहा है तुमको, मेरी ये दिख रही है क्या स्क्रीन विजिबल? अरे यार ये क्या हो गया यार, इस सुबह सुबह देखो यार, यही लोग भगवान का नाम लेते हैं, हमारे इधर ये चल रहा है। देखो तो ऑस्टिया तुम्हारे पास क्या होता है ना, फाइन, चलो ऑस्टिया तुम्हारे पास एक्सटर्नल पोर होता है बच्चों, ये आपका एक्सटर्नल पोर है, इसके द्वारा पानी अंदर की ओर एंटर की, पहले गई सेंट्रल कैविटी में, सेंट्रल कैविटी को अपन क्या कहते हैं, स्पॉन्जोसील कहते हैं, और स्पॉन्जोसील से होते हुए ये ऑसिक्यूलम द्वारा एग्जिट कर लेती है क्या? यही है क्या ट्रांसपोर्ट, यही पाथवे है बच्चों, क्या यही पाथवे है? तो ये आपको पॉरीफेरा में देखने को मिलता है। अच्छा, स्पंजेस में लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कौन सा है? सेलुलर लेवल होता है आपका ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो स्पंजेस और सिलेंट्रेटा में ना बहुत सिंपल तरीके से पूरे बॉडी कैविटी, पूरे बॉडी कैविटी द्वारा आपका ट्रांसपोर्टेशन चल रहा है बच्चों, ठीक है, याद रहेगा ये चीज, याद रहेगा। अच्छा, अब जो सेल आपका यहाँ पे इन्वॉल्व होता है उसका नाम होता है क्या जी मुन्ना? सेल का नाम क्या होता है यहाँ पे? कोएनोसाइट सेल्स होते हैं क्या आपके? कोएनोसाइट सेल्स होते हैं जी, ओके, ठीक है, हम्म, चलो आगे सुनो। अब ये तो क्या सिंपल ऑर्गेनिज्म के बारे में, लेकिन कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में क्या होता है मुन्ना? देखो, more complex organism uses a special fluid. बेटा इस स्पेशल फ्लूइड का नाम क्या है? इस स्पेशल फ्लूइड का नाम है ब्लड।
Blood. Okay, within the within their bodies to transport such a material. ठीक है, तो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में ब्लड आपको देखने को मिलेगा। अब देखो जी, थोड़ा ब्लड के बारे में भी हम लोग बात करेंगे बहुत डिटेल में, अभी आगे इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। अब blood is the most commonly used body fluid by most of the higher organism. तो पेपर में आता है most commonly used body fluid कौन सा है मुन्ना, most commonly used body fluid, तो वो होगा तुम्हारा ब्लड। अब ब्लड को यूज कौन कर रहा है बच्चों? हायर ऑर्गेनिज्म इसको यूज करता है जी। जैसे कि इंसान भी इसको यूज करता है क्या ब्लड को? यस, ब्लड को इंसान भी यूज करता है। अच्छा, इसी की तरह हमारे पास है ना एक और एक तुम्हारे पास बॉडी फ्लूइड देखने को मिलता है बच्चों, उसका नाम है तुम्हारा लिम्फ। यार लिम्फ के ऊपर है ना हम लोग बहुत डिटेल में बात भी करेंगे, थोड़ा सा ना जानकारी है लिम्फ के बारे में लिख लो यार। लिम्फ के बारे में ना कुछ मेजर पॉइंट है, मैं यहाँ पे लिखा देता हूँ। लिम्फ को ना अपन मिडल मैन भी कहते हैं, इसको मिडल मैन भी कहते हैं, या इसी को बच्चों हम लोग इंटरस्टिशियल फ्लूइड भी कहते हैं, इसी को इंटरस्टिशियल फ्लूइड भी कहते हैं। ये पेल येलो कलर का होता है और यहां पे ना डब्ल्यूबीसी प्रेजेंट होते हैं, ये ध्यान रखना, आपके लिम्फ में ना डब्ल्यूबीसी रहते हैं। ओके, तभी तो हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों कि जो लिम्फोसाइट्स होते हैं और डब्ल्यूबीसी का काम ही है ना डिफेंस मैकेनिज्म में आपका हेल्प करना, तो ये वहां पे आपके हेल्प करते हैं जी। चलो, so another body fluid is a lymph which also help in the transport of certain substances. ठीक है, एक्सेप्ट क्या, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट मैं यहाँ पे एक्सेप्ट लिखा देता हूं बच्चों, एक्सेप्ट ब्लड। ये आपका ब्लड को ट्रांसपोर्ट नहीं कर पाता। क्यों नहीं कर पाता पूछो यार, Except RBC, red blood cells को ये ट्रांसपोर्ट नहीं कर पाता क्योंकि ये साइज में बहुत बड़े हैं ना, ये पार नहीं हो पाते। एक्चुअली में ना लिम्फ तुम्हारा लिक्विड सब्सटेंस होता है, कैसे काम करता है ना मैं आगे बताऊंगा आपको, ठीक है। अच्छा, in this chapter you will learn about the composition and the properties of the blood. हम लोग ब्लड के बारे में पढ़ेंगे, लिम्फ के बारे में पढ़ेंगे। लिम्फ का ही दूसरा नाम होता है बच्चों टिश्यू फ्लूइड। ये लाइन को ध्यान रखना, टिश्यू फ्लूइड क्यों कहते हैं उसे मैं बताऊंगा अभी। ओके आ जाओ जी। And the mechanism of the circulation of blood is also explained here. इस चैप्टर में हम लोग यही सब पढ़ने वाले। इस पैराग्राफ में किसी को डाउट है बच्चों? क्या इस पैराग्राफ में किसी को डाउट है? जल्दी बताओ। बिल्कुल भी नहीं। यहां पे यही बोला गया कि ब्लड के द्वारा क्या होगा कि ऑक्सीजन सेल को दिया जाएगा और सेल से कार्बन डाइऑक्साइड लेके बॉडी के बाहर पंप किया जाएगा जी। ओके, ये सब काम करने के लिए हमारे पास कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में ब्लड होता है और सिंपल ऑर्गेनिज्म में क्या होता है बच्चों, और वाटर के द्वारा ही सर्कुलेट होकर चीज आपकी ट्रांसपोर्ट होती है। याद रखना सिंपल ऑर्गेनिज्म में पानी ही सर्कुलेट करके सब ट्रांसपोर्ट करने वाला है, पानी ही सर्कुलेट करके सब ट्रांसपोर्ट करेगा बच्चों। चलो शुरू करें blood. Let's start with the blood. Blood से अभी हम लोग शुरू करते हैं बच्चों। आइए जी, अब सबसे पहले कुछ कुछ बातें मैं आपको ब्लड के बारे में बता दूं बच्चों। ब्लड के बारे में कुछ कुछ बातें हमें पता होना बहुत जरूरी है। देखो बच्चों, ब्लड ओवरऑल तुम्हारा हंड्रेड परसेंट है क्या? ब्लड तुम्हारा ओवरऑल हंड्रेड परसेंट है, लेकिन ब्लड को डिवाइड किया गया दो कंपोनेंट्स में। एक होता है तुम्हारे पास प्लाज्मा और एक होता है आपका फॉर्म्ड एलिमेंट। क्लियर है? अब देखो यह जो प्लाज्मा होता है ना वो 55% बियर करेगा और फॉर्म्ड एलिमेंट आपका 45% मिल, मिलके बनता है। ठीक है, अब देखो जी, प्लाज्मा के अंदर दो चीजें आती हैं, एक आता है वाटर, एक आपका आएगा वाटर जो कितना होगा 90 से 92% होगा, और दूसरा आता है तुम्हारा प्लाज्मा प्रोटीन जो कितना होगा बच्चों 6 से 8% होता है। कोई दिक्कत किसी को यहां तक? अच्छा, फॉर्म्ड एलिमेंट में तुम्हारे तीन चीजें आती हैं, आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज और ब्लड प्लेटलेट। डन है बच्चों, ये बातें क्लियर हो गई आपको, इतनी बातें क्लियर हो गई। आइए, तुम्हारी NCERT कह रही है कि blood is a special connective tissue. अब ये स्पेशल कनेक्टिव टिश्यू क्यों बोला गया बच्चों, इसके पीछे कारण है यार। स्पेशल का मतलब इसके लिए बोला गया है ना कि ये तुम्हारे पास फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू होता है, ये तुम्हारा फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू होता है। ठीक है, अच्छा फिर ब्लड के बारे में और हम लोग क्या क्या जानते हैं, थोड़ा यहाँ पे ना और चीजें लिख लो यार। ब्लड तुम्हारे पास फाइबर बियर करता है क्या? It lack fibres, it lack fibres because हम लोगों ने जब स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन पढ़ी थी तो हमने क्या बोली थी कि जितनी भी कनेक्टिव टिश्यू होती है उन सभी के पास फाइबर मिलता है, बट इसके पास फाइबर नहीं मिलता है जी। हम्म, अच्छा, ब्लड तुम्हारे कौन से जर्म लेयर से डिराइव्ड है? तो ये तुम्हारा मीजोडर्मली आपका डिराइव्ड होता है जी। बेसिक चीज पता है कि नहीं पता है? ओके, ब्लड तुम्हारे पास किन से ओरिजिन है, इनका ओरिजिन भी मैं लिखवा देता हूं जी। हम्म। इनका ओरिजिन है ये तुम्हारा मीजोडर्मली डिराइव्ड है। ओके, ये तुम्हारा मीजोडर्मली डिराइव्ड है। अच्छा, इसके फॉर्मेशन को अपन क्या कहते हैं? ब्लड के फॉर्मेशन को अपन कहते हैं हीमोपोइसिस कहते हैं बच्चों।
हीमोपोइसिस, ठीक है। अब ये बनता कहां पर है? तो ये रेड बोन मैरो में बनता है जी। It is formed in red bone marrow. क्या यहां तक कोई डाउट है किसी को? तो ये बनता आपका रेड बोन मैरो के जो लॉन्ग बोन्स के जो एंड होते हैं ना, ये आपके वहीं पर बनते हैं जी बच्चों। यहां तक कोई डाउट है किसी को? तर्क वितर्क किसी को किसी प्रकार का? ओके, बिल्कुल भी नहीं। देखो मैं पूरा एकदम यहीं पे भर दिया हूं। आइए जी अब सुनो, तो ब्लड तुम्हारा एक स्पेशल फ्लूइड कनेक्टेड टिश्यू है जिसके पास फाइबर नहीं होता, जो कि फ्लूइड इन नेचर होता है, मेसोडर्मली डिराइव्ड है। इसके फॉर्मेशन को अपन हीमोपोइसिस कहते हैं जी। देखो कंसिस्टिंग ऑफ ब्लड में तुम्हारे पास फ्लूइड मैट्रिक्स आएगा बच्चों। देखो हमने बोला है कि ब्लड में दो ही कंपोनेंट होते हैं। क्या बोला गया है? दो ही कंपोनेंट है, क्या क्या? प्लाज्मा और फॉर्म्ड एलिमेंट। लेकिन तुम्हारी NCERT कहती है कि यहाँ पे फ्लूइड मैट्रिक्स भी होता है, प्लाज्मा भी होता है और तुम्हारे फॉर्म्ड एलिमेंट भी होते हैं। तुम्हारी NCERT कह रही है। अब सुनो मेरी बात ध्यान से भाई, ये फ्लूइड मैट्रिक्स का काम क्या है? तो ये मीडियम प्रोवाइड करवाता है बच्चों, ये ना मीडियम प्रोवाइड कराएगा, ये आपका मीडियम प्रोवाइड करवाता है। बिना मीडियम के तो भैया चीज आपकी काम ही नहीं करेगी ना, तो ये मीडियम प्रोवाइड करवाता है, याद रहेगा ये, ठीक है। चलो अब आगे सुनो जी, अगला है तुम्हारा प्लाज्मा। पहले हम लोग प्लाज्मा के बारे में डिस्कस करेंगे। प्लाज्मा कितना परसेंट है बच्चों? तो इसका टोटल जो कंट्रीब्यूशन है वो 55% है। उस 55% में भी डिवीजन किया गया है कि जो पानी होगा ना, पानी दा, वो तुम्हारा 90 से 92% होगा, और, और जो प्रोटीन होगा, प्लाज्मा प्रोटीन, वो तुम्हारा 6 टू 8% होगा। बार बार लिखो तुमको याद हो जाएगा। बेटा प्लाज्मा बनता कहां पर है? प्लाज्मा बनता कहां पर है किसी को पता है क्या? इसकी सिंथेसिस होती है, मैं यहीं पे लिखा देता हूं, इसकी सिंथेसिस है ना लीवर में होती है, ये लीवर में बनता है, ठीक है। आ जाओ। So plasma is a straw coloured. Straw coloured का मतलब क्या, ये तुम्हारा पेल येलो है, ये तुम्हारा पेल येलो कलर का होता है, ठीक है, ये तुम्हारा पेल येलो कलर का है। अच्छा, ये विस्कस फ्लूइड है। विस्कस का मतलब क्या है? ये थोड़ा थिक है, स्लाइटली ये तुम्हारा थिक है, गाढ़ा है, गाढ़ा है, ठीक है। अब plasma consist nearly 55% of the blood, ये पूरे ब्लड का 55% बियर करता है जी। ओके यस, अब सुनो जी, इसमें से 55% में से 90 से 92% जो प्लाज्मा में ना मुन्ना पानी है। कौन है? पानी है। और तुम्हारे, और तुम्हारे 6 से 8% कौन है? पेपर में मैच द कॉलम में आता ही है। अब plasma protein contribute 6 to 8%, कितना?
Plasma protein six to eight percent आपका कंट्रीब्यूट करते हैं। अब हमारे पास कौन कौन से प्लाज्मा प्रोटीन है, अब इसके बारे में बात करना बहुत जरूरी है। हमारे पास तीन मेजर प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं। अब ये NEET 2017, 2018, 2022 back to back ये लाइंस क्वेश्चंस आया, तो ये आपको पता होना चाहिए। अरे आर्यन मैं करवा दूंगा ना, पहले इलेवेंथ खत्म कर ले, इलेवेंथ आता नहीं ट्वेल्थ में भागना है, ऐसा मत क्या करो यार। देखो पहला है तुम्हारा प्लाज्मा प्रोटीन, उसका नाम है फाइब्रिनोजेन। अब ये फाइब्रिनोजेन का फंक्शन होता है मुन्ना, ये ब्लड क्लॉटिंग में आपका हेल्प करता है। ये किस में हेल्प करेगा? ये आपका ब्लड क्लॉटिंग में आपका हेल्प करता है। मैच द कॉलम में आता फंक्शन बताओ, ठीक है। अच्छा, ग्लोबुलिन्स किस में हेल्प करेगा बच्चों? ग्लोबुलिन्स, ग्लोबुलिन्स आपका डिफेंस मैकेनिज्म में आपका हेल्प करता है। अब इसके बारे में भी आपको डिटेल में लिखाऊंगा जी, डिफेंस मैकेनिज्म। अब अगर ग्लोबुलिन्स लिखा होगा तो कोई ना कोई तो इम्यूनोग्लोबुलिन होगा ना, कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन है वो? वो है तुम्हारा आईजीजी, आईजीजी, उस इम्यूनोग्लोबुलिन का नाम है आईजीजी। आ जाओ, इसके बाद एल्बुमिन्स क्या करता है बच्चों? तो ये ऑस्मोटिक बैलेंस करता है, ये आपका ऑस्मोटिक बैलेंस मेंटेन करता है। तो ये तुम्हारे कितने, ये तीन तुम्हारे मेजर प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं, ये तुम्हारे मेजर प्रोटीन्स हैं। तो पेपर में अगर ये आ जाए कि कितने तुम्हारे ती-, अ, कितने तुम्हारे मेजर प्लाज्मा प्रोटीन है बच्चों, कितने मेजर प्लाज्मा प्रोटीन, तो आप बोलोगे सर तीन है। कौन कौन सा? फाइब्रिनोजेन, एल्बुमिन और ग्लोबुलिन, ठीक है। इन सभी के फंक्शंस आपको याद रखना है जी। अब यहाँ पे ना मैं बहुत सारी चीजें भी आपको एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लिखाने वाला हूँ, टेंशन की बात नहीं है। सुनो बच्चों, सो, सबसे पहला है फाइब्रिनोजेन्स। अब इसका काम हमें क्यों पड़ता है? They are needed for the clotting या कोगुलेशन ऑफ ब्लड। ब्लड को मुझे क्लॉट करवाना है तो हमको फाइब्रिनोजेन की आवश्यकता पड़ेगी बच्चों, बिना इसके तो क्लॉटिंग होगा ही नहीं। अच्छा, सेकंड तुम्हारा कौन है बच्चों? ग्लोबुलिन्स। अब ग्लोबुलिन्स तुम्हारा किसमें हेल्प कर रहा था? कौन सा ग्लोबुलिन पहले लिख लो, ये तुम्हारा आईजीजी ग्लोबुलिन है। ये primarily they are involve in the defence mechanism of the body. मतलब क्या, ये लड़ने में हेल्प करेगा क्या, है ना, फाइट करने में हेल्प करेगा अगर कोई भी पैथोजन अगर बॉडी में आ गया तो। फिर एल्बुमिन क्या करता है बच्चों? Albumins and the albumin help in the osmotic balance. पहले ये समझते हैं कि ऑस्मोटिक बैलेंस का मतलब क्या होता है। इसका मतलब क्या, देखो ब्लड में पानी होता है बच्चों, ऑस्मोटिक बैलेंस का मतलब होता है कि ब्लड में जो आपके वाटर होता है ना उसको होल्ड करके रखना, कि ज्यादा पानी का लॉस ना हो जाए या ज्यादा इंटेक ना आ जाए पानी की। तो ऑस्मोट एल्बुमिन ये इंश्योर करवाता है कि ब्लड में ना एक सीमित अमाउंट तक है ना पानी को रखा जाए। तो ब्लड में वाटर को होल्ड करने की प्रॉपर्टी को अपन ऑस्मोटिक बैलेंस कहते हैं, ठीक है।
क्लियर है बात है, ठीक है। आगे सुनो जी, अब ये तीनों प्लाज्मा प्रोटीन जो कि तुम्हारे तीन मेजर प्लाज्मा प्रोटीन होते हैं। अब देखो क्या सिर्फ यही होता है प्लाज्मा में? नहीं बच्चों, प्लाज्मा में और भी सामान है। और कौन कौन सा सामान है देखो, plasma also contain a small amount of, अब ध्यान रखना ज्यादा अमाउंट मिलेगा कि स्मॉल अमाउंट में, बहुत ही स्मॉल अमाउंट में और क्या मिलता है बच्चों, ऑफ मिनरल्स लाइक सोडियम। अब ये सोडियम क्या करता है बच्चों, अब ये सोडियम क्या करेगा, ये नर्व मेम्ब्रेन का डीपोलराइजेशन करवाता है। अगर आपको याद होगा सोडियम पोटेशियम पंप, नहीं याद है, नहीं याद है, याद है? तो ये नर्व मेम्ब्रेन का है ना, नर्व मेम्ब्रेन का डीपोलराइजेशन करवाएगा। डीपोलराइजेशन का मतलब ये उनको एक्टिवेट करेगा सोडियम, ठीक है। अच्छा बच्चों, अब ये कैल्शियम क्या करता है, अगर आप लोगों ने बचपन में अगर पढ़ा होगा तो ये कैल्शियम वही है एलिमेंट है जो कि ना ब्लड कोगुलेशन में आपका हेल्प करेगा, ठीक है। ये तुम्हारा एक्टिवेटर की तरह काम करता है, ये ब्लड क्लॉटिंग में आपका हेल्प करता है, ये तुम्हारा मेन एक्टिवेटर है। अभी मैं आपको पढ़ाऊंगा ना कि फाइब्रिनोजन कैसे फिब्रिन में कन्वर्ट हो रहे हैं, तो ये तुम्हारे कैल्शियम के प्रेजेंस में कन्वर्ट होते हैं। अब कैल्शियम तुम्हारे मसल्स में भी होता है क्या बच्चों? तो ये कॉन्ट्रैक्शन करवाता है मसल का, ये मसल का कॉन्ट्रैक्शन भी करवाता है, ठीक है, तो याद रखना आपको। इसके बाद ये मैग्नीशियम क्या करवाता है, तो ये बहुत सारे को, ये को, ये कोफैक्टर होता है क्या बहुत सारे एंजाइम्स के लिए, it is a cofactor for several enzyme, बहुत सारे एंजाइम के लिए तुम्हारा कोफैक्टर की तरह काम करता है। अब तुम देखो तो बाइकार्बोनेट और क्लोरीन भी तुम्हारे होते हैं प्लाज्मा में। अगर आपको याद होगा तो हम लोगों ने परसों वाली क्लास में पढ़ी थी, ये तुम्हारा क्लोराइड शिफ्ट में आपको हेल्प करेगा। और क्लोराइड शिफ्ट से किसका ट्रांसपोर्ट होता है बच्चों, यहां पे ट्रांसपोर्ट होगा कार्बन डाइऑक्साइड का। तो तो इनका जो क्वांटिटी वो ज्यादा या कम है बच्चों बताओ? इनका जो क्वांटिटी है सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, बाइकार्बोनेट और क्लोरीन, ये सब बहुत ही कम क्वांटिटी में प्रेजेंट है, बहुत ही स्मॉल अमाउंट में। अब सुनो, हमारे प्लाज्मा में और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, और क्या क्या चीजें देखो, इसमें ग्लूकोज मिल रहा है, अमीनो एसिड मिल रहा है, लिपिड मिल रहा है, ये भी तुम्हारे प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है as they are always in the transit. अच्छा, ट्रांजिट का मतलब क्या होता है? स्मॉल क्वांटिटी में, जो कि ट्रांजिट का मतलब होता है स्मॉल क्वांटिटी में जो कि ट्रांसपोर्ट हो रहा है।
स्मॉल क्वांटिटी, और ये ट्रांसपोर्ट इसकी चल रही है, ट्रांजिट इन द बॉडी, बहुत ही स्मॉल अमाउंट में ये भी आपको मिलेगा जी। अब the factors for coagulations और clotting of the bloods are also present in the plasma. अब ध्यान रखना मुन्ना, जो कोगुलेशन के जितने भी फैक्टर्स होते हैं ना, अभी हम लोग आगे जब पढ़ेंगे ना क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, तो इसने पहले ही बोल दिया है, तो जितने भी आपके फैक्टर्स मिलते हैं वो प्लाज्मा में ही मिलेंगे। किस फॉर्म में? आपके इनएक्टिव फॉर्म में, are present in the plasma in an inactive form. अभी हम लोग थ्रोम्बोप्लास्टिन के बारे में पढ़ेंगे, सबके बारे में पढ़ेंगे, तो ये सब कुछ आपको मिलेगा बच्चों, क्या इनएक्टिव फॉर्म के अंदर ही मिलेगा जी। ओके यस, आ जाओ जी। अरे भाई रुक जा, नो वन केयर्स भाई, प्लीज यार स्पैमिंग मत कर, मैं तेरे क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाऊंगा, स्पैमिंग मत करो यार बेटा, थोड़ा क्लास चल रहा है, मैं नहीं पढ़ पाता हूँ इतने बड़े बड़े मैसेज, ठीक है। चलो यहां तक कोई डाउट है बच्चों? यहां तक कोई डाउट है? तो क्लॉटिंग के जितने भी फैक्टर्स है वो भी प्लाज्मा में मिलेंगे, लेकिन कैसे बच्चों? इनएक्टिव फॉर्म में मिलेंगे। बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, स्टेटमेंट में क्वेश्चन आता है जी। अच्छा, अगर प्लाज्मा में, अगर प्लाज्मा में क्लॉटिंग फैक्टर ना हो बच्चों, लास्ट में बात कर लो, मैं बता दूंगा, नो वन केयर्स, ठीक है, पहले पढ़ लो। अगर प्लाज्मा में अगर क्लॉटिंग फैक्टर ना हो, इसे बच्चों अपन क्या कहते हैं? सीरम कहते हैं। अगर प्लाज्मा में अगर क्लॉटिंग फैक्टर ना हो बच्चों, we called it a serum. तो ये पेपर में आता है। तो, अ, सीरम क्या है? अगर प्लाज्मा में क्लॉटिंग फैक्टर ना हो तो उसे अपन सीरम कहेंगे बच्चों। क्लियर है? ठीक है, यहां तक। तो क्लॉटिंग आपका मतलब क्या होता है ना, ब्लड को रोकना जब कट जाता है तो, ठीक है। आइए जी, हाँ, इसमें फाइब्रिनोजेन आपका बिल्कुल भी नहीं आएगा, बिकॉज क्लॉटिंग में कौन आपका हेल्प कर रहा है जी? फाइब्रिनोजेन। इसका मतलब इसमें कौन कौन होगा? एल्बुमिन और ग्लोबुलिन होगा, बट फाइब्रिनोजेन नहीं होगा जी। मजा आ गया? दिल पर हाथ रख के बोलो, कितने लोगों को समझ में आ गया? कितने लोगों को सर समझ में आ रहा है पूरा पूरा? कितने मेजर प्रोटीन्स है बच्चों? तीन मेजर प्रोटीन्स है। कौन कौन से? फाइब्रिनोजेन, एल्बुमिन और तुम्हारे पास ग्लोबुलिन। फाइब्रिनोजेन ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करेगा, ग्लोबुलिन डिफेंस मैकेनिज्म में हेल्प करेगा और एल्बुमिन ऑस्मोटिक बैलेंस में। और जितने भी तुमको एलिमेंट मिलेंगे या जो कंपाउंड मिलेंगे वो तुमको स्मॉल क्वांटिटी में मिलते हैं बच्चों, ठीक है। प्लाज्मा में तुमको कोगुलेशन फैक्टर मिलता है क्या? मिलता है सर। किस फॉर्म में मिलता है? इनएक्टिव फॉर्म में मिलता है या एक्टिव फॉर्म में मिलता है बच्चों? तो ये आपके इनएक्टिव फॉर्म में मिलता है बच्चों। सॉर्टेड है? चलो आगे की ओर बढ़ते हैं। अभी अभी हम बात करेंगे बच्चों फॉर्म्ड एलिमेंट के बारे में बात करेंगे जी। सो फॉर्म्ड एलिमेंट कितना परसेंट मिलके बनाएगा पहले बताओ, फॉर्म्ड एलिमेंट कितना परसेंट होता है? ये 45% होता है क्या? ये तुम्हारा 45% होता है बच्चों, ठीक है। इसका ओरिजिन क्या होगा? ये भी तुम्हारा मीजोडर्मली डिराइव्ड है। और फॉर्म्ड एलिमेंट में कौन-कौन आता है? आरबीसी आता है। इसी का दूसरा नाम क्या है बच्चों? इरेथ्रोसाइट।
ओके, डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम क्या होता है बच्चों? ल्यूकोसाइट, ल्यूकोसाइट। और प्लेटलेट का दूसरा नाम क्या होता है? थ्रोम्बोसाइट्स। तुमको दिख रहा है ना अच्छे से? ओके, थ्रोम्बोसाइट कहते हैं हम लोग इसको, ठीक है। आ जाओ सुनो, अब इरेथ्रोसाइट्स का मतलब क्या बच्चों? RBC, red blood cells. Leucocyte का मतलब है डब्ल्यूबीसी एंड ब्लड प्लेटलेट, जिनको अपन थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं। They are collectively called what? Formed element. इसके बारे में भी अपन इस फिगर में अच्छे से देखेंगे, मैं तुमको पूरा फिगर भी पढ़ा दूंगा, टेंशन मत लो। आ जाओ। And they constitute nearly 45% of the total blood. ये ब्लड का 45% बियर करता है। आगे सुनिए, बड़ी मेजर मेजर बातें अभी यहाँ पे बोली गई है बच्चों, ठीक है। हम लोग पहले इरेथ्रोसाइट्स के बारे में बात कर लें क्या? थोड़ा देसी भाषा में ना कुछ इरेथ्रोसाइट के बारे में आपको पहले बता देता हूं। देखो बेटा, इरेथ्रोसाइट्स का मतलब क्या होता है? इरेथ्रोसाइट का मतलब क्या होता है? आरबीसी होता है क्या? ठीक है, आइए जी बच्चों, आरबीसी के फॉर्मेशन को अपन क्या कहते हैं? इसे ब्लड के फॉर्मेशन को अपन हीमोपोइसिस कह रहे थे, इसके फॉर्मेशन को अपन कहते हैं इरेथ्रोपोइसिस कहते हैं बच्चों। क्या कहते हैं इसको? इसे इरेथ्रोपोइसिस कहते हैं। अब ये ना किडनी, किडनी में ना, ये तुम्हारे पास किडनी में बनता है, तुम्हारे पास ये एक्चुअली में किडनी में बनता है, तुम्हारा ब्लड जो है ना किडनी में बनता है। क्यों? क्योंकि किडनी में ना एक आपको हार्मोन मिलता है, उसका नाम है इरेथ्रोपोइटिन। इरेथ्रोपोइटिन क्लियर है? ठीक है। अच्छा, एडल्ट के अंदर, एडल्ट के अंदर ये कहां पर बनेगा मुन्ना? ये बनेगा आपके रेड बोन मैरो में, ये रेड बोन मैरो में बनता है। लेकिन यही तुम्हारे पास फीटस के अंदर, ये तुम्हारे स्प्लीन में बनेगा या तो लीवर में बनेगा, स्प्लीन या लीवर में बनता है। क्या कोई डाउट है किसी को यहां तक? क्या ये कोई डाउट है क्या? क्या कोई डाउट है बच्चों? बिल्कुल भी नहीं। तो आरबीसी के फॉर्मेशन को हम लोग इरेथ्रोपोइसिस कहते हैं। किडनी में चलता है, किडनी में एक स्पेशल हार्मोन मिलता है, उसका नाम है इरेथ्रोपोइटिन। उसके लिए कहते हैं जिसका किडनी फेल हो जाता है उसकी आरबीसी की कमी देखने को मिलती है उसके अंदर, ठीक है। एडल्ट में रेड बोन मैरो में चलता है और फीटस में स्प्लीन या किडनी में आपका चलता है जी। स्प्लीन तो ग्रेव, ग्रेवयार्ड है, लेकिन फीटस में तो भैया स्प्लीन में ही चलता है। चलो अब मजा आ गया, आगे बढ़े बच्चों। सुनो यार, इरेथ्रोसाइट्स और red blood cells are the most abundant of all the cells in the blood. अब मोस्ट अबंडेंट क्यों बोला गया है? क्योंकि ये मिलियंस में मिलते हैं बच्चों, क्योंकि ना ये मिलियंस में मिलते हैं।
ओके, ये आपके मिलियंस में मिलते हैं। कितना मिलते हैं जी मुन्ना? तो ये आपकी ऑन एन एवरेज 5 से लेके 5.5 मिलियंस, इसके लिए इसको मोस्ट अबंडेंट बोला गया है जी। अब सुनो, a healthy adult man has on an average कितना, 5 मिलियन से लेके 5.5 millions of RBC mm cubic of the blood. याद रखना बच्चों यूनिट, ये यूनिट आप लोग याद रखना, ठीक है। अब सुनो, RBCs are formed in the red bone marrow in the adults. Adult में कहां पर बन रहा है? मैंने अभी आपको बताया जी, रेड बोन मैरो में बन रहा है। रेड ब्लड, आरबीसी के फॉर्मेशन को अपन क्या कहते हैं बच्चों? इरेथ्रोपोइसिस कहते हैं। आइए जी, RBCs are devoid of nucleus. अब ये मैच्योर आरबीसी के बारे में बात हो रही है, इमेच्योर आरबीसी के बारे में बात हो रही है? ये बच्चों आपके मैच्योर आरबीसी के बारे में बात हो रही है। और डिविऑइड का मतलब होता है एब्सेंस। मैं यहां पे लिखा दूं क्या डिविऑइड का मतलब? ओके, डिविऑइड का मतलब होता है एब्सेंस, है ना। यहां पे मुन्ना आपके न्यूक्लियस नहीं मिलता है। तो एक बार पेपर में सवाल भी पूछा गया कि सर न्यूक्लियस नहीं मिलता ऐसा क्यों है? क्योंकि वो ज्यादा अमाउंट में बच्चों ऑक्सीजन को कैरी कर पाएगा, ठीक है। Devoid of nucleus in most of the mammals. क्या सारे मैमल्स में नहीं मिलता है? मोस्ट ऑफ द मैमल्स में नहीं मिलता है। मतलब क्या, ये ह्यूमंस में नहीं मिलेगा, बट कैमल भी तो मैमल है, तो बट कैमल में आपको न्यूक्लियस मिलता है। यार देख रहे हो, ऐसी क्लास के बीच में लोग कॉल करते हैं। मैं इसको डिस्कनेक्ट कैसे करूँ यार? एक सेकंड बच्चों, just give me a second, how I can disconnect this thing. एक सेकंड बच्चों यार, इसको ना मैं पहले बंद कर दूं वरना ये मेरे को परेशान कर देंगे लोग। कैसे बंद करते हैं इसको? आ, चलो फ्लाइट मोड पे डाल दिया। सो सॉरी बच्चों, फोन नंबर देखो निकल के आ गया। आइए जी, हाँ। Now fine, now fine, now fine, now fine, ठीक है। सो सॉरी, सो सॉरी। <clears throat> चलो आ जाओ जी। सो ये क्या बोला गया है कि सारे तुम्हारे मैमल्स में नहीं मिल, क्या सारे मैमल्स में आपको आ, आ, क्या कहते हैं न्यूक्लियस नहीं मिलेगा क्या उनके आरबीसी में? नहीं sir, most of the mammals बोला गया है। मतलब कुछ मैमल्स में क्या आरबीसी में आपको न्यूक्लियस देखने को मिलता है जी। तो यहाँ पे ना ये इस लाइन को ध्यान रखो, इसके बारे में ना मैं भी आपको लिखाने वाला हूं। हम्म, देखो, जब तुम्हारा आरबीसी जब बाइकॉनकेव है, क्या जब तुम्हारा आरबीसी जब तुम्हारा बाइकॉनकेव है तो उसमें तुम्हारे पास क्या होगा जी, न्यूक्लियस आपके एब्सेंट होंगे। न्यूक्लियस आपके क्या होंगे बच्चों, एब्सेंट होंगे। लेकिन अगर आपका आरबीसी अगर, पता नहीं आज क्या हो रहा है यार, अगर वो ओवल है तो उसमें तुम्हारे न्यूक्लियस जो है ना वो प्रेजेंट होंगे।
क्लियर है? अब ये न्यूक्लियस किसमें प्रेजेंट होता है बच्चों? कैमल में। कैमल में ना आपको न्यूक्लियस देखने को मिलता है, कैमल में आपको न्यूक्लियस देखने को मिलता है, याद रहेगा, याद रहेगा ये चीजें, ठीक है। तो क्या सारे मैमल्स के आरबीसी में न्यूक्लियस मिल, अ, नहीं मिल रहा है क्या? नहीं sir, most of the mammals, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसका शेप क्या बच्चों? बाइकॉनकेव। तो बाइकॉनकेव आरबीसी जितना भी रहेगा उसमें न्यूक्लियस आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। और अगर कोई भी अगर आरबीसी तुम्हारा अगर ओवल शेप्ड है तो उसमें तुम्हारा न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा, as in the case of camel. Okay, ठीक है, हम्म, चलो यार आ जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छा अब देखो, they have a red coloured iron containing pigment. अब देखो क्या बोला गया है कि आरबीसी में ना एक red coloured iron containing pigment है। अब ये आयरन कौन सा होगा आपका? Fe2+ होगा, ये आपका Fe2+ होगा, ठीक है। A complex protein which is called a haemoglobin. अब हीमोग्लोबिन में कितने चेन्स होते हैं बच्चों? चार चेन होता है क्या? हीमोग्लोबिन में चार चेन होते हैं। We have a four chain, alpha two beta two, और बच्चों में तुम्हारे पास अल्फा टू गैमा टू मिलता है जी। ओके आइए जी, अब सुनो जी, hence the colour and the name of this cell. इसी की वजह से भैया हीमोग्लोबिन के प्रेजेंस की वजह से आरबीसी का नाम पड़ गया रेड ब्लड सेल्स। तो पेपर में भी क्वेश्चन आपके आता है जी। अब देखो एक एड-, एक एडल्ट इंडिविजुअल में कितना हीमोग्लोबिन होगा? Haemoglobin healthy individual has a 12 to 16 grams, unit ध्यान रखना, 12 to 16 grams of haemoglobin in the every 100 ml of the blood. Her 100 ml में कितना होगा जी बच्चों? 12 से 16 ग्राम होगा। और तुम्हारा रेट ऑफ रेस्पिरेशन भी यही होता है या कुछ लगभग लगभग हम्म, ग्राम पर 100 ml of the blood. अब बच्चों ये मॉलिक्यूल क्या करता है जी? This molecule plays a very significant role in the transport of respiratory gases. ये कौन से मॉलिक्यूल के बारे में बात हो रही है? आरबीसी के बारे में। आरबीसी और तुम्हारे हीमोग्लोबिन है ना। हीमोग्लोबिन क्या करता है बच्चों? ये रेस्पिरेटरी गैस को ट्रांसपोर्ट कराता है क्या? एक काम करो, आरबीसी मत लिखो, यहां पे ना आप लोग लिखो हीमोग्लोबिन। मॉलिक्यूल के बारे में बात हो रही है ना, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन ही तो तुम्हारे पास रेस्पिरेटरी गैस का ट्रांसपोर्टेशन करवाता है। वो कौन सा रेस्पिरेटरी गैस है बच्चों? ऑक्सीजन। अब आरबीसी की एक लाइफ स्पैन है बच्चों, कितनी? इसकी एवरेज लाइफ स्पैन होती है 120 डेज होती है। इसके बाद क्या होगा? After which they are, they get destroyed in the spleen, जो कि ग्रेवयार्ड है आरबीसी का। ग्रेवयार्ड का मतलब कबर है, यहीं पे आके वो मर जाएगा जी। किसी को डाउट है क्या इस पूरे पैराग्राफ में? देखो मैं हल्का हल्का मोटा मोटी एक्सप्लेन कर देता हूं यार। फॉर्म्ड एलिमेंट में तुम्हारे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स आएंगे जो कि 45% होते हैं।
इरेथ्रोसाइट्स को हम लोग आरबीसी कहते हैं, जो कि मोस्ट अबंडेंट है, मिलियन से मिलता है, 5 मिलियन से लेके 5.5 मिलियन तक। ये बनता कहाँ पे बच्चों? ये बनता कहाँ पे? रेड बोन मैरो में बनता है, ठीक है। ये न्यूक्लियस इसमें नहीं प्रेजेंट होते मोस्ट ऑफ द मैमल्स के केसेस में। बाई कॉन्केव इन शेप होता है, रेड कलर है because of iron containing pigment haemoglobin, ठीक है। अब ये हीमोग्लोबिन क्या करेगा जी? रेस्पिरेटरी गैस का ट्रांसपोर्ट करवाता है जी। हीमोग्लोबिन तुम्हारे पास हर 100 ml ऑफ द ब्लड में कितना मिलेगा जी? 12 से 16 ग्राम्स मिलता है जी, है कि नहीं। और आरबीसी की एवरेज लाइफ स्पैन कितनी होती है बच्चों? 120 डेज की होती है। क्लियर है? डन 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 डन। चलो आगे की ओर बढ़ो। अब हम बात करेंगे डब्ल्यूबीसी के बारे में। ओके, हाँ, मैच्योर आर, मैच्योर आरबीसी में नहीं होता, न्यूक्लियस ही नहीं मिलता है ना, न्यूक्लियस ही नहीं मिलता बच्चों। ओके, आगे की ओर सुनो, आगे की ओर सुनो। अब, अब हम बात करेंगे बच्चों ल्यूकोसाइट्स के बारे में। ल्यूकोसाइट का दूसरा नाम क्या होता है? इसका दूसरा नाम क्या होता है बच्चों बताओ? इसका दूसरा नाम है बच्चों डब्ल्यूबीसीज या व्हाइट ब्लड सेल्स भी इसको अपन कहते हैं, are also known as white blood cells. क्यों? Because they are colourless. अब ये कलरलेस क्यों है? क्योंकि due to the lack of the haemoglobin, haemoglobin नहीं मिलता है। तो ये तुम्हारा असर्शन रीजन का क्वेश्चन बन सकता है क्या बच्चों बताओ? ये तुम्हारा असर्शन रीजन का भी क्वेश्चन बन सकता है क्या? हाँ, फ्रॉग के भी न्यूक्लियस आरबीसी होती है उनकी, लेकिन वो इसमें नहीं आएंगे ना, मैमल्स में नहीं आएंगे ना, they are amphibians. Okay, they are amphibians, ठीक है। चलो यार बात है नहीं, प्लीज आइए। तो ल्यूकोसाइट्स को अपन डब्ल्यूबीसी कहते हैं और ये कलरलेस है। कलरलेस का मतलब इसका कलर क्या होता है बच्चों? व्हाइट कलर का होता है ये। ओके, जनरली ये व्हाइट कलर का होता है। अब दे आर न्यूक्लिएटेड, इनमें आपको न्यूक्लियस मिलेगा, and are relatively lesser in number, इनका नंबर बहुत ही कम होता है, कुछ थाउजेंड्स में होता है। देखो कितना होता है, with average 6000 to 8000 mm cubic of the blood. बस ये उनका काउंट है, ये काउंट है। अब लिखा गया कि leucocytes are generally very short lived, मतलब इसकी लाइफ स्पैन कितनी है बच्चों? Can anyone guess? Less than 10 days, 10 दिन से भी कम इसकी लाइफ स्पैन आपकी होती है बच्चों, तो ये ध्यान रखना है। अब we have a two main categories of WBCs, दो प्रकार के डब्ल्यूबीसीज होते हैं। अब ये कैटेगरी कैसे बनाई गई है देखो, तो डब्ल्यूबीसी का जो साइटोप्लाज्म होता है ना, डब्ल्यूबीसी का जो साइटोप्लाज्म होता है उसमें ग्रेन्यूल्स मिलते हैं जो कि स्टेन्ड सब्सटेंस है। अगर ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट रहेगा तो उसे कहेंगे ग्रेनुलोसाइट्स कहेंगे, अगर ग्रेन्यूल्स नहीं रहेगा उसे अग्रेनुलोसाइट्स कहते हैं। वरना कहां पे, किसके अंदर कहते हैं ये, किसके अंदर कहते हैं? तो डब्ल्यूबीसी का जो साइटोप्लाज्म है उसके अंदर ग्रेन्यूल्स मिलता है आपको। देखो तो ग्रेनुलोसाइट्स एंड अग्रेनुलोसाइट्स, ये ध्यान रखना है कि ग्रेनुलोसाइट्स में कौन आएगा, तुम्हारा बेन आएगा, बेन, बेसोफिल्स, इओसिनोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स आते हैं, ठीक है। Neutrophils, eosinophils and basophils are the different type of granulocytes. लेकिन भाई लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट जो है ना वो तुम्हारे अग्रेनुलोसाइट्स होते हैं बच्चों। यहां तक कोई डाउट है पहले बताओ। अब इसको ना समझाने के पहले मैं तुमको ना डायग्राम क्लियर करवा देता हूं। डायग्राम क्लियर देखो, तुमको आरबीसी में तो कुछ डाउट नहीं होगा बच्चों, आरबीसी तुम्हारा सॉर्टेड होगा, ओके। और अभी हम लोग डब्ल्यूबीसी पढ़ रहे हैं। सबसे पहले लेट्स टॉक अबाउट, हाँ कोई दिक्कत नहीं है ना यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा पहले हम बात करेंगे सर न्यूट्रोफिल्स के बारे में बात करते हैं। तुम्हारी NCERT पहले ये कहती है ना, देखो हमारे पास ग्रेन्युलोसाइट में कौन कौन आता है, मेरे को याद करने का तरीका है बेन, okay, basophils, eosinophils and neutrophils, okay, ये तुम्हारे पास हो गए जी। आ जाओ, पहले हम बात करेंगे सर न्यूट्रोफिल्स के बारे में हम बात करेंगे। देखो बच्चों न्यूट्रोफिल्स है ना तुम्हारा मोस्ट अबंडेंट है, ये मोस्ट अबंडेंट होता है, बहुत ही अबंडेंट तुम्हारे पास ल्यूकोसाइट है। गेस करो कितना, तो ये अकेला 60 टू 65% कंट्रीब्यूट कर रहा है न्यूट्रोफिल्स, अकेला 60 टू 65% ये तुम्हारा कंट्रीब्यूट करता है जी। अब अगर तुम बड़े गौर से अगर इस डायग्राम को देखना तो यहां पे तुमको बहुत सारे लोब देखने को मिल रहे हैं बच्चों, देखो बहुत सारे आपको लोब देखने को मिल रहे हैं क्या, आइए, तो they are the multi lobed, ये तुम्हारा मल्टी लोब्ड है, क्लियर। अच्छा अब अगर तुम बड़े गौर से देखोगे तो यहां पर इनके जो न्यूक्लियस है, इन, इनके न्यूक्लियस की जो मॉर्फोलॉजी है बहुत अलग अलग है क्या, बहुत सारे लोब देखने को मिल रहे हैं ना। इसके लिए ना न्यूट्रोफिल्स को हम लोग पी एम एन एल कहते हैं। पी एम एन एल क्यों कहते हैं बच्चों, अरे यार एक second, because polymorpho, polymorpho nuclear leucocyte, इसकी न्यूक्लियस की जो मॉर्फोलॉजी है बहुत ही अलग अलग प्रकार की है ना, बहुत सारे लोब देखने को मिल रहे हैं, न्यूक्लियर ल्यूकोसाइट। डन, क्लियर है बच्चों, ये क्लियर है। आ जाओ अब देखो, अब इसका फंक्शन क्या होता है जी, इसका फंक्शन क्या है, ये फाइगोसाइटोसिस में आपका हेल्प करेगा। किसमें, फेगोसाइटोसिस में, एनगल्फ करके मारने वाला काम ये करता है जी। ये डायपेडेसिस करेगा, ये डायपेडेसिस करता है। डायपेडेसिस का मतलब क्या होता है जी, ब्लड कैपिलरी से स्क्वीज करके निकल लेना। न्यूट्रोफिल्स है ना, it can be stained with Stained with acidic plus basic dye, ये दोनों से आपका स्टेन हो सकता है। क्लियर है बच्चों? यहां तक बात है क्लियर है? किसी को डाउट है यहां तक? पहले बोलो यहां तक किसी को भी डाउट है क्या? एक पैसे का भी, एक पैसे का भी बिल्कुल भी डाउट नहीं होना चाहिए। अब आ जाओ, अब हम बात करेंगे सर बेसोफिल्स के बारे में। बेसोफिल्स के बारे में बात करो। देखो सो बेसोफिल जैसे कि तुम्हारा मोस्ट अबंडेंट था ना, तो ये तुम्हारा लीस्ट अबंडेंट है, ये लीस्ट अबंडेंट है। ये कितना होता है बच्चों, ये कितना होता है जी? हम्म? देखो डॉक्टर सुजल राठौड़, कितना पैसा मिला है, मेरा प्रचार कर दोगे प्लीज, कर दोगे? 0.5 से लेके 1.0% ये क्वांटिटी है, ठीक है। अब बड़े गौर से देखोगे ना तुमको दिखेगा नहीं डायग्राम में बच्चों, ये ट्राई लोब्ड होते हैं, ये तुम्हारे ट्राई लोब्ड होते हैं, ये तुम्हारे क्या है बच्चों, ट्राई लोब्ड है। ये लोग फुकट का ना पीडब्ल्यू के नाम पे ना ये लेने आते, क्या कहते हैं कि अरे यार वी आर ये, भाई तुम कुछ नहीं हो, तुम पीटे जाओगे और कुछ नहीं होगा। जब नीट क्रैक नहीं होगा ना तो भाई पप्पा है ना जूता लेके ना पिछवाड़ा सेक देंगे बरोबर, फिर रॉन्ग पोल रॉन्ग पोल करते रहना घूम घूम के फिर हर जगह। हैं। डायबिटीज का मतलब होता है यूजर कि जैसे कि फॉर एग्जांपल कहीं पे कॉल आया, कहीं पे कोई फॉरेन ऑर्गेनिज्म आया, तो सबसे पहले न्यूट्रोफिल्स है ना अपने आप को स्क्वीज करके ना निकल लेगा, अपने आप को ना स्क्वीज करेगा और निकल लेगा। ओके यस, ठीक है, आ जाओ जी। मैं तुमको लिटरली कह रहा हूं, देखो तुम कहीं का भी क्रैश कोर्स देख लेना, लेकिन बायोलॉजी का जो कंटेंट है मैंने प्रोवाइड करवा दिया ना, जब NEET 2024 का जब पेपर होगा ना तो मैं यही वीडियोस के ना मैं क्लिप निकाल निकाल के बताऊंगा कि मैंने ये पॉइंट बोला था NCERT में, इसी को हाईलाइट कर लो। देखो तुम्हारा काम डबल ट्रिपल नहीं करवाना है, मेरे को पता है एक दिन में तुमको तीनों सब्जेक्ट पढ़ना है। मैंने कल तुमको दिखाया ना कि मैंने भी नीट का फॉर्म भर दिया है भाई, तो मेरी स्ट्रैटेजी क्या होगी भाई, मैं गारंटी से कह रहा हूँ बड़े यूट्यूब पे मेरी 360 आ रही है, तुम्हारी आ रही है 360, तुमको इतना कॉन्फिडेंस है? नहीं होगा इतना कॉन्फिडेंस, क्योंकि बकैती करने से ना सिलेक्शन कभी नहीं होता यार, ठीक है। मेरे ना मतलब मैं कल मैं मैं वीडियोस पे तुम कभी जाके देखना भी कमेंट NCERT निचोड़ के जो अभी वीडियोस कुछ वीडियोस ट्रेंड में चले गई है, सर हमने तो ये क्लासेस ऑलरेडी 7 घंटे पहले एक जन का किया था, हमको बिल्कुल समझ में नहीं आया था। देखो समझ में आने की बात नहीं, तुमको NCERT नहीं समझ में आएगा ना, कितना भी नोट्स भर लो भाई, कितना भी नोट्स भर लो, you are just wasting your time, that that's it, ठीक है। एक सवाल पूछ देंगे ना, कौन था उसका नाम क्या था, राठौड़ था ना कोई, थोड़ा बन जाएगा अभी तुम्हारा इधर ही, हैं? चलो यार आ जाओ, शुरू करें बच्चों यहाँ से। यार प्लीज सर डिस्ट्रैक्ट मत किया करो यार, ओके ठीक है। ये आते हैं यार साथ में बेइज्जती करवा के निकल लेते हैं, ठीक है। चलो तो ये तुम्हारा ट्राइलोब्ड होता है। लीस्ट अबंडेंट कौन है बच्चों? बेसोफिल्स है, बेसोफिल्स है, ओके। 0.5 से लेके one point one point zero percent तक होते हैं, ट्राइलोब्ड होते हैं। अच्छा ये क्या सिक्रीट करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। अच्छा अभी बेसोफिल है ना तो किससे स्टेन होगा बच्चों? ये आपका बेसिक डाई से आपका स्टेन होता है, ये बेसिक डाई से आपका स्टेन होता है। अच्छा बच्चों एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखो, अरे मैं गुस्सा नहीं कर रहा हूं यार, प्रॉब्लम मेरे को ये है ना कि बच्चे ना पढ़ाई लिखाई छोड़ के ना सब कुछ कर रहे हैं, मेरे को प्रॉब्लम इस बात का आता है। माँ बाप इसके लिए तो पैसा नहीं भरवाते ना नेट का। ये क्या क्या चीज सिक्रीट करता है? ये सिक्रीट करता है, एक मिनट यार मेरा डायग्राम गलत बन गया। ये तीन चीज को सिक्रीट करता है बच्चों। सबसे पहला सिक्रीट कर रहा है हिपैरिन। अब ये हिपैरिन क्या है बच्चों? ये आपका एंटीकोगुलेंट है, क्लियर है। हिस्टामिन, हिस्टामिन क्या करेगा जी? ये वासो कॉन्स्ट्रक्टर है कि डायलेटर है? ये वासो डायलेटर है। और तुम्हारे पास क्या होगा? सेरोटोनिन, ये तुम्हारा वासो कॉन्स्ट्रक्टर है, क्लियर है बच्चों। ये तुम्हारा वासो कॉन्स्ट्रक्टर है। ये तीन चीज को कौन सिक्रीट करता है बच्चों? ये तुम्हारा बेसोफिल सिक्रीट करता है बच्चों। यहां तक कोई डाउट है? यहां तक कोई डाउट? कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद होता है आपका इओसिनोफिल्स। अब इओसिनोफिल्स है ना तुम्हारे पास, ये 2 से 3% में ही प्रेजेंट है बस, बस और कुछ नहीं। अब अगर तुम बड़े गौर से देखोगे ना, ये कैसे दिख रहे हैं आपको, ओके ठीक है, सुनो, ये तुम्हारी कैसे दिख रहा है अगर तुम बड़े गौर से देखोगे, ये तुम्हारा बाइलोब्ड दिख रहा है बच्चों, ये तुम्हारा बाइलोब्ड दिख रहा है, ये आपका बाइलोब्ड है, ये आपका बाइलोब्ड है जी, ठीक है, ये आपका बाइलोब्ड है। अब बड़े गौर से देखना, ये तुम्हारे पैरासाइटिक इंफेक्शन और एलर्जिक रिएक्शन में काम करता है। कहां पे? ये तुम्हारा पैरासाइटिक इंफेक्शन और एलर्जिक रिएक्शन में तुम्हारा इओसिनोफिल्स काम करता है, एंड एलर्जिक रिएक्शन। जब भी तो जब जब तुमको एलर्जी हो जाएगा ना तो तुम्हारा इओसिनोफिल का नंबर बहुत बढ़ जाएगा जी। हम्म, अरे सो हम करवा देंगे यार, ठीक है। अच्छा अब ये स्टेन किससे होता है जी? अब इओसिनोफिल बोला गया ना, it is stained only with, जगह ही नहीं बचा, चलो यहां पे लिखाता हूं, stained only with एसिडिक डाइज, ये एसिडिक डाई से ही आपका होता है यार। ओके यस, हम्म, आ जाओ जी। यहां तक किसको डाउट है बच्चों? यहां तक किसको डाउट है? यहां तक? ओके ठीक है, हम्म, ओके ठीक है, हम्म, ओके ठीक है, चलो जी, हम्म, चलो आ जाओ जी। यहां तक कोई भी दिक्कत तो नहीं होगा जी। तो ये तुम्हारा सारा का सारा ग्रेनुलोसाइट जो है ना वो खत्म हो चुका है जी। बेन, बेन हो गया, बेसोफिल्स, इओसिनोफिल्स और, आ, क्या कहते हैं न्यूट्रोफिल्स। सो अगर तुम देखो तो बेसोफिल्स क्या सिक्रेट कर रहा है जी, तुमको ये सिक्रेशन याद रखना है। और, आ, न्यूट्रोफिल्स तुम्हारा पीएमएनएल है, और तुम्हारा जो इओसिनोफिल्स है वो तुम्हारा किसमें हेल्प करेगा बच्चों, पैरासाइटिक इन्फेक्शन और एलर्जिक रिएक्शन में जी। डन है बच्चों, यहां तक किसी को डाउट नहीं होगा। आ जाओ जी। अब हमारे पास अग्रेनुलोसाइट्स कौन कौन थे, हमारे पास अग्रेनुलोसाइट्स कौन कौन से थे बताओ, अग्रेनुलोसाइट्स कौन कौन से हैं? तो क्या वो हमारे दो चीज हैं अग्रेनुलोसाइट्स, कौन कौन है बच्चों? एक है तुम्हारा लिम्फोसाइट्स और दूसरा है मेरा मोनोसाइट। ये दो लोग हैं क्या? ये दो लोग हैं। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे बच्चों मोनोसाइट्स के बारे में, let's talk about the monocyte. अगर तुम बड़े गौर से अगर देखोगे तो मोनोसाइट है ना, ये सिक्स टू एट परसेंट ही इसी प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब अगर तुम इसका शेप देखोगे तो इसका शेप कैसा दिख रहा है, पेपर में आता है, क्या ये किडनी की तरह दिख रहा है क्या जी? तो ये तुम्हारा किडनी शेप्ड है, ये किडनी शेप्ड है, ठीक है। अब इसका काम क्या होगा जी ना, ये तुम्हारा फाइगोसाइटोसिस में चल में हेल्प करता है जी। ओके ठीक है, ओके हाँ, ओके चलो यार, ये कौन है यार, देखो यार, एम्स नागपुर गए हो कि वहीं पे हो, अभी घर पे ही हो ना, आप बोलने दो यार इनको, ठीक है। ये तुम्हारा फेगोसाइटोसिस में हेल्प करती है, क्लियर है? है जी, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना? हाँ चलो, ये एम्स ढोलकपुर वाला बच्चा है, ठीक है, चलो आ जाओ जी। अब हमारे दो प्रकार के लिम्फोसाइट्स होते हैं बच्चों, एक होता है बी लिम्फोसाइट्स और एक होता है टी लिम्फोसाइट्स। इसको अपन साथ में ना ऐसा लिम्फोसाइट की कैटेगरी में ही रखते हैं, इसको साथ में हम लोग लिम्फोसाइट्स की कैटेगरी में ही रखते हैं। अब देखो ये तुम्हारे पास कितना परसेंट प्रेजेंट होता है, पहले बात तुम इसको ध्यान रखना, दिख रहा है क्या ये? चलो, ये तुम्हारा 20 से 25% है, और ये बनता कहां पर है? It is formed in bone marrow. अरे वो सब पेड स्पैमर को भेजा जाता है यार, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, उनका भी रोजी रोटी चलने दो ना। अच्छा, और ये तुम्हारा एक्वायर्ड इम्यूनिटी में आपको हेल्प करेगा, किसमें? आपको एक्वायर्ड इम्यूनिटी में आपको हेल्प करता है।
ठीक है, ये आपको एक्वायर्ड इम्यूनिटी में आपको हेल्प करता है जी, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नहीं, नहीं मैं ब्लॉक नहीं करूंगा यार, चल यार हाथी जब चलता है ना तो रोर करके चलता है, हाँ हाँ करके। और कभी देखना हाथी के ना पीछे कुत्ते भागते हैं, उसके आगे नहीं भागेंगे, उसको पता है कि अगर आगे मैं आया तो सीधा स्वर्ग लोग इधर से जाऊंगा मैं, ठीक है। भौंक रहा है, भौंकने दो इसको, शांत हो जाएगा। इसको पेमेंट मिला है सौ मैसेज टाइप करने का, सौ रुपया क्रेडिट होगा अकाउंट में, ओके ठीक है, चलो बढ़िया। अरे हाँ भाई चलो, मेरी बहुत जल गई है यार, देख रहे हो चेहरे पे एकदम जली जलन, ठीक है ओके। और तेज से भौंक, और तू तीन चार टाइप और ऐड कर, ठीक है। चलो यार यहां तक कोई डाउट है बच्चों? जल्दी बताओ यार, यहां तक कोई डाउट है क्या? बिल्कुल भी डाउट नहीं रहेगा। एक हो गया तुम्हारा ये ल्यूकोसाइट हो गया जी, ओके। तो ल्यूकोसाइट को अपन डब्ल्यूबीसी कहते हैं, ये कलरलेस है बिकॉज इसमें हीमोग्लोबिन नहीं प्रेजेंट होता है जी, ठीक है। आ जाओ जी, ये न्यूक्लिएटेड है, क्यों? बिकॉज, बिकॉज क्यों? क्योंकि इसके पास तो एक तो आ, ये नहीं है, क्या कहते हैं, हीमोग्लोबिन नहीं है, तो इसको आपका ऑक्सीजन कैरी भी नहीं करना है। इसका अमाउंट बहुत ही कम होता है, छह हज़ार से आठ हज़ार एम एम क्यूबिक होता है जी। ल्यूकोसाइट जनरली तुम्हारे शॉर्ट लिव्ड होते हैं यार, ओके यस ठीक है, हाँ चलो ठीक है। तो ये तुम्हारा शॉर्ट लिव्ड है। दो मेन कैटेगरी का डब्ल्यूबीसी होता है जी, एक होता है तुम्हारा ग्रेनुलोसाइट्स होते हैं और एक है तुम्हारा अग्रेनुलोसाइट्स होता है जी। अब ये जो ग्रेन्यूल्स है वो तुम्हारे साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है क्या डब्ल्यूबीसी के? यस हाँ ओके। चलो अब सुनो यार, तो न्यूट्रोफिल्स क्या होता है बच्चों? न्यूट्रोफिल्स ये तुम्हारा ग्रेनुलोसाइट्स है या अग्रेनुलोसाइट्स है बच्चों? जल्दी बताओ, ये क्या है, ग्रेनुलोसाइट्स है या तुम्हारा अग्रेनुलोसाइट्स है? तो ये तुम्हारा ग्रेनुलोसाइट्स है। देखो तो neutrophils are the most abundant granulocytes, साठ से पैंसठ परसेंट, ये सब आपको याद रख के जाना है बच्चों, ऑफ द टोटल डब्ल्यूबीसी। और बेसोफिल्स तुम्हारे लीस्ट अबंडेंट है, जीरो पॉइंट फाइव से लेके वन परसेंट तक। डन है बच्चों। अब अमंग देम, अब न्यूट्रोफिल्स और मोनोसाइट्स, ये दोनों अगर तुम बड़े गौर से देखोगे तो यहां पे न्यूट्रोफिल्स का काम क्या था, ये फाइगोसाइटोसिस कर रहा था बच्चों, और वहीं पर मोनोसाइट्स भी है ना, ये फाइगोसाइटोसिस करते हैं मोनोसाइट्स। तो ये ध्यान रखना मुन्ना, ये ध्यान रखना जी, ठीक है, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, चलो आ जाओ जी, आइए जी सुनो। तो न्यूट्रोफिल्स और मोनोसाइट जो है ना वो, अब मोनोसाइट का क्वांटिटी कितना है जी, छह से आठ परसेंट है बच्चों, ठीक है। अब ये दोनों तुम्हारे फेगोसाइटिक सेल्स होते हैं। अब फेगोसाइटिक का मतलब क्या होता है, ओके, जैसे कि ये एम्स नागपुर अभी अपने क्लास में आया, ठीक है, और मैं हूं समझो कि मैं मोनोसाइट हूं, तो मैं इसको क्या करूंगा, दबोच के ना इसको मैं एकदम इसका टेटुआ दबा दूंगा। अब इससे क्या होगा जी, खत्म हो जाएगा। तो फेगोसाइटोसिस का मतलब होता है एनगल्फ करके खत्म कर देना, ठीक है, क्लियर है। चलो यार आ जाओ जी। तो न्यूट्रोफिल्स और मोनोसाइट, न्यूट्रोफिल्स कितना है जी, साठ से पैंसठ परसेंट है, और मोनोसाइट्स छह से आठ परसेंट है, ठीक है। अब ये दोनों तुम्हारे क्या बच्चों, ये तुम्हारे फेगोसाइटिक सेल्स हैं। फेगोसाइटिक का मतलब क्या होता है बच्चों, कि फॉरेन ऑर्गेनिज्म को एनगल्फ करके उनको खत्म कर दिया जाए। हाँ चलो यार, हाँ चलो, which destroy the foreign Organism entering the body. Clear हो गया ये तक? तो फेगोसाइटिक सेल कौन कौन से? न्यूट्रोफिल्स और तुम्हारे मोनोसाइट्स होते हैं बच्चों। आ जाइए इसके बाद बेसोफिल्स क्या सिक्रीट करता है? बेसोफिल्स क्या सिक्रीट करता है? तो याद है मैंने अभी तुमको पीछे बताया था कि तीन चीजें सिक्रीट करता है। It secretes histamine. अब ये हिस्टामिन का काम क्या होता है जी? ये हिस्टामिन का काम क्या होता है? ये हिस्टामिन का काम क्या होता है? तो ये तुम्हारा वासोडाइलेटर है बच्चों, ये वासोडाइलेटर है। सेरोटोनिन ये वासो कॉन्स्ट्रक्टर है, क्या कॉन्स्ट्रक्टर है। और हिपैरिन क्या है बच्चों? ये हिपैरिन तुम्हारा एंटीकोगुलेंट है, है ना, ये तुम्हारा एंटीकोगुलेंट है। क्लियर है? आ जाओ जी। अब they are involve in the inflammatory reactions. अब ध्यान रखना मुन्ना, ये सब जितने भी बेसोफिल्स है वो तुम्हारे इन्फ्लामेटरी रिएक्शंस में आपको हेल्प करेंगे। इसके बाद अगर तुम आगे बढ़ोगे इओसिनोफिल्स, ये तुम्हारे दो से तीन परसेंट होते हैं क्या यार? ये तुम्हारे दो से तीन परसेंट होते हैं। आइए ठीक, ठीक है, इसको भेज देते हैं यार, अभी ज्यादा हो गया इसका। ओके बस तेरा पैसा मैं पूरा नहीं होने दूंगा जी। देख लो तुम, तुमको लगता है पढ़ाना बहुत ईजी है, नहीं होता है बच्चा ईजी यार। मैं पढ़ाऊं कि मैं वो, वो देखूं, क्योंकि हमको ना बहुत कुछ देखना पड़ता है, ये प्रॉब्लम है, देख रहे हो। और ये हाँ यही दिक्कत है, तुम देखते हो ना, तुम यही चीज, यही प्रॉब्लम आता है, main hurdle, this is the main hurdle. चलो अब इओसिनोफिल्स तुम्हारा दो से तीन परसेंट ही होता है बच्चों, और ये क्या करता है, ये तुम्हारा किसमें हेल्प करेगा जी? एलर्जिक रिएक्शन में। मैंने अभी आपको बताया ना, it will resist the infection and they are also associated with the allergic reaction. Okay ठीक है, चलो आ जाओ जी, अब आगे बढ़ते हैं जी। लिम्फोसाइट तुम्हारा बीस से पच्चीस परसेंट मिलता है क्या, बी और टी दोनों मिला के, ये बी और टी दोनों मिलाकर। आ जाओ जी। अब दो मे-, मेजर प्रकार के लिम्फोसाइट्स है, बी और टी फॉर्म्स, और बी और टी लिम्फोसाइट जो है ये सब किसमें इन्वॉल्व है, तो ये इम्यून रिस्पॉन्स में आपके इन्वॉल्व होते हैं। कौन सा? वो एक्वायर्ड इम्यूनिटी में आपके रिस्पॉन्सिबल है, ये आपके एक्वायर्ड इम्यूनिटी में आपके रिस्पॉन्सिबल होते हैं यार। क्लियर है बच्चों? ओके आ जाओ जी, यहां तक कोई डाउट है क्या जी? कोई दिक्कत नहीं, आ जाओ जी। तो ये तुम्हारे पास पूरा का पूरा खत्म हो चुका है, पूरा का पूरा तुम्हारा खत्म। मैं एक बार शॉर्ट में रिवाइज करवाता हूँ, एक बवासीर क्लास में आ गया था। देखो हमारे पास ग्रेनुलोसाइट्स में तीन चीज आता है, बेसोफिल्स, इओसिनोफिल्स और तुम्हारा न्यूट्रोफिल्स। बेसोफिल्स तुम्हारे पास क्या होता है जी? लीस्ट अबंडेंट है, ये लीस्ट अबंडेंट है, कितना? जीरो पॉइंट फाइव से लेकर वन परसेंट। क्या सिक्रेट कर रहा है? हिस्टामाइन, सेरोटोनिन और हिपैरिन सिक्रेट कर रहा है जी। मोस्ट अबंडेंट कौन है जी? न्यूट्रोफिल्स है, न्यूट्रोफिल्स और मोनोसाइट जो कि छह, सिक्स टू एट परसेंट है, ये दोनों मिलकर तुम्हारे पास क्या है जी? ये तुम्हारे फेगोसाइटिक सेल्स हैं जी, ठीक है। फिर इओसिनोफिल्स तुम्हारे दो से तीन परसेंट होते हैं और ये क्या करेगा? एलर्जिक रिएक्शन में आपको हेल्प करेगा। लिम्फोसाइट्स आपके इम्यून रिस्पॉन्स में आपको हेल्प करेंगे, बीस से पच्चीस परसेंट होते हैं। लास्ट है तुम्हारा प्लेटलेट और तुम्हारा फॉर्म्ड एलिमेंट खत्म हो जाएगा बच्चों।
अब platelets are also called a thrombocytes. अब ये प्लेटलेट बनता कैसे, पहले इसके बारे में हम लोग बड़े ध्यान से सुनते हैं। देखो बच्चों, बोन मैरो में ना एक सेल होता है, उसका नाम है मेगा कैरियोसाइट्स। बोन मैरो में ना एक सेल है, उसका नाम है मेगा कैरियोसाइट, क्या मेगा कैरियोसाइट। अब ये मेगा कैरियोसाइट जब अपने आप को जब तोड़ता है, जब मेगा कैरियोसाइट का जब फ्रेगमेंटेशन होता है ना, इसी का सेल फ्रेगमेंट क्या करेगा, इसी का सेल फ्रेगमेंट बच्चों प्लेटलेट बनाता है। क्लियर है? यही मेगा कैरियोसाइट जब टूटेगा ना बच्चों, तो ये तुम्हारे पास प्लेटलेट बनता है जी, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे लिखा गया है। So platelets are called thrombocytes which are a cell fragment produced from the megakaryocytes. अब ये मेगा कैरियोसाइट ये कहाँ के स्पेशल सेल है बच्चों? So they are the special cells found in the bone marrow. तो जब ये मेगा कैरियोसाइट का जब फ्रेगमेंटेशन होता है तो ये तुम्हारा प्लेटलेट का फॉर्मेशन होगा। डन है? चलो आ जाओ जी आगे की ओर। अब ब्लड नॉर्मली कंटेन्स कितना? अब ये लैक्स में प्रेजेंट होता है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेके three lakh fifty thousand platelet पर एम एम क्यूबिक आपके प्रेजेंट होते हैं बच्चों। आइए जी, platelets can release a variety of substance most of which are involved in the coagulation और क्लॉटिंग ऑफ the blood. अब देखो ध्यान रखना बच्चा, ये तुमको क्लॉटिंग में हेल्प करता है क्या जी? ये तुम्हारे पास जो प्लेटलेट है वो तुमको क्लॉटिंग में भी हेल्प करता है जी। अब सुनो जी, अगर प्लेटलेट का अगर नंबर कम हो गया, अगर नंबर अगर कम हो गया तो उसमें ये कौन सी बीमारी में होता है कि प्लेटलेट का नंबर कम होता है बच्चों? तो वो तुम्हारा है डेंगू, है ना। डेंगू में तुम्हारा प्लेटलेट का जो नंबर है ना बच्चों वो कम हो जाता है जी। सुनो यार, अब a reduction in their number can lead to a clotting disorder. Clotting disorder, आइए जी अब देखो, हाँ अपने पास क्लॉटिंग डिसऑर्डर कौन सी बीमारी है? देखो कौन, दो दो बीमारी है, एक तो डेंगू में होगा, एक तो डेंगू में होगा, फिर एक जेनेटिक डिसऑर्डर भी है। कोई मुझे बताएगा वो कौन सा जेनेटिक डिसऑर्डर है? हीमोफीलिया। ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर भी है, उसका नाम है तुम्हारा हीमोफीलिया, ठीक है, हीमोफीलिया, इसको अपन ब्लीडर्स डिजीज भी कहते हैं यार, ठीक है। अब सुनो जी, which will lead to the excessive loss of the blood from the body. Okay, इसमें क्या होता है कि ब्लड से बहुत ज्यादा बॉडी से लॉस होने लगता है जी। तो किसको डाउट है बच्चों? ये पूरा का पूरा यहाँ पे तुम्हारा खत्म हो चुका है। Let's start with the blood group वाला part. Okay, let's start with the blood group वाला पार्ट। कोई दिक्कत किसी को? कोई दिक्कत किसी को? एक पैसे का भी, एक पैसे का भी डाउट है किसी को यहाँ तक? बिल्कुल भी डाउट नहीं होगा। Let's start blood group. अब देखो बच्चों, ब्लड ग्रुप्स में क्या होता है जी, हमारे पास अलग-अलग प्रकार की ब्लड ग्रुप होती है क्या जी? अलग-अलग प्रकार की ब्लड ग्रुप होती है। अच्छा, as you know blood of the human beings differ in the certain aspect. अब जो इंसान का ब्लड है मुन्ना, वो आपका डिफर करता है क्या कुछ एस्पेक्ट्स में? वो कौन सा एस्पेक्ट्स है?
Type of sugar, type of sugar on RBC, RBC पे तुम्हारा कौन सा शुगर प्रेजेंट है, आरबीसी पे कौन सा टाइप का शुगर प्रेजेंट है, उस पर डिपेंड करता है अलग अलग ब्लड ग्रुप। ओके ठीक है बेटा, ल्यूकोसाइट और लिम्फोसाइट में कंफ्यूजन होता है तो उसके लिए रिवीजन कर लो ना यार। ठीक है, प्लेटलेट्स क्या होता है मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। प्लेटलेट्स पहले बनते कैसे, तो बोन मैरो में ना एक सेल होता है उसका नाम है मेगा कैरियोसाइट। जब वो टूटता है ना उसी का फ्रेगमेंटेड पार्ट को अपन प्लेटलेट्स कहते हैं। अभी प्लेटलेट का दो काम होता है। सबसे पहला काम है ना कि क्लॉटिंग में आपको हेल्प करेगा। जब बॉडी से ब्लड लॉस होती है ना तो जितने भी कोगुलेशन फैक्टर है उसको ये रिस्पॉन्स भेजता है कि भाई आके कैस्केड रिएक्शन करो और ब्लड को रोक दो, पहला काम। दूसरा काम क्या होता है बच्चों प्लेटलेट का, कि प्लेटलेट ब्लड की विस्कोसिटी को मेंटेन करके रखता है, ब्लड की गाढ़ापन को मेंटेन करके रखेगा। तो जब किसी को डेंगू होता है, अगर किसी का प्लेटलेट का नंबर अगर कम हो गया, ठीक है, तो क्या होगा बच्चों, उसको उसका जो ब्लड है ना वो उसका थिकनेस कम हो जाएगा जी। ठीक है, यहां तक कोई डाउट है यार? यहां तक कोई डाउट है क्या? यहां तक कोई डाउट है क्या? कोई दिक्कत भी नहीं होगा जी। चलो आगे की ओर बढ़ते हैं अभी। सो, हमारे पास जो हमारा ब्लड ग्रुप है ना वो अलग अलग एस्पेक्ट में बच्चों डिफर करता है जी। ठीक है, डिफर करता है जी। अच्छा, though it though it appears to be similar, अब ये बहुत सारे एस्पेक्ट में सिमिलर है क्या, और बहुत सारे एस्पेक्ट में डिफर करता है। तो ये किसमें डिफर करता है मुन्ना? तो टाइप ऑफ आरबीसी पे डिफर करता है कि अलग अलग प्रकार के शुगर्स होंगे आरबीसी पे, जैसे कि ब्लड ग्रुप तुम्हारा अलग अलग होगा। लेकिन किसी किसी एस्पेक्ट में तुम्हारा सिमिलर होता है, जैसे कि जैसे कि हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है, हीमोग्लोबिन सभी के अंदर सेम ही होता है क्या बच्चों? ओके आ जाओ जी, यहां तो कोई दिक्कत नहीं है ना, यहां तो कोई दिक्कत नहीं होगा जी। ओके ठीक है, हाँ ओके चलो यार आ जाओ जी, कोई बातें नहीं करेगा यार, कोई बातें मत देखो यार, अब डिस्ट्रैक्ट मत करो यार, ऑफ द टॉपिक नहीं जाएंगे प्लीज। आ जाओ जी, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है ना, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है ना। अब ना मैं लाइन से ब्लॉक करना शुरू कर दूंगा। ओके ठीक है, अब सुनो, मैं किसी को भी देखूंगा ना, मैं सीधा ब्लॉक अभी करूंगा यार, पढ़ाने नहीं देते बच्चे सब। रुक जा, हेजिस्ट हेजिस्ट क्रिएशन भाई रुक जा यार, अभी रुक जा, लास्ट में पूछ लियो जो तेरे को पूछना। अब देखो क्लियर हो गया क्या कि ब्लड ग्रुप जो है वो आपका अलग अलग चीज में वेरी करेगा। जैसे कि कौन किस किस में वेरी करेगा जी, अलग अलग प्रकार के तुम्हारे शुगर होते हैं ओके आरबीसी पर, और किस में सिमिलर होगा जी, हीमोग्लोबिन में तुम्हारा ये सिमिलर होगा जी। अब आगे की ओर बढ़ो। Various type of grouping of the blood has been done. क्या अलग अलग प्रकार के ब्लड ग्रुपिंग प्रेजेंट है क्या बच्चों? अलग अलग प्रकार के ब्लड ग्रुपिंग प्रेजेंट होता है जी, अलग अलग प्रकार के। कौन कौन से हैं जी? जैसे कि एबीओ ग्रुपिंग, हम लोग अभी पढ़ेंगे ABO grouping. MNS blood group, ये भी एक प्रकार का ब्लड ग्रुप होता है। Lewis blood group, okay, Duffy blood group, ये अलग अलग प्रकार का ना आपका ब्लड ग्रुप होता है बच्चों, ठीक है। ये तुम्हारा अलग अलग प्रकार का ब्लड ग्रुप होता है। डन है मुन्ना? आइए, लेकिन हम लोग यहाँ पे क्या पढ़ने वाले हैं, two such grouping is a ABO. एक हम लोग एबीओ पढ़ेंगे और एक हम लोग आरएच पढ़ेंगे। अब आरएच तुम्हारा क्या होता है बच्चों जी, ये तुम्हारा एंटीजन होता है। आरएच इज अ एंटीजन, ये आपका एंटीजन है। और 80% जो पॉपुलेशन है ना, ओके, 80% पॉपुलेशन जो है ना, 80% जो पॉपुलेशन है वो तुम्हारा आरएच पॉजिटिव होता है, वो तुम्हारा आरएच पॉजिटिव होता है जी। ओके, ठीक है, ये पक्का आ जाए ना, पेड़ किसी ने बहुत भारी वाला करवाया है आज। आज मैं इनकी क्लास, तुम आ जाओ, आज जितना आना है भेजो, तुम्हारा सबका सैलरी आज कटवाऊंगा। ओके, ठीक है, हमारे पास दो ग्रुपिंग है, एबीओ और आरएच ग्रुपिंग, ठीक है। तो आरएच जो होता है तुम्हारे पास एंटीजन होता है और ये 80% पॉपुलेशन में आपको मिलता है जी। ओके, चलो जी, हम्म, चलो आ जाओ जी। यहां तक कोई डाउट है क्या? यहां तक कोई डाउट है? बिल्कुल भी डाउट नहीं होना चाहिए। हमारे पास दो ग्रुपिंग है, एबीओ ग्रुपिंग और आरएच ग्रुपिंग होता है। आगे की ओर सुनो, एबीओ ग्रुपिंग। अब ये एबीओ ग्रुपिंग क्या है? एबीओ ग्रुपिंग, यहां पर अपने को सबसे पहले पढ़ना पड़ेगा एंटीजन और एंटीबॉडी के बारे में। एबीओ ग्रुपिंग पढ़ने से पहले अपने को सबसे पहले समझना पड़ेगा कि एंटीजन क्या होता है और आपका एंटीबॉडी क्या होता है। यार एंटीजन क्या होता है? वो केमिकल जो कि इम्यून रिस्पॉन्स को क्या करेगा, इंड्यूस करेगा। और एंटीबॉडी क्या होता है जी? ये आपका वो प्रोटीन होता है जो कि एंटीजन के रिस्पॉन्स में बनता है जी। ओके, ठीक है, क्लियर है? क्लियर है? देखो बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, ये ध्यान देना, बहुत ध्यान से सुनना जी। अब यहां पे आता है मुन्ना कि जो तुम्हारा एंटीजन है वो तुम्हारा शुगर होता है या वो तुम्हारा प्रोटीन होता है। देखो antibodies are the proteins but antigens are the sugar, मतलब वो कार्बोहाइड्रेट और ये तुम्हारा प्रोटीन है। बहुत इंपॉर्टेंट है यार, बहुत इंपॉर्टेंट है, बट ध्यान से सुनो ये बात। ओके, ठीक है, ओके, हाँ चलो। अब ABO grouping is based on the presence और एब्सेंस ऑफ टू सरफेस एंटीजन। अब ध्यान देना मुन्ना, सरफेस एंटीजन तुम्हारे पास एक्चुअली में क्या होते हैं? शुगर, दो प्रकार के शुगर आपको देखने को मिलेंगे क्या? एक का नाम है तुम्हारे पास शुगर ए और एक का नाम है शुगर बी, एंटीजन ए और एंटीजन बी, ठीक है। अब एंटीजन तुमको कहां पर मिलता है जी? आपको जो एंटीजन है वो हरदम कहां पर मिलेगा? वो आपको आरबीसी के सरफेस पर मिलता है। ये आपको आरबीसी के सरफेस पर मिलता है जी आपका एंटीजन। क्लियर है? आरबीसी के सरफेस पर मिलता है जी। अब ध्यान से ना आपको डेफिनेशन याद रखना है। एंटीजन क्या होता है? ये वो केमिकल है that can induce the immune response. Induce का मतलब जो प्रमोट करे, जो प्रमोट करे इम्यून रिस्पॉन्स को। तो एंटीजन कहां पे प्रेजेंट है? आरबीसी पे प्रेजेंट है क्या? ये तुम्हारा आरबीसी पे प्रेजेंट होता है जी। और कौन कौन से तुम्हारे पास एंटीजन है? एंटीजन ए और आपका एंटीजन बी। ध्यान रहेगा क्या? ये आपको ध्यान रहेगा बच्चों? अब सुनो जी, सिमिलरली जैसे कि तुम्हारे एंटीजन आरबीसी पे प्रेजेंट है तो प्लाज्मा में क्या मिलता है? प्लाज्मा में, प्लाज्मा में क्या मिलता है आपको, जल्दी बताओ। Similarly the plasma of the different individuals, दिमाग लगाना यहाँ पे, जो प्लाज्मा है अलग-अलग इंडिविजुअल्स के, उसमें तुमको एंटीबॉडीज मिलता है। दो नेचुरल एंटीबॉडीज मिलती है। कितनी? दो नेचुरल एंटीबॉडीज मिलती है। अब एंटीबॉडीज क्या होती है बच्चों? ये तुम्हारी प्रोटीन्स होती हैं, ये प्रोटीन होती है which is produced in response to the antigen. क्या ये लाइन सभी को समझ में आया? तो एंटीजन इज अ शुगर है ना, कार्बोहाइड्रेट, बट वहीं पे एंटीबॉडीज आती प्रोटीन्स, जो कहां पे प्रेजेंट है बच्चों? एंटीबॉडी कहां पे प्रेजेंट है? ये तुम्हारे प्लाज्मा में प्रेजेंट है बच्चों। यहां तक कोई दिक्कत है क्या? यहां तक कोई भी दिक्कत है क्या? कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यहीं पे ना चीजों को तुम लिख लो यार, यहीं पे ना तुम चीजों को पहले लिख लो। मैं यहां पे लिखा देता हूं जी, देखो एंटीजन आपको आरबीसी के सरफेस पर मिल रहा है क्या? और एंटीबॉडी कहां पर मिल रहा है? ये प्लाज्मा में मिलता है, ये आपके प्लाज्मा में आपको मिलता है बच्चों। क्लियर है बच्चों यहां तक? ठीक है। एंटीजन क्या करेगा जी? एंटीजन तुम्हारे इंड्यूस कर रहा है इम्यून रिस्पॉन्स को, और एंटीबॉडी क्या करता है जी मुन्ना? ये एंटीजन के रिस्पॉन्स में आपका बनता है जी, एक प्रकार का ये प्रोटीन होता है। क्लियर है यहां तक? कोई दिक्कत क्या? कोई दिक्कत यहां तक? कोई भी दिक्कत नहीं होगा जी। आगे बढ़ो जी। अब, अब ये क्लियर हो गया ना कि एंटीजन तुम्हारे पास आरबीसी के सरफेस में मिलता है और एंटीबॉडी तुम्हारे प्लाज्मा में मिलता है, और एंटीबॉडी इज अ प्रोटीन। हम्म, हम्म, आगे जी। अब the distribution of the antigen and antibodies in the four group of the blood, चार ग्रुप में रखा गया है इसको, ए बी, ए बी और ओ। अभी हम लोग टेबल पढ़ लेंगे, टेबल 18.1 अभी पढ़ लेंगे, टेंशन मत लो। देखो, you probably know that during the blood transfusion, जब ये ब्लड ट्रांसफ्यूजन तुम करते हो बच्चों, any blood can not be use, तुम कोई भी ब्लड यूज कर लोगे, ए को बी से मिला दोगे, नहीं sir. The blood of the donor has to be carefully matched with the blood of the recipient before any blood transfusion to avoid a severe problem of clumping. तो क्लंपिंग का मतलब क्या होता है बच्चों? आरबीसी का डिस्ट्रक्शन, है ना, कि अगर तुमने किसी और अगर ब्लड को अगर ट्रांसपोर्ट कर दिया, ट्रांसफर कर दिया, तो क्या होगा कि बॉडी उस जो सामने वाले की बॉडी वो क्या करेगी, उसके हिसाब से एंटीबॉडी बनाएगी क्या, और उसको मार देगी।
है ना, उसको मार देगी वो। जी। So the donors compatibility are also shown in the table 18.1। अब ध्यान से ना तुमको इस टेबल को सुनना है। ब्लड ग्रुप अगर ए है तो उसके आरबीसी पर क्या मिलेगा बच्चों? आरबीसी एंटीजन है ना, आरबीसी के सरफेस पे क्या मिलेगा आपको? ए मिलेगा एंटीजन। लेकिन प्लाज्मा में एंटीबॉडीज कौन सी मिलेगी बच्चों? आपको एंटी ए मिलेगी। अब ये ब्लड किसको दे सकता है बच्चों? तो ये आपका ए को और ओ को दे सकता है, बिकॉज ओ तुम्हारा क्या यूनिवर्सल डोनर है क्या? ये जो आपका ओ है वो तुम्हारा यूनिवर्सल डोनर है क्या? ये तुम्हारा यूनिवर्सल डोनर है। देख लो इनका दूसरा चेहरा भी, तुम लोग बड़ा वाह वाह करते हो ना, ये दूसरा चेहरा है, ठीक है। आ जाओ, यहां तो कोई दिक्कत है बच्चों? आ जाओ, ठीक है। अब ब्लड ग्रुप बी जो है, इनके आरबीसी के सरफेस पर तुम्हारे एंटीजन बी मिलेगा और इनके प्लाज्मा में जो एंटीबॉडी मिलेगा वो एंटी ए मिलेगा। ओके, अब ये बी को और ओ को दे सकते हैं। अब सुनो, अब ध्यान से, अगर ब्लड ग्रुप अगर ए बी, मतलब जो ब्लड ग्रुप प्रेजेंट होता है वही तुम्हारा एंटीजन होता है, जो ब्लड ग्रुप होता है वही उसका एंटीजन होता है, और एंटीबॉडी उसी का अपोजिट होगा, एंटी बी होगा। अगर एंटी ए है तो वो एंटी बी होगा। ओके, यस, आ जाओ जी। अब सुनो यहां तक, अब सुनो, अगर तुम्हारा अगर एंटीजन अगर ए बी है, ब्लड ग्रुप अगर ए बी है, तो एंटीजन क्या मिलेगा आपको? एंटीजन ए और आपको एंटीजन बी मिलेगा, ठीक है। आइए जी, पता है लोग क्यों आ रहे हैं ऐसा, इनका कुछ नया सीरीज शुरू हो रहा है ना, तो इनका ये है ना कि सारे जो भी क्लासेस ऑन गोइंग है तुम जाके स्पैम कर दो और उधर से बच्चे यहाँ पे लेकर आ जाओ, ये इनका ना मकसद होता है। मैं बोलता नहीं हूँ तो मतलब इसका मतलब ये नहीं, अगर मैं कभी खुल के अगर बोल दिया तो फिर तुम्हारे को मिर्ची लग जाएगी। ओके, ठीक है, आइए आ जाओ, ठीक है, आ जाओ। तो तुम्हारे पास एंटीबॉडीज क्या होता है, इनके अंदर एबी ब्लड ग्रुप में नील होता है, किसी प्रकार का एंटीबॉडीज नहीं होता है, ठीक है। अब ये तुम्हारे पास जो है एबी ब्लड ग्रुप, ये यूनिवर्सल रेसिपिएंट है क्या? ओके, तो इनका डोनर ग्रुप ये एबी का भी ब्लड ले लेंगे, ए का भी ले लेंगे, बी का भी ले लेंगे और ओ का भी ले लेंगे जी। हाँ भाई प्रणव पाटिल मैं क्लियर कर देता हूँ यार, थोड़ा सा रुक जाओ यार। यहां तो कोई दिक्कत है क्या बच्चों? यहां तो कोई दिक्कत तो नहीं। अब ब्लड ग्रुप ओ है, इसका मतलब किसी प्रकार का एंटीजन होगा क्या? नील होगा। किसी प्रकार का आपका एंटीजन नहीं होगा बच्चों, किसी प्रकार का नहीं होगा। अब एंटीबॉडी प्लाज्मा में आपको एंटी ए और एंटी बी मिलेगा, ठीक है, आइए जी। अब और ये तुम्हारे पास ये सिर्फ ओ को ही ओ अपना ले सकता है, ठीक है। अब एक चीज तुम लोग ध्यान रखना मुन्ना, एक चीज बड़े ध्यान से रखना, यहाँ पे यूनिवर्सल डोनर कौन है आपका? यूनिवर्सल डोनर कौन है बच्चों? यूनिवर्सल डोनर दे कौन सकता है आपका? ओ नेगेटिव। और यूनिवर्सल रेसिपिएंट कौन है बच्चों आपका? ए बी पॉजिटिव। ओके, ठीक है, चलो यार। अब from the above mention table it is evident that the group O blood can be donated to a person with any blood group. तो मतलब यहां पे जो यूनिवर्सल डोनर है वो कौन है? वो ओ नेगेटिव है क्या? ओ नेगेटिव है। और यूनिवर्सल रेसिपिएंट कौन है बच्चों? वो तुम्हारा ए बी पॉजिटिव है क्या? ठीक है, and hence O group individuals are called universal donor. तो वो तुम्हारा ओ नेगेटिव है, ओ नेगेटिव है। रेसिपिएंट तुम्हारा ए बी पॉजिटिव हो जाएगा ना, हाँ वो तुम्हारा यूनिवर्सल रेसिपिएंट हो जाएगा जी। Okay, A B positive, A B positive. हाँ अब सुनो जी, a person with the A B blood group can accept the blood from a person with the A B as well as other group. तुम अगर देख रहे हो तो ये ए बी और सभी का ले ले रहा है, तो ये तुम्हारा, ये किसी को भी दे सकते हैं। Therefore such a persons are called universal recipient. यहां तक किसी को डाउट है बच्चों? एक बार मैं शॉर्ट में रिवाइज करा दूं क्या? ये थोड़ा सा कुछ बवासीर की वजह से ना पूरा क्लास डिस्ट्रैक्ट हो गया अपना। देखो एंटीजन किधर प्रेजेंट है? ये आरबीसी के सरफेस पर मिलता है क्या? ये आरबीसी के सरफेस पर मिलता है जी। हमारे पास दो प्रकार के एंटीजन है, मतलब शुगर दो प्रकार के हैं जी, एक है ए और एक है बी। जो एंटीजन होगा वही तुम्हारा ब्लड ग्रुप होगा बच्चों। हम्म, और एंटीबॉडी क्या होगा? एंटीबॉडीज तुम्हारी ये प्लाज्मा में प्रेजेंट होती है। कौन कौन सी? आपकी एंटी ए और एंटी बी। क्लियर है बच्चों? क्लियर है? अब सुनो जी, अगर मेरा ब्लड ग्रुप, हमारे पास कितने प्रकार के ब्लड ग्रुप है? एक है ए, एक है बी, एक है ए बी और एक है तुम्हारा ओ। एंटीजन क्या होगा? जो ब्लड ग्रुप होगा। तो यहां पे एंटीजन तुम्हारा ए होगा, यहां पे बी होगा, यहां पे ए बी होगा और यहां पे बिल्कुल भी नहीं होगा, because किसी प्रकार का एंटीजन यहां पे नहीं होगा। एंटीबॉडी, ये तुम्हारा एंटी बी होगा। ओके, यस, because antigen क्या होता है, ये इम्यून रिस्पॉन्स को इंड्यूस कर रहा है, और ये तुम्हारा एंटी ए होगा। अब यहाँ पे एंटीजन दोनों प्रेजेंट है ना, यहाँ पे एंटीबॉडी कोई भी नहीं मिलेगा, बट आपके ओ में तुमको एंटीबॉडी मिलेगी एंटी ए और एंटी बी। क्लियर? मजा आ गया क्या? सभी को मजा आ गया? यस, यही चीज है, बस यही चीज है, आपको इतना ही ध्यान रखना है और कुछ भी ध्यान नहीं रखना है। ओके, यूनिवर्सल डोनर क्या है जी? ओके ठीक है, यूनिवर्सल डोनर कौन है? यूनिवर्सल डोनर ओ नेगेटिव है, रेसिपिएंट कौन है जी? O positive, A B positive है। डन है बच्चों? ओके प्रणव क्लियर हो गया? आ जाओ। अभी आर एच ग्रुपिंग के बारे में बात कर ले बच्चों। आर एच ग्रुपिंग बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, नीट में गारंटी सवाल आपका यहां से आएगा ही आएगा जी। देखो यह जो आर एच ग्रुपिंग है, इसमें जो आर एच है वो क्या है एक्चुअली में? आर एच आपका एंटीजन है क्या? ये आपका एंटीजन है क्या? और एंटीजन आपको आरबीसी के सरफेस पर मिलेगा। अब ये टॉपिक पढ़ाने से पहले ना मुझे आपको देसी भाषा में क्लियर करना पहले बहुत जरूरी है, वरना ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। और 80% जो पॉपुलेशन है ना वो आपका आर एच ग्रुपिंग शो करता है। कितना? 80% पॉपुलेशन आर आर एच पॉजिटिव। अच्छा, अब ये आर एच क्या होता है? ये तुम्हारा रेसस मंकी का ना जो आपके एंटीजेंस है ना वो तुम्हारे प्रेजेंट है, क्योंकि हम लोग उनके ही एंसेस्टर्स हैं, ठीक है। उसके लिए कहते हैं बच्चों क्या कि जब भी ब्लड ट्रांसफर करवाना होता है तो सिर्फ हमें ब्लड ग्रुप मैचिंग नहीं करवाना होता है, हमें आर एच ग्रुपिंग को भी मैच करवाना होता है, ठीक है। देखो, so another antigen that is R H antigen similar to the one present in the rhesus monkey. ध्यान रखना ये एंटीजन किसमें तुम्हारा सिमिलर है बच्चों, तो रेसस मंकी में तुमको ये एंटीजन देखने को मिला था, हेंस इसका नाम पड़ गया R H. Is also observed on the surface of the RBC on the majority, nearly 80% population जो है ना ह्यूमन पॉपुलेशन, उनके आरबीसी पर भी तुमको ये आरएच एंटीजन मिलता है बच्चों। मिलता है क्या? ये सर आगे की ओर सुनो। सच्चा इंडिविजुअल जिनके पास अगर ये मिल रहा है, अगर ये आरएच एंटीजन जिसके आरबीसी के सरफेस पे मिल रहा है उसको तुम आरएच पॉजिटिव कहोगे, और and those in whom this antigen is absent तुम इसे आरएच नेगेटिव कहोगे बच्चों, ठीक है। अब देखो इसका मतलब क्या, अगर किसी में अगर आरएच अगर नहीं रहेगा, अगर तुम उसमें अगर ये आरएच अगर भेज दोगे तो क्या होगा, उसकी अब ये एंटीजन जैसे उसकी बॉडी में जाएगा तो वो बॉडी एंटीबॉडी बनाने लगेगा क्या, है ना। उसके लिए कहते हैं कि बिफोर ट्रांसफ्यूजन हमें आरएच ग्रुपिंग को भी चेक करना पड़ता है, ठीक है। तो वही बोला गया है ना, आरएच नेगेटिव पर्सन। अभी इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे बच्चा, ये पूरा अभी तुम्हारा इरेथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस का केस अभी हो गया है जी, ठीक है। आइए पहले देसी भाषा में आपको समझा दूं क्या, ये पूरा केस क्या है, ये पूरा केस क्या है, इसको आरएच इनकम्पैटिबिलिटी कहते हैं। मैं तुमको पहले पूरा केस बता देता हूं जी, ये होता क्या है एक्चुअली में आरएच इनकम्पैटिबिलिटी, तभी तुमको ना वो पूरा पैराग्राफ समझ में आएगा।
आर एच इनकम्पैटिबल। देखो क्या होता है यूजुअली बेटा, जो फीटस है, समझो ये तुम्हारा फीटस है, ये तुम्हारा फीटस है और फीटस तुम्हारा समझो आर एच पॉजिटिव है। अब यहां पर क्या होगा बच्चों, ये फीटस से प्लासेंटा निकला है क्या? ये प्लासेंटा निकला है। अब फीटस तुम्हारा क्या जी मुन्ना, आर एच पॉजिटिव है और यहां से ना समझो ये तुम्हारा माँ है, ये तुम्हारे पास माँ का ब्लड वेसल्स है। अब यहां पे क्या होता है ना, मदर तुम्हारी समझो mother is your R H negative, ध्यान से कंसेप्ट को समझना। और यहां पे क्या होता है मुन्ना, यहां पे एक प्लासेंटा बैरियर है, ये प्लासेंटा बैरियर है जो क्या करेगा ना, मदर के ब्लड को और फीटस के ब्लड को मिक्स होने नहीं देगा, नहीं होने देगा, ठीक है। अब देखो जो फीटस है मुन्ना उसमें तुम्हारा आर एच पॉजिटिव है क्या, मतलब आपको एंटीजन मिल रहा है क्या, एंटीजन मिल रहा है लेकिन मां में नहीं मिल रहा है। जैसे इस बच्चे का जब डिलीवरी होगा, जैसे इस बच्चे का जब डिलीवरी होगा, जो बच्चे का ब्लड है वो मां के ब्लड से मिल जाएगा, मतलब इसका ब्लड इसमें ट्रांसफर हो गया, ट्रांसफर हो गया। अब क्या होगा, मां क्या करेगी, मतलब क्या हो गया, इसके पास अभी आर एच पॉजिटिव ब्लड आ गया, आर एच एंटीजन इसके पास चले, तो मदर इसके टर्न में क्या करेगी ना बच्चों, आर एच सॉरी मदर अभी क्या करेगी, एंटीबॉडीज बनाना शुरू कर देगी। ये फर्स्ट प्रेगनेंसी में बिल्कुल भी असर नहीं पड़ता है, फर्स्ट प्रेगनेंसी में बिल्कुल भी असर नहीं पड़ रहा है जी, ठीक है। मदर तुम्हारे पास यहाँ पे क्या है जी, आर एच नेगेटिव है और फीटस तुम्हारा आर एच पॉजिटिव था इस केस के केस में। तो क्या हुआ जी, ये प्लासेंटा बैरियर है जो कि क्या हुआ जी, प्लासेंटा बैरियर के द्वारा ब्लड जो वो सेपरेटेड है। लेकिन डिलीवरी के टाइम में क्या हुआ बच्चों, डिलीवरी के टाइम में क्या हुआ कि ब्लड जो है प्लासेंटा से वो मिल गया आके फीटस के ब्लड से, तो फीटस का जो आर एच पॉजिटिव है, जो एंटीजन प्रेजेंट था वो माँ के पास चले गया, तो माँ ने उसके रिस्पॉन्स में एंटीबॉडी बना दिया जस्ट आफ्टर द डिलीवरी। तो फर्स्ट प्रेगनेंसी पे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन जैसे ही जब सेकंड प्रेगनेंसी होगा ना, तो क्या होगा मुन्ना, जब बेबी का डिलीवरी होगा तो क्या देखने को मिलेगा, तो माँ के पास क्या है जी मुन्ना, माँ के पास क्या है जी, माँ के ब्लड में सारी सारी एंटीबॉडीज है और वो एंटीबॉडीज क्या करेगी ना, बेबी के ना आरबीसी को डिस्ट्रॉय कर देगी, का डिस्ट्रक्शन शुरू कर देगी जी। तो पहले बच्चे को कुछ भी असर नहीं पड़ेगा। तो इससे बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं ना, जैसे डिलीवरी हो जाता है बच्चों, so within twenty four hour, within two hour, within two hour हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक एंटी आर एच एंटीबॉडी देते हैं, उसका नाम है रोगम। हम लोग एंटी आर एच एंटीबॉडी दे देंगे, उसका नाम है रोगम। ओके, रोगम।
किसी को डाउट है क्या बच्चों? क्या किसी को डाउट है क्या यहाँ, यहाँ तक? ओके यस, कोई डाउट नहीं है, चलो आ जाओ जी। तो ये तुम्हारे पास आगे का पूरा पैराग्राफ वही समझा रहा है। आइए समझते हैं इस चीज को, तुम्हारी NCERT अभी क्या कह रही है। देखो जी, एन आर एच नेगेटिव पर्सन, अब ये आर एच नेगेटिव कौन है बच्चों? ये तुम्हारी मदर, मदर, ठीक है। If expose to the R H positive blood, अब आर एच पॉजिटिव कौन है बच्चों? Foetus, foetus R H positive है, ठीक है। अब सुनो, will form a specific antibodies against the R H antigen. तो आर एच एंटीजन किसने बनाया? ये तुम्हारे पास, सॉरी एंटीबॉडी किसने बनाया? तो मदर ने फॉर्म किया। मदर ने अपने ब्लड में एंटीबॉडीज बनाना शुरू कर लिया अगेंस्ट द आरएच एंटीजन जी। ओके ठीक है, हम्म, ओके ठीक है, हाँ चलो कोई दिक्कत तो यहां तक नहीं होगा। आगे की ओर सुनो, therefore RH group should also be matched before a transfusion. अब a special case of RH incompatibility मतलब mismatching has been observed between the RH negative blood of the pregnant mother. तो माँ इस केस में क्या बच्चों, माँ, माँ आरएच नेगेटिव है with RH positive blood of the foetus, और फीटस तुम्हारा क्या बच्चों, आरएच पॉजिटिव है, ठीक है। इसमें तुमको मिसमैचिंग देखने को मिलता है, इसमें तुमको मिसमैचिंग देखने को मिलता है। ओके, आरएच नेगेटिव माँ है और बच्चा तुम्हारा आरएच पॉजिटिव है। अब क्या होगा देखो, आरएच एंटीजन किसके पास है? Foetus of the foetus do not get exposed to the RH negative blood of the mother in the first pregnancy. क्या ये पहले प्रेगनेंसी में तुम्हारा आके मिल रहा है क्या मुन्ना? क्या ये पहले प्रेगनेंसी में तुम्हारा एक्सपोज हो रहा है क्या? जो आरएच पॉजिटिव जो बच्चे का ब्लड है वो माँ के ब्लड से आके मिल रहा है क्या? नहीं सर। कैसे, क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि वो तुम्हारा प्लासेंटा के द्वारा सेपरेटेड है। Because, because it is separated through placenta, वो प्लासेंटा के द्वारा सेपरेटेड है बच्चों। क्लियर है? पहली बात। अब as the two bloods are well separated by the placenta, देखो लिखा है तुम्हारी NCERT कह रही है, लेकिन हाउएवर जब इस पहले बच्चे का जब डिलीवरी होगा, ध्यान देना बच्चों, however during the delivery of his first child, so there is a possibility of exposure of maternal blood, मां का ब्लड जो है ना वो मिलता है to the small amount of the RH positive blood from the foetus. अब क्या होगा जी, तो बच्चे से जो आपका जो एंटीजन होगा बच्चे का वो मां में चलेगा, तो मां क्या करेगी इसके रिस्पॉन्स में? अब मदर इसके रिस्पॉन्स में क्या करेगी बताओ? मदर तुम्हारी एंटीबॉडीज बनाने लगेगी। In such a case the mother start preparing the antibodies against the RH antigen in her, her blood. उसके ब्लड में अब एंटीबॉडीज बनना शुरू हो चुका है। अब in the case of her subsequent pregnancy, subsequent pregnancy का मतलब है सेकंड प्रेगनेंसी, आगे वाला प्रेगनेंसी, जब उसका सेकेंड प्रेगनेंसी होगा तो उस समय क्या होगा बच्चों, उस समय क्या होगा, सुनो ये स्टोरी ध्यान से सुनना जी। उस समय the R H antibody from the mother, ध्यान रखना बच्चों, ध्यान रखना, तो मां से, मां से जो तुम्हारे पास आर एच एंटीबॉडीज बना था ना, from the mother R H negative can leak it into the blood of the foetus R H positive. Antibodies मां ने बनाया था ना, वो धीरे से लीक होके आर एच पॉजिटिव, अब बच्चा भी तुम्हारा क्या अंदर आर एच पॉजिटिव है समझो, सेकंड डिलीवरी वाला भी, उस समय बच्चा मर सकता है। देखो, and destroy the fetal RBC, अब वो फीटस के आरबीसी को डिस्ट्रॉय कर देगा। This could be a fatal to the foetus और it could cause a severe anaemia. अब अनीमिया का मतलब क्या होता है मुन्ना? Heavy blood loss. Okay, heavy blood loss को अपन अनीमिया कहते हैं, हैवी ब्लड लॉस, ठीक है। एंड अ जॉन्डिस हो सकता है बच्चे को। इस कंडीशन को बच्चों अपन कहते हैं इरेथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस कहते हैं, याद रखना इसको, ठीक है। अब this can be avoided by administering the anti R H antibody. Okay, इसका नाम क्या बच्चों? इसका नाम है रोगम। ओके, टू दी मदर, ये मदर को देना पड़ेगा क्या? Immediately after the delivery of the first child. कितने घंटे के अंदर? विद इन टू आवर, इमीडिएटली लिखा हुआ है ना, so within two hour, within two hour हमको ये मां को दे देना होता है जी। क्या किसी को डाउट है यहां तक? क्या किसी को इसमें डाउट है? एक पैसे का भी, एक पैसे का भी किसी को डाउट है यहां तक? पक्का पक्का पुक्की किसी को डाउट नहीं है ना, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे कोगुलेशन ऑफ ब्लड को लेकर। ओके, मैं एक बार फिर से बताता हूँ जी, माँ इस केस में क्या है जी, आर एच नेगेटिव है या पॉजिटिव है? माँ आर एच नेगेटिव है, बच्चा आर एच पॉजिटिव है। पहले डिलीवरी में कुछ भी असर नहीं पड़ता है, क्यों नहीं पड़ेगा? बिकॉज ब्लड तुम्हारा सेपरेटेड है प्लासेंटा के द्वारा। लेकिन जब पहले डिलीवरी का जब पार्चुरेशन होगा, जब पहला बच्चे का जब डिलीवरी होगा, पार्चुरेशन होगा, तो थोड़े अमाउंट में जो माँ का ब्लड है वो फीटस के ब्लड से मिल जाएगा जी। तो फीटस के पास तो एंटीजन है, अब वो माँ के ब्लड में चले गया, माँ एंटीबॉडी बना लेगी, ठीक है। अब जब अगला प्रेगनेंसी होगा, वही बच्चा तुम्हारा आर एच पॉजिटिव है, तो उस केस में क्या होगा बच्चों, जब उस केस में क्या होगा कि माँ ने already anti R H, sorry antibodies बना के रखी है, तो वो एंटीबॉडी क्या करेगा, इस आर एच एंटीजन को मारना शुरू कर देगा जी, और फिटल आरबीसी तुम्हारा डिस्ट्रॉय हो जाएगा और तुम्हारे पास डेथ हो सकता है फिटस का। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं जी, जैसे तुम्हारा पहले बच्चे की डिलीवरी होगी, पहले बच्चे की डिलीवरी के होते होते तक दो घंटे के अंदर तुमको रोगम लगा देना है जी, ठीक है। आ जाओ जी, ओके, आइए पढ़े मुन्ना फिटर अपना coagulation of blood. Okay, coagulation of blood को हम लोग ब्लड क्लॉटिंग भी कहते हैं जी, इसको क्लॉटिंग ऑफ ब्लड भी कहते हैं हम लोग, इसे क्लॉटिंग ऑफ ब्लड भी कहते हैं हम लोग, ठीक है बच्चों। आइए एकदम देसी भाषा में पहले इसको पढ़ लें क्या, ये बिना तुमको ना ऐसे समझ में नहीं आएगा, पूरा ब्लड क्लॉटिंग को आपको पहले देसी तरीके से समझना पड़ेगा। आइए तब जाके तुमको इसकी NCERT की वर्ड समझ में आएगी।
ब्लड क्लॉटिंग। अब सुनो, ब्लड क्लॉटिंग कब होता है और कैसे होता है। देखो सबसे पहले तुम्हारा इंजरी होगा या ट्रामा होगा। ओके, पहले तुम्हारे पास इंजरी होगा या तो ट्रामा होगा क्या? सबसे पहले तुम्हारे पास इंजरी या तो तुम्हारे पास ट्रामा होगा। नहीं क्या हो गया यार, is it visible sir? R H grouping एक बार फिर से, आर एच ग्रुपिंग दीपा यार मैंने बताया ना अभी आर एच ग्रुपिंग, उसका भी आंसर नहीं आया आनंद, अभी आंसर नहीं आया जी। आर एच ओ को ब्रैकेट में लिखते हैं और जी एम, ओके ठीक है, चलो आइए जी। जैसे इंजरी और ट्रामा हुआ, मतलब जैसे तुम्हारे पास ब्लड लॉस शुरू हुआ तो आपके पास एक्टिवेशन होगा। किसका एक्टिवेशन होगा जी? आपके पास एक्टिवेशन होगा। किसका एक्टिवेशन होगा? प्लेटलेट्स का। अब प्लेटलेट क्या करेंगे ना, अपना प्लेटलेट आपके बुलाएंगे थ्रोम्बोप्लास्टिन को। क्या करेंगे जी? प्लेटलेट आपके एक्टिवेट करेंगे थ्रोम्बोप्लास्टिन को। ध्यान से सुनना। अब ये थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या करेगा ना, एक एंजाइम को लेकर आएगा और एंजाइम का लास्ट नेम किससे एंड होता है? काइनेस से। उसका नाम है थ्रोम्बोकाइनेस। अब ये तुम्हारा एंजाइम है, थ्रोम्बोकाइनेस आपका एंजाइम है। अब ये थ्रोम्बोकाइनेस क्या करेगा, ये थ्रोम्बोकाइनेस क्या करेगा हमारे प्लाज्मा में, बिकॉज हमने क्या बताया जितने भी क्लॉटिंग फैक्टर है वो कहां पे प्रेजेंट है, जितने भी तुम्हारे क्लॉटिंग फैक्टर है it is present in the plasma. ये आपका इनएक्टिव फॉर्म में प्लाज्मा में आपको मिलेगा। यस ठीक है, हाँ वर्षा ले सकते हो, ठीक है। अब सुनो जी, ये थ्रोम्बो थ्रोम्बोकाइनेस क्या करेगा बच्चों, ये आपका एक्टिवेट करता है किसको, प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में। कौन एक्टिवेट कर रहा है, ये एक्टिवेशन कर कौन रहा है बच्चों? तो ये कर रहा है तुम्हारा थ्रोम्बोकाइनेस कर रहा है जी। क्या कर रहा है ये थ्रोम्बोकाइनेस एक्टिवेट कर रहा है प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कैल्शियम के प्रेजेंस में। अब थ्रोम्बिन जो प्रोथ्रोम्बिन है वो तुम्हारा इनएक्टिव है, कहां पे प्रेजेंट है बच्चों ये? ये तुम्हारे प्लाज्मा में प्रेजेंट है, ये तुम्हारे प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है जी, सब प्लाज्मा में मिलेगा। अब सुनो जी, अब ये थ्रोम्बिन क्या करेगा, ये थ्रोम्बिन क्या करेगा, थ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन, तो ये थ्रोम्बिन क्या करेगा, तुमको दिख रहा है क्या? ये कैल्शियम के प्रेजेंस में, ये कैल्शियम के प्रेजेंस में ना फाइब्रिनोजेन को फिब्रिन में ना कन्वर्ट कर देगा, फाइब्रिनोजेन को ये फिब्रीन में कन्वर्ट कर लेगा। क्लियर है? क्लियर है? फिब्रीन कुछ नहीं बल्कि तुम्हारा ये प्रोटीन का थ्रेड है, ये प्रोटीन थ्रेड है, ठीक है। अब ये सब काम तुम्हारा कहां पे चला हुआ है, जितने भी तुम्हारे ये क्लॉटिंग फैक्टर्स वाले प्रेजेंट है वो तुम्हारे प्लाज्मा में प्रेजेंट है इनएक्टिव फॉर्म के अंदर। बस आपको यही ध्यान रखना है और कुछ भी ध्यान नहीं रखना है, ठीक है। ये क्लियर है बच्चों? ये क्लियर है? तो कैल्शियम बहुत ही मेजर रोल प्ले कर रहा है। अच्छा, ब्लड में तुम्हारा नेचुरल एंटीकोगुलेंट होता है, ब्लड में नेचुरल एंटीकोगुलेंट है, उसका नाम क्या बच्चों? हिपैरिन। हिपैरिन उसका नाम होता है। उसका नाम क्या बच्चों? उसका नाम है हिपैरिन जी। ओके, फनी मैंने आपको दिया हुआ है ना ये चीज, मेरे को मैसेज कर दोगे तो आपको ऐड कर देंगे आप। ओके, चलो जी। अब NCERT में यही सारी चीजें उल्टा लिखी हुई है, आइए पढ़ते क्या तुम्हारी NCERT में लिखी हुई है जी। पढ़ ले एक बार NCERT, let's see your NCERT. तुम्हारी NCERT में सब कुछ उल्टा लिखा हुआ है। देखो आ जाओ, देखो, you know that when you cut your finger, जैसे तुम अपना फिंगर कट करोगे और hurt yourself, your wound does not continue to bleed for a long time. क्या बहुत ज्यादा समय तक के लिए ब्लीडिंग होता है क्या? नहीं सर, कुछ समय के बाद आपका ब्लीडिंग बंद हो जाता है जी। Usually the bleeding stop flowing after some time, कुछ समय के बाद वो तुम्हारा बंद हो जाएगा जी। ओके, ठीक है, हम्म, आ जाओ। अब सुनो बच्चों, do you know why? अच्छा ऐसा क्यों हो रहा है बच्चों? Because of the coagulation of the blood, भाई क्लॉटिंग हो जा रहा है ब्लड का। ब्लड एग्जिबिट अ कोगुलेशन और clotting in response to the injury और ट्रामा। जैसे इंजरी और ट्रामा होगा, ठीक है, तो ये तुम्हारे पास एक्टिवेट हो जाता है जी, ठीक है। आ जाओ जी। अब ये मैकेनिज्म से फायदा क्या है बच्चों? इससे एक्सेसिव जो लॉस है ना ब्लड का वो रुक जाता है जी। This is a mechanism to prevent an excessive loss of the blood. इससे जो आपका एक्सेसिव लॉस है ना, इसे अपन क्या कहते हैं? एक्सेसिव लॉस को अपन अनीमिया कहते हैं, अनीमिया। तो अनीमिया से बच जाते हैं हम लोग। ट्रामा का मतलब भी होता है कि इंजरी, अनीमिया से बचने के लिए फ्रॉम the body. तो जो कोगुलेशन है वो क्या करेगा जी? हैवी लॉस होने नहीं देगा बॉडी में से। ओके, हैवी लॉस होने नहीं देगा बॉडी में से। क्लियर है जी? ओके, ठीक है। पहले डिलीवरी पे तापसे तुम, तुम्हारा ध्यान किधर है यार, तुम सुनते नहीं हो क्या? हमने क्या बताया कि रोगम कब दोगे? पहले डिलीवरी पे दोगे ना। ओके, चलो जी। अब तुम्हारी NCERT पूरा का पूरा बात उल्टा कहती है, आइए थोड़ा आराम से समझते हैं। देखो तुम्हारी NCERT कह रही है, you would have observed a dark reddish brown scum formed at the site of cut or injury over a period of a time. जैसे कि आज कट लगा, कल सुबह सुबह तक अगर तुम देखोगे तो वहां पे ना डार्क ब्राउन कलर का ना कुछ एकदम एकदम लिक्विड की तरह, सेमी जेली की तरह एक चिपका हुआ आपको मिलेगा, देखने को मिलता है क्या? यस, रेडिश ब्राउन स्कम।
ओके, अच्छा एक्चुअली में ये है क्या? It is a clot और coagulum formed mainly of the network of threads. वो जो तुम लोग को रेडिश ब्राउन जो तुमको ये देखने को मिल रहा है ना, वो कुछ है नहीं बल्कि वो नेटवर्क है थ्रेड्स का, ठीक है। और वो तुम्हारा प्रोटीनियस थ्रेड है, ये प्रोटीन का ही थ्रेड है, ये आपका प्रोटीन का ही थ्रेड है जी। ओके डन, यहां तक कोई डाउट है? यहां तक कोई डाउट है? कोई दिक्कत नहीं है जी। अब सुनो जी, इसका नाम है फिब्रिन। फिब्रिन हमारा बन रहा था, देखो फिब्रिन, फिब्रिन तुम्हारी NCERT पूरा उल्टा लिखती है। अब देखो जी, in which a dead and damage formed element of the bloods are trapped. तो वो जो तुम्हारे पास जो थ्रेड है ना, वो थ्रेड कुछ है नहीं बल्कि उसमें तुम्हारे डेड और डैमेज जितने भी तुम्हारे फॉर्म्ड एलिमेंट्स है वो उसमें ट्रैप्ड रहते हैं बच्चों। आगे सुनो जी, अब फिब्रिन बना कैसे? Fibrins are formed by the conversion of inactive fibrinogen in the plasma by the enzyme thrombin. देखो तुम्हारी NCERT कंफ्यूज कर दी। ये फिब्रिन बना कैसे बच्चों? तो फ्रॉम द इनएक्टिव फाइब्रिनोजेन, कह रहा है ना, it is formed by inactive fibrinogen in the plasma by the enzyme thrombin. Getting it? Getting it? तो फाइब्रिनोजेन से तुम्हारा फिब्रिन कैसे बना? तो ये थ्रोम्बिन के प्रेजेंस में, थ्रोम्बिन तुम्हारा एंजाइम है क्या, इसके प्रेजेंस में। अब इंटर्न जो थ्रोम्बिन है वो कैसे बना है, देखो thrombins in turn are formed from the another inactive substance present in the plasma which is called a prothrombin. किसके प्रेजेंस में बना है बच्चों? किसके प्रेजेंस में? थ्रोम्बोकाइनेस के प्रेजेंस में। देखो अब लिखा है ना कि ना enzyme complex thrombokinase is required for the above reaction. कौन सा रिएक्शन है ये, लिखवाऊं मैं? अबव रिएक्शन कौन सा है ये? ये ये वाला रिएक्शन है। क्या कहते हैं? प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करना। सुनो, प्रोथ्रोम्बिन को जब हम थ्रोम्बिन में कन्वर्ट कर रहे हैं उस दौरान मुझे थ्रोम्बोकाइनेस की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। ये सब इनएक्टिव है या एक्टिव है बच्चों? ये तुम्हारा इनएक्टिव है जी। गेटिंग it, समझ में आ गया? अब देखो जी, this complex is formed by the series of linked enzymatic reaction. इसे अपन कैस्केड प्रोसेस कहते हैं। कैस्केड का मतलब होता है चेन रिएक्शन, एक के बाद एक चेन ऑफ रिएक्शन को अपन कहते हैं कैस्केड। चेन ऑफ रिएक्शन को हम लोग कहते हैं बच्चों कैस्केड। डन, ओके चलो जी। Involving a number of factors present in the plasma. अब प्लाज्मा में जितने फैक्टर्स रहेंगे वो किस फॉर्म में रहेंगे बच्चों? वो आपकी इनएक्टिव स्टेट में रहते हैं जी।
अब सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट है यार, बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनो बच्चों। अन इंजरी और ट्रामा स्टिमुलेट द प्लेटलेट, देखो उसने फिर उल्टा बोल दिया, जैसे इंजरी होगा प्लाट या ट्रॉमा होगा तो प्लेटलेट को स्टिमुलेट किया जाता है बच्चों, हम्म, तो रिलीज दिस सर्टन फैक्टर्स। अब ये फैक्टर कौन है मुन्ना? थ्रोम्बोप्लास्टिन। सर्टन फैक्टर जो लिखा हुआ है ना, ये कुछ नहीं बल्कि वो तुम्हारा है thromboplastin. Clear? Thromboplastin which activate the mechanism of coagulation. अगर तुम बड़े गौर से देखोगे तो हमने क्या बोला कि जैसे इंजरी और ट्रामा हुआ तो प्लेटलेट एक्टिवेट होंगे, प्लेटलेट आपके एक्टिवेट करेंगे थ्रोम्बोप्लास्टिन को, थ्रोम्बोप्लास्टिन एक्टिवेट करेगा थ्रोम्बोकाइनेस को, थ्रोम्बोकाइनेस क्या करेगा जी, प्लाज्मा में जो प्रोथ्रोम्बिन है इनएक्टिव फॉर्म में उसको कन्वर्ट कर देगा थ्रोम्बिन के अंदर, थ्रोम्बिन तुम्हारे फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कन्वर्ट कर देंगे बच्चों। फाइन है, सॉर्टेड है सभी को? यस, क्लियर? आइए जी, वही बात ही कह रहा है, उसके लिए NCERT समझना बहुत जरूरी है भाई। अब certain factors released by the tissue at the site of the injury also can initiate a coagulation. अब ये क्या कह रहा है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट कि कुछ फैक्टर्स होते हैं जो कि टिश्यू भी रिलीज करता है, बुला रहा है कि भाई जल्दी आ जा, मैं लॉस हो रहा है मेरे ब्लड का, है ना, तो ये भी तुमको ध्यान रखना। अच्छा, कैल्शियम आयन बहुत ही मेजर रोल प्ले कर रहा है क्या बच्चों ब्लड क्लॉटिंग में? और कैल्शियम कहाँ पे प्रेजेंट है बच्चों? तो ये तुम्हारा प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है क्या? अपन ने पीछे देखा स्मॉल क्वांटिटी में कि ज्यादा क्वांटिटी में? स्मॉल क्वांटिटी में प्रेजेंट होता है। डन बच्चों, आइए खत्म हो गया। अब हम लोग शुरू करें बच्चों लिम्फ। हमारा जो इस चैप्टर का जो पार्ट वन है ना, मतलब अभी क्लास और लंबी चलेगी, लेकिन इसको, इसको दो पार्ट में तुम डिवाइड कर सकते हो, एक ये लिम्फ तक और तुम्हारा ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम हार्ट वाला। ओके ठीक है, हम्म। आइए जी, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है ना? यहां तक कोई दिक्कत नहीं है ना? अब हम बात करेंगे बच्चों लिम्फ के बारे में। लिम्फ, लिम्फ को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों? टिश्यू फ्लूइड कहते हैं क्या? टिश्यू फ्लूइड कहते हैं जी, या इसी को हम लोग मिडल मैन भी कहते हैं, इसी को मिडल मैन भी कहते हैं, बिकॉज ये क्या करता है ना, ये कनेक्शन बनाएगा, कनेक्शन बिटवीन किसके बीच में कनेक्शन होता है? Between the blood capillaries plus tissue. Tissue और ब्लड कैपिलरी के बीच में कनेक्शन को ये आपका एग्जिस्ट कराता है। अब कितने लोगों को सर लिम्फ बिल्कुल भी समझ में नहीं आता है? ईमानदारी से हाथ खड़ा करो सर, हमको लिम्फ बिल्कुल भी समझ में नहीं आता है। अच्छा, एक बात मैंने यहाँ पे लिखाना तुमको भूल गया, एक नोट पॉइंट है ना, सभी लोग लिख लो इसको ना, अपन ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में भी एक बार डिस्कस कर लेंगे। यार ब्लड बैंक में ना ब्लड कोगुलेट क्यों नहीं करते, समझ रहे हो? तो ब्लड बैंक में ना बच्चों, ब्लड बैंक में अगर आप देखोगे तो जो थैली होता है ना उसमें एक लिक्विड प्रेजेंट होता है, उसका नाम है ईडीटीए। ईडीटीए, ये ईडीटीए का फुल फॉर्म है di, sorry ethyl diamine tetra acetic acid. इसको चिलेटिंग एजेंट कहते हैं। चिलेटिंग एजेंट का मतलब क्या होता है जी?
चिलेटिंग एजेंट का मतलब क्या है कि ये होल्ड करके रखता है कैल्शियम को। अगर कैल्शियम को तुम अगर होल्ड नहीं रखोगे ना तो ये क्लॉट कर जाएगा जी। अगर कैल्शियम अगर होल्ड रहेगा तो there will be a no clotting, किसी प्रकार का क्लॉटिंग नहीं होता है जी। ओके, क्लियर है बाबू, क्लियर है सभी को? आइए जी, किसी को डाउट है क्या यहां तक? मैं फिर से आपको रिपीट कर रहा हूं, जैसे इंजरी और ट्रामा हुआ बच्चों, जैसे इंजरी और ट्रामा हुआ तो एक्टिवेशन हुआ प्लेटलेट का, प्लेटलेट ने भैया थ्रोम्बोप्लास्टिन को एक्टिवेट कर दिया, थ्रोम्बोप्लास्टिन ने थ्रोम्बोकाइनेस को एक्टिवेट किया, काइनेस ने क्या किया जी, प्लाज्मा में जो मेरे प्रोथ्रोम्बिन थे उसको थ्रोम्बिन में कन्वर्ट किया, थ्रोम्बिन ने क्या किया जी, प्लाज्मा में तुम्हारे इनएक्टिव फाइब्रिनोजेन थे उसको कन्वर्ट करके फिब्रिन बनाया जी। फिब्रिन कुछ नहीं बल्कि प्रोटीन का थ्रेड होता है बच्चों, ये बात आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। ओके हाँ ठीक है, हाँ देवेश बस हो गया, बात नहीं, आ जाओ। अभी ये पढ़ ले ना लिम्फ और ये टिश्यू फ्लूइड, बहुत सारे बच्चों को नहीं आता है ना, बहुत सारे बच्चों को नहीं आता है, ठीक है, हाँ बात नहीं, बस देवेश हो गया। यार लिम्फ, लिम्फ को आइए समझते हैं, लिम्फ को क्या होता है। देखो बच्चों समझो ये तुम्हारा टिश्यू है, ये आपका टिश्यू है, ये टिश्यू है, और ये आपका ब्लड वेसल्स है। ये कौन है बच्चों, ये तुम्हारे पास है ब्लड कैपिलरीज। ये कौन है तुम्हारे पास, this is your blood capillaries, this is your blood capillaries. अब सुनो क्या होता है, सुनो क्या होता है, आपको ये पता ना कि ना ब्लड से टिश्यू में क्या जाएगा, ऑक्सीजन, और टिश्यू से ब्लड कैपिलरीज में तुम्हारे क्या जाएंगे जी, कार्बन डाइऑक्साइड। मतलब एक्सचेंज हो रहा है क्या, एक्सचेंज हो रहा है जी, एक्सचेंज चल रहा है जी। अब बेटा लिम्फ एक्चुअली में होता क्या है, जब तुम्हारे पास, बड़े ध्यान से सुनिएगा बच्चों, बड़े ध्यान से सुनिएगा इस बात को, हम्म, ओके ओके सुनो, जब तुम्हारा एक्सचेंज हो रहा है ब्लड और टिश्यू, ब्लड कैपिलरी और टिश्यू के बीच में, तो कुछ सब्सटेंस लीक हो जाते हैं। जब तुम्हारा एक्सचेंज हो रहा है ना तो कुछ सब्सटेंस लीक हो जा रहे हैं जी। जो लीक्ड सब्सटेंस होते हैं ना, जो लीक्ड सब्सटेंस होते हैं उसी को अपन लिम्फ कहते हैं। बस इतना ही है लिम्फ, इतना ही है लिम्फ। क्लियर है? ओके क्लियर है। अब ये लिम्फ तुम्हारा क्या है जी, ये कलरलेस है। अब कलरलेस क्यों है मुन्ना, क्योंकि आपका जो आरबीसी है ना, आरबीसी वो आपका ये इन दोनों के बीच में नहीं आ सकता जी। अब क्या होगा जी, ये जो लिम्फ है मुन्ना, ये तुम्हारे लिम्फेटिक सिस्टम में एंटर कर जाते हैं, और लिम्फेटिक सिस्टम द्वारा ये तुम्हारे पास हमारे जो मेजर वेन है, मेजर वेन कौन है बच्चों, सुपीरियर वेना कावा। तो सुपीरियर वेना कावा से होते हुए ये तुम्हारे वापस से हार्ट में चले जाते हैं। तो लिम्फ क्या हुआ जी, सुनो ध्यान से बच्चों, ध्यान से, ध्यान से, ध्यान से, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा बच्चों। तो लिम्फ एक्चुअली में क्या होता है बच्चों, लिम्फ एक्चुअली में होता क्या है कि when there is exchange between the tissue and the blood capillaries, तो कुछ सब्सटेंस आपके लीक हो जा रहे हैं, उस लीक्ड सब्सटेंस को अपन कहते हैं बच्चों क्या, लिम्फ कहते हैं। तो ये तुम्हारा मिडल मैन हो गया क्या, ये तुम्हारा मिडल मैन हो गया जी। ओके ठीक है, हम्म, चलो ठीक है। देवेश तुम मत कुछ बोलो यार, मत बोलो, क्यों बोल रहे हो, मत बोलो। अच्छा ठीक है, with Ahil I love you sir, I love you too, ठीक है, बस अब कोई डिस्टर्ब मत करो यार प्लीज, डिस्ट्रैक्शन बहुत क्रिएट हो रहा है यार। अब वही है ना कि क्लास में अपना फिर मतलब दूसरे लोग आके प्रॉब्लम क्रिएट करे, तुम कुछ मत बोलो। अच्छा ठीक, तो लिम्फ क्लियर हो गया। मिडल मैन कहते हैं बिकॉज कनेक्शन एग्जिबिट करवाएगा किसके बीच में, ब्लड कैपिलरी और टिश्यू के बीच में। ओके चलो यार, अब आज द ब्लड पासेस, अब देखो तुम्हारी NCERT भी वही करिए, as the blood passes through a capillaries in the tissue some water, देखो क्या क्या चीज आपका लीक हो रहा है, कुछ वाटर आपका लीक हो रहा है क्या, सम वाटर लीक हो रहा है। ओके ठीक है, अब सुनो जी, कुछ वाटर आपका लीक हो रहा है along with many small water soluble substances, बहुत सारे आपके वाटर सॉल्युबल सब्सटेंसेस भी आपके लीक होते हैं बच्चों, ठीक है। Move out into the space between the cell of the tissues leaving the larger proteins. देखो अब ये लार्जर प्रोटीन्स पास नहीं होंगे, okay, and most of the formed element in the blood vessels, तो ये जो फॉर्म्ड एलिमेंट है वो तुम्हारे पास ब्लड वेसल्स में ही रहेगा, लेकिन जो कुछ वाटर हो गए, वाटर सॉल्युबल जितने भी सब्सटेंस हो गए वो लोग आपके लीक हो जाते हैं और कहां पे चले गए जी, टिश्यू और ब्लड कैपिलरी के बीच में। इसी के लिए इसको अपन इंटरस्टिशियल फ्लूइड भी कहते हैं या इसे टिश्यू फ्लूइड भी कहते हैं। समझ में आया क्या ये चीजें समझ में आया? क्या लार्ज प्रोटीन या फॉर्म्ड एलिमेंट तुम्हारे लीक होंगे? नहीं होंगे, वो लीक नहीं होते, ठीक है। अब देखो जी, this fluid released out is called the interstitial fluid. Interstitial का मतलब क्या है जी, बीच वाला, और एक tissue fluid. It is the same mineral distribution as of the plasma, because क्या हो रहा है, प्लाज्मा के ही कंटेंट इसमें भी आ रहे हैं ना, तो प्लाज्मा में जो जो मिनरल्स मिल रहे थे वही मिनरल्स आपको यहां पर भी मिलेंगे जी। डन, क्या क्लियर है बच्चों, क्या है क्लियर है? अब सुनो जी, exchange of nutrient gases between the blood and the cells always occur through this fluid. आहा क्या बात है, देखो जब ये एक्सचेंज होगा ब्लड और टिश्यूज के बीच में तो सब्सटेंस लीक होंगे, तो इसी के द्वारा तुम्हारा वो ट्रांसपोर्टेशन होगा क्या, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का, वही बात कह रहा है जी। अब an elaborate network of vessels called lymphatic system collect this fluid and drains it back to the major vein. Major vein कौन है बच्चों? Superior vena cava.
Vena cava. Clear है क्या? ओके, आगे समझिए। The fluid present in the lymphatic system is called the lymph. जो भी फ्लूइड तुमको लिम्फेटिक सिस्टम में मिलेगा उसे अपन लिम्फ कहते हैं बच्चों। और लिम्फ तुम्हारा कलरलेस फ्लूइड होता है which contain the specialised lymphocyte. तो लिम्फोसाइट तुम्हारे कैसे होंगे जी मुन्ना? लिम्फोसाइट तुम्हारे पास कलरलेस है, सॉरी लिम्फ तुम्हारे पास कलरलेस फ्लूइड है क्या? अब ये लिम्फोसाइट तुम्हारा किसमें हेल्प करेगा? ये आपको इम्यून रिस्पॉन्स में हेल्प करेगा क्या? Okay, which are responsible for the immune response of the body. Lymph is also an important carrier of nutrient. क्या वो न्यूट्रिएंट्स को लेकर जाता है बच्चों? आपके हार्मोन्स को भी लेकर जाता है lymph. Fats are even absorb through the lymph in the lacteals. Lacteals में तुम्हारे फैट्स आपके एब्जॉर्ब होते हैं क्या लिम्फ में? ओके, आइए उसको अपन कहते हैं काइलोमाइक्रोन्स। तुम्हारी NCERT ने इस चैप्टर को डिलीट कर दिया है। Which is present in the intestinal villi. ये कहां पे प्रेजेंट है बच्चों? ये तुम्हारे जो लिम्फेटिक सिस्टम है वो तुम्हारे को विलाई में मिलेगा जी। ओके ठीक है, ओके ठीक है, आ जाओ ठीक। यहां तक किसको डाउट है बच्चों? तो मैं एक बार मोटा मोटी रिवाइज करवा देता हूं। लिम्फ को अपन टिश्यू फ्लूइड कहते हैं। लिम्फ एक्चुअली में क्या होता है? It is a leaked substance between the blood and the blood capillaries and the tissue. Okay, इसमें तुम्हारे वाटर और वाटर सॉल्युबल कंपोनेंट होंगे, ब्लड और तुम्हारे पास बड़े बड़े पार्टिकल्स नहीं होते हैं बच्चों। ओके, वो तुम्हारे पास लीक नहीं हो सकते हैं, ठीक है। ये क्या करेंगे जी, लिम्फ जो है वो तुम्हारे गैसेस ट्रांसपोर्ट करवाते हैं और जितना भी लिम्फ है वो तुम्हारे लिम्फेटिक सिस्टम में ड्रेन होगा और उससे होते हुए तुम्हारा सुपीरियर वेना कावा में चले जाता है जी। क्लियर है जी? चलो जी, चलो आ जाओ जी। खत्म हो गया तुम्हारा ये वाला पार्ट वन। शुरू करें बच्चों सर्कुलेटरी पाथवे। हम लोग सर्कुलेटरी पाथवे शुरू करें क्या? Let's start with the circulatory pathway. Okay, हाँ चलो, किसी को डाउट तो नहीं है ना यहाँ तक? पक्का ईमानदारी से बताओ, कोई दिक्कत नहीं है ना? चलो चलो, अब अब हम बात करेंगे सर्कुलेटरी पाथवे के बारे में। आ, बहुत इजी टॉपिक है, खत्म कर लेंगे जल्दी जी। बस देवेश मत बोलो यार, क्यों कुछ बोल रहे हो यार, मत बोलो, किसी के बारे में कुछ नहीं बोलना है। ओके चलो, तो एक बार मैं तुमको देसी भाषा में बता दूं सर्कुलेटरी पाथवे, देसी भाषा में बता दूं, देसी भाषा में आपको मैं बता देता हूं। देखो हमारे पास दो प्रकार के सर्कुलेटरी पाथवे होते हैं। We have a two type of circulatory pathway. एक होता है आपका ओपन सर्कुलेटरी पाथवे और एक होता है आपका क्लोज सर्कुलेटरी पाथवे। अब इसमें अंतर क्या है बड़े गौर से देखना जी। ओपन और क्लोज में अंतर क्या है बच्चों? पहले अपन ओपन को देख लेते हैं, पहले ओपन को देख लेते हैं। समझो ये तुम्हारा हार्ट है, ये तुम्हारा हार्ट है, ठीक है, और ये तुम्हारा टिश्यू है।
ये तुम्हारा टिश्यू, ठीक है। तो यहाँ से जो कैपिलरीज निकले हैं वो सीधा टिश्यू के डायरेक्ट कांटेक्ट में होती है। मतलब क्या, यहाँ पे there is a no capillary bed. ये तुम्हारा ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है, इसमें कैपिलरी बेड जो है ना वो एब्सेंट है। क्लियर है? अच्छा, ब्लड तुम्हारा यहाँ पे टिश्यू के डायरेक्ट कांटेक्ट में आ रहा है क्या? Blood is in direct contact with tissue. बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट अभी कॉन्सेप्चुअल चीज शुरू हो चुका है, बड़े गौर से सुनना है जी अभी आपको। ओके यस। अच्छा बच्चों यहाँ पे ना ब्लड प्रेशर को अपन रेगुलेट नहीं कर सकते, can not be regulated, तुम रेगुलेट नहीं कर पाओगे। ये तुमको आर्थ्रोपोड्स में देखने को मिलता है और मॉल्यूस्क में देखने को मिलता है जी। ओपन एक्सेप्शन है इसका ऑक्टोपस, ऑक्टोपस में आपको क्लोज्ड मिलता है जी। क्लियर है? आ जाओ। अब ये क्लोज्ड में क्या होता है बच्चों, देखो अब क्लोज्ड में क्या होता है, क्लोज्ड में क्या होता है, देखो अगर तुम देखो तो ये तुम्हारा हार्ट है, ठीक है, और ये तुम्हारे पास टिश्यू है, this is your tissue. यहां पे क्या होता है ना, ये ब्लड कैपिलरी डायरेक्ट कांटेक्ट में कभी नहीं होते हैं इसके, यहां पे कभी भी इसका डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं होते हैं। यहां पे एक प्रकार का, एक प्रकार का ऐसे कैपिलरी बेड प्रेजेंट होता है, एक प्रकार का ना कैपिलरी बेड प्रेजेंट होता है, ऐसे इस प्रकार का कैपिलरी बेड प्रेजेंट होता है, ठीक है। इस पार्ट को अपन कहते हैं कैपिलरी बेड, दिख रहा है ना आपको कैपिलरी बेड। अब ये कैपिलरी बेड का फायदा क्या है बच्चों, ये फायदा क्या है, तो यहां पे जो आपका एक्सचेंज हो रहा है वो डिफ्यूजन के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है जी? यहाँ पे डिफ्यूजन के द्वारा होता है जी, ध्यान रखना। यहाँ पे बीपी को तुम रेगुलेट कर पाओगे। यही सारी बात है जो है ना वो तुम्हारी NCERT लिखती है बच्चों, ठीक है। देखो तुम्हारी NCERT क्या कह रही है, तुम्हारी NCERT यहाँ पे क्या कह रही है, ध्यान से सुनिएगा, बड़ा मजा आने वाला है। यही तुम्हारा रियल चैप्टर की शुरुआत है यहीं से। The circulatory pathway are of two types, एक होता है ओपन और एक होता है आपका क्लोज्ड होता है जी, ठीक है। अब open circulatory system is present in the arthropods and mollusca का एक्सेप्शन लिख लो बच्चों, एक्सेप्शन कौन है यहाँ पे?
यहां पे आपका एक्सेप्शन जो होगा वो होगा ऑक्टोपस, जो कि आपका क्लोज्ड होता है। ओके, क्लोज्ड होता है, ठीक है, क्लोज्ड होता है, फाइन। अच्छा, ओपन में तुम्हारे पास कैपिलरी बेड मिल रहा है क्या? ओपन में आपको कैपिलरी बेड जो है, कैपिलरी बेड जो है बच्चों वो आपका एब्सेंट है। तो बीपी को आप रेगुलेट कर पाओगे? बीपी को आप रेगुलेट नहीं कर सकते हो, कैन नॉट रेगुलेट, ठीक है। आइए, ठीक है, अब यहां पे क्या बोला गया, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम में it is present in the arthropods and the mollusca in which blood pumped by the heart passes through a large vessels. अगर तुम बड़े गौर से देखोगे तो यहाँ पे ब्लड पंप हुआ, अरे चल भाई, ब्लड पंप हुआ लार्ज वेसल्स सीधा वो तुम्हारे पास टिश्यू में आ गया। क्या बॉडी कैविटी का मतलब सीधा तुम्हारे टिश्यू में आपके ड्रेन हो चुका है जी, ठीक है। आइए जी, into the open space और द बॉडी कैविटीज कॉल्ड साइनसेस। मतलब क्या, ये तुम्हारा सीधा टिश्यू में आके ड्रेन हो रहा है क्या? जो ब्लड है वो सीधा आके टिश्यू में आके ड्रेन हो रहा है आपका, ठीक है। आइए जी, अब एनालिड्स एंड कोडेट्स, जितने भी तुम्हारे एनालिड्स और कोडेट्स, उनमें क्या देखने को मिलता है मुन्ना? Close circulatory system. क्लोज का फायदा क्या है बच्चों? क्लोज का फायदा क्या है जी? इसमें तुम्हारे कैपिलरी बेड प्रेजेंट होते हैं क्या? इसमें तुम्हारे कैपिलरी बेड प्रेजेंट होंगे और बीपी को तुम रेगुलेट कर पाओगे। देखो लिखा हुआ है ना यहाँ पे क्या, कि close circulatory system in which the blood pumped by the heart is always circulated through a closed network of the blood vessels, है ना। तो ये क्लोज नेटवर्क से हरदम सर्कुलेट करवाया जाता है। इसी क्लोज नेटवर्क को अपन कैपिलरी बेड कहते हैं, इसी को कैपिलरी बेड कहा जाता है, ठीक है। आइए अब this pattern considered to be the more advantageous as the flow of blood can be more precisely regulated. अब इसका मतलब क्या है जी मुन्ना, flow of blood can be regulated, इसका मतलब है कि BP can be regulated, BP can be regulated. क्या यहां तक कोई डाउट है बच्चों? क्या यहां तक कोई भी डाउट है? जल्दी बताओ, यहां तक किसी को एक पैसे का भी डाउट बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए जी। तो वही बात तुम्हारे पास ये पूरे लाइन में लिखा गया है, ओके, कि हमारे पास दो प्रकार की सर्कुलेटरी पाथवे, ओपन और क्लोज। ओपन में क्या होगा बच्चों? अरे यार शिट बच्चों, एक मिनट यार, मेरा लैपटॉप बंद हो गया, अब तुमको आवाज नहीं आएगा। आवाज आ रही है क्या? अब मेरा माइक जो है ना वो कहीं और पे कनेक्टेड है यार, शिट। एक सेकंड देना, जस्ट गिव मी अ सेकंड बच्चों। मेरा ना मतलब माइक सिर्फ ये चलेगा, माइक चलेगा, कैमरा दूसरे लैपटॉप से कनेक्टेड है ना, वो फॉर स्मूथ स्ट्रीमिंग। एक सेकंड बच्चों, ना फाइन यार, अभी आवाज आ रही है? आवाज आ रही है ना? फाइन, रुको यार इसको मैं ठीक कर लूँ पहले। चलो हाँ, मतलब मैंने ना दो, मैंने कैमरा अलग यूज किया, माइक अलग यूज किया कि लैग ना हो, है ना, जिससे कि तुमको सिस्टम तुम्हारा सही चले। ओके, सिस्टम पार देंगे आप वैसे। ओके, मजा आ गया। आगे बढ़े बच्चों, let's start with this paragraph. अब हम लोग चैम्बर ऑफ हार्ट्स पढ़ने वाले बच्चों, अलग अलग चैम्बर ऑफ हार्ट्स पढ़ेंगे। ओके, देख ले क्या। ओके, लेट्स सी। ओके, इसको भी एक बार देसी भाषा में ना, ओके, पढ़ लेते हैं। क्या कह रहा है तुम्हारा NCERT. देखो तुमको ना NCERT को ना देसी भाषा में पढ़ने से एक फायदा क्या है पता है क्या, कि तुमको जल्दी जल्दी समझ में आ जाएगा फटाफट, अपना चैप्टर भी जल्दी खत्म हो जाएगा। ठीक है जी। Chamber of heart, chamber of heart हमारे पास है ना, अलग अलग चेंबर ऑफ हार्ट्स मिलते हैं क्या जी? देखो टू चेंबर हार्ट में मिलता है। अब टू चेंबर्ड हार्ट आपको किधर मिलेगा जी? ये आपको फिश में मिलेगा। थ्री चेंबर हार्ट ये किसमें मिलेगा आपको? एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स में मिलेगा, ठीक है, प्लस रेप्टाइल्स। और फोर चेंबर हार्ट ये आपको मैमल्स में और एव्स में मिलता है क्या जी? Aves and mammals. अब ध्यान से ना मेरी बात को भी सुनना है जी मुन्ना। सबसे पहले हम बात करेंगे टू चेंबर्ड हार्ट के बारे में। टू चेंबर हार्ट, यहां पे जो Circulation होता है ना उसको अपन कहते हैं बच्चों सिंगल Circulation. इसका एग्जांपल कौन है? फिश। तो फिश में ना अपने को सिंगल Circulation देखने को मिलता है। अब what do you mean by single circulation, पूरे ये जो पूरा पैराग्राफ है ना यही बात किया गया है, उसको एकदम देसी भाषा में समझ लो। देखो इसमें क्या होगा ना, देखो दो चीज आपके पास आएंगी। सबसे पहले आपका आएगा गिल्स और दूसरा तुम्हारा हार्ट, ये दो चीज आएगी जी, ठीक है। अब गिल्स तुम्हारा ऑक्सीजन और आपका एक्सचेंज चलता है क्या यहाँ पे, हम्म, ठीक है। गिल्स हरदम बॉडी टिश्यू को क्या देगा बच्चों? गिल्स हरदम बॉडी टिश्यू को क्या देगा? Oxygenated blood, okay, oxygen provide करवाएगा जी, ठीक है। और बॉडी टिश्यू आपकी मेटाबॉलिज्म करेगी, आपकी मेटाबॉलिज्म करेगी। अब मेटाबॉलिज्म करने के बाद डी कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा क्या? तो heart will always receive what? Heart को हरदम क्या मिलेगा? Deoxygenated blood. Heart will always receive, paper में आता है ऑलवेज रिसीव डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। फिर हार्ट में क्या होगा जी मुन्ना? प्यूरिफिकेशन होगा और वो गिल्स में जाएगा जी।
क्लियर है? यहां तक किसी को डाउट है? यहां तक किसी को डाउट है क्या? Sorry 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 sorry, heart से तुम्हारे पास गिल्स में गया, सॉरी हार्ट से तुम प्यूरिफिकेशन नहीं होगा, हार्ट से तुम्हारे गिल्स में जाएगा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, और गिल्स से तुम्हारे पास एक्सचेंज हो जाएगा जी, गिल्स से आपका एक्सचेंज हो जाएगा जी। ओके ठीक है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो। ओके चलो आप सुनो, तो यहाँ पे कैसे Circulation हो रहा है देखो, गिल्स से बॉडी टिश्यू को क्या मिला, गिल्स से बॉडी टिश्यू को क्या मिला, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, और बॉडी टिश्यू से हार्ट को क्या मिला, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। इसी को सिंगल Circulation कहते हैं बच्चों, इसी को सिंगल Circulation कहते हैं और कुछ नहीं, इसी को सिंगल Circulation कहते हैं, दैट्स इट। ठीक है, आइए जी, अब थ्री चैम्बर्ड हार्ट किसमें देखने को मिलता है? थ्री चैम्बर हार्ट किसमें देखने को मिलता है, जल्दी से बताओ किसमें मिलेगा थ्री चैम्बर्ड? आपको एम्फीबियंस एंड रेप्टाइल्स में मिलेगा क्या? यस, आइए अब इस, इसमें तुम्हारा इनकम्प्लीट डबल Circulation होता है, इनकम्प्लीट डबल Circulation। ठीक है, कैसे देखो यहां पे क्या होता है मुन्ना, तीन चेम्बर्ड में ना दो तुम्हारा एट्रिया रहेगा और एक तुम्हारा वेंट्रिकल रहता है। ठीक है, अब अगर तुम बड़े गौर से अगर देखोगे, मैं हार्ट को बना देता हूं, ठीक है, ये कुछ इस प्रकार से ना हार्ट दिखता है। ठीक है, ये क्या बच्चों, ये तुम्हारा राइट एट्रिया, लेफ्ट एट्रिया और ये तुम्हारे पास लार्ज वेंट्रिकल है। ओके ठीक है, सिस्टम तो अबे यार भाई यार तुमको यार क्या बोलूं यार मैं, पापा तुमको यही सिखाया कि चलो ठीक है तुम्हारा जो भी तुमको सैलरी मिलता है, जो भी तुम हो यार बैकएंड में, तुम लड़का हो लड़की हो नर हो मादा हो आधा हो, जो मेरे को मैटर नहीं करता है, तुम्हारे माँ बाप ने तुमको यही सिखाया है क्या यार? ओके ठीक है, नहीं नहीं मैं let it be very much clear, जो भी है तुम्हारा, अगर तुम अगर ऑफिशियली अगर वहाँ के बंदे लोग हो ना या कोई भी हो, ठीक है यार, तुम्हारे माँ बाप ने तुमको यही सिखाया है क्या? है? देखो तुम यहाँ पे तो कर ले रहे हो बेटा, ऊपर वाला सब देख रहा है। जिंदगी में इतने सोटे मिलेंगे ना कि गिनते गिनते थक जाओगे यार, क्योंकि ना तुम एक टीचर के क्लास में डिस्टर्ब कर रहे हो। और तुमको याद होगा कि पहले के जन्म में ऋषि मुनि लोग जो है ना, ओके ठीक है, ऋषि मुनि लोग जब एक बार श्राप देते थे ना, राजा लोग भी है ना, राजा से फकीर बन जाते थे। मैं कुछ उल्टा बोलना नहीं चाहता हूँ यार, वो बहुत जल्दी लगता है क्योंकि ना मैं बहुत डेडिकेशन से पढ़ाता हूँ, मैं फटफटाता नहीं हूँ यहाँ पे।
ठीक है, कुछ बोल दूंगा ना उल्टा यार, लग जाएगा जिंदगी में। और हम लोग है ना सही कर्म कर रहे हैं, बुरी कर्म नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे बैठ के ना बच्चों को लूट नहीं रहे हैं बैठ, बैठ के। ओके ठीक है, मैं कुछ बोल नहीं रहा हूँ, उल्टा बोलना शुरू कर दिया ना जिंदगी। कह रहा हूँ बड़े बड़े से ना नीचे को उतरते हुए देखा है हम लोगों ने, ठीक है। चलो, तो थ्री चैम्बर्ड हार्ट तुम्हारा एम्फीबियंस और ओके ठीक है, ओके ठीक है, चलो जी, हाँ बस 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 चलो बा, बा, हाँ बस हो गया, बातें नहीं बातें नहीं, आप चलो आगे बढ़ो। किधर थे हम लोग? तो थ्री चैम्बर्ड हार्ट तुम्हारे पास इनकम्प्लीट डबल Circulation, दो एट्रिया और एक वेंट्रिकल होता है, एम्फीबियंस और रेप्टाइल में देखने को मिलता है। सुनो अब इसमें क्या होता है बच्चों, इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है जी, राइट एट्रिया जो होता है, राइट एट्रिया वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रिफर कर, मिलता है क्या, कहां से मिलेगा? बॉडी से मिलेगा, बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मिलता है जी। और लेफ्ट एट्रिया के पास क्या होता है जी, ओके लेफ्ट एट्रिया के पास क्या होता है जी, लेफ्ट एट्रिया है ना आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेता है, कहां से? गिल्स से, ठीक है। अब ये राइट एट्रिया और लेफ्ट एट्रिया दोनों जो ब्लड है मुन्ना, ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड, वेंट्रिकल्स में मिक्सिंग होती है क्या ब्लड की? ब्लड यहां पे आपका मिक्स हो जाता है जी, ठीक है। अब रेप्टाइल्स में तुम्हारा एक एक्सेप्शन है बच्चों, एक्सेप्शन कौन है बताओ, एक्सेप्शन कौन है आपका? वो है क्रोकोडाइल, जो कि फोर चेम्बर्ड है, क्लियर, जो कि तुम्हारा फोर चेम्बर्ड होता है जी। यहां तक कोई डाउट है क्या? यहां तक कोई डाउट है? बिल्कुल भी नहीं। तो वेंट्रिकल्स में आपको मिक्सिंग देखने को मिलता है, इसी को अपन इनकम्प्लीट डबल Circulation भी कहते हैं बच्चों। आइए अब, अब हम बात करेंगे बच्चों फोर चेम्बर्ड हार्ट के बारे में। फोर चेम्बर्ड हार्ट ये किसमें देखने को मिलता है बाबू? ये आपको मैमल्स एंड एव्स में देखने को मिलता है क्या? एक सेकंड रुक जाओ, ये आपको मैमल्स और एव्स में देखने को मिल रहा है, मैमल्स और एव्स में देखने को मिलता है, ठीक है। अब सुनो इसमें ध्यान से, इसमें तुम्हारा कंप्लीट डबल Circulation होगा क्या? इसमें कंप्लीट डबल Circulation आपको देखने को मिलता है बच्चों। कैसे देखने को मिलेगा, बड़े गौर से देखना यहाँ पे। ये तुम्हारा हार्ट है, ये कुछ इस प्रकार से आपका हार्ट है क्या बच्चों? इस प्रकार से आपका हार्ट है जी, ठीक है। अब सुनो, ये तुम्हारे पास क्या है जी? ये राइट एट्रिया है, लेफ्ट एट्रिया है, राइट वेंट्रिकल है और नीचे तुम्हारा है लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है बच्चों। अब यहां पे क्या होगा जी, बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएंगे क्या? आएंगे, और वो राइट वेंट्रिकल में जाएंगे, और राइट वेंट्रिकल से यहां से निकलता है पल्मोनरी आर्टरी। क्या निकलता है यहां से? Pulmonary artery. मैं पीए करके मैं आगे समझाऊंगा इसको। पल्मोनरी आर्टरी द्वारा ये तुम्हारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स में चले जाएगा, ठीक है। लेफ्ट एट्रिया में ये है तुम्हारे पल्मोनरी वेन्स। कौन है बच्चों? ये तुम्हारे पल्मोनरी वेन्स, जो कि लंग्स से क्या लेकर आ रहे हैं? लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आ रहे हैं, ठीक है। और अब ये तुम्हारा लेफ्ट वेंट्रिकल में उतरेगा और यहां पर लेफ्ट वेंट्रिकल से पूरे बॉडी में जाएगा एओर्टा के द्वारा। क्लियर है बच्चों? क्लियर है बातें? अब अगर तुम बड़े गौर से देखोगे ना तो यहां पे ना बच्चों मैंने एट्रिया बहुत छोटा बनाया है। सो एट्रिया आपका स्मॉलर ही होता है और जो वेंट्रिकल्स होते हैं ना वो आपके बड़े होते हैं, वो लार्ज होते हैं। क्लियर है? ओके डन। एक बार NCERT रीडिंग मार ले फटाफट, फटाफट NCERT की रीडिंग कर लेते हैं। ओके, एक बार NCERT की रीडिंग, हाँ मैं क्वेश्चंस करा दूंगा, रुक जाओ पहले, रुक जाओ पहले कॉन्सेप्ट कर लेते हैं जी। अभी थिकनिंग के बारे में अपन ने बात नहीं किया, थिकनेस के बारे में भी हम बात करेंगे जी, ठीक है। अब, अब तुम्हारा रियल चैप्टर शुरू हो रहा है बच्चों, सुनो। All the vertebrates, all vertebrates possess a muscular chambered heart. सारे के सारे तुम्हारे मस्कुलर चेम्बर्ड हार्ट पोजेस करते हैं क्या? जी। अब जो हार्ट है तुम्हारा वो कैसा डिराइव्ड है? ये मीजोडर्मली डिराइव्ड है क्या? अच्छा, ये डॉर्सली प्रेजेंट है या वेंट्रली प्रेजेंट है यार? ओके, ये तुम्हारा वेंट्रली प्रेजेंट होता है बच्चों। ओके ठीक है। अच्छा अच्छा, जितने भी वर्टिब्रेट्स है उनमें डॉर्सली तुमको क्या मिलेगा जी? डॉर्सली नोटोकॉर्ड मिलता है, नोटोकॉर्ड मिलता है, बताया ना आपको। आइए जी। अब fish have a two chambered heart with an atrium and a ventricle, ठीक है। और फिश में क्या देखने को मिलेगा आपको? सिंगल Circulation देखने को मिलता है जी। वहीं पे amphibians and the reptiles except a crocodile, crocodile have the four chambered heart. तो रेप्टाइल्स और, uh, एम्फीबियंस में तुम्हारे तीन चेम्बर्ड हार्ट होगा except crocodile with the two atria and one large ventricle. Whereas crocodile, mammals and bird possess a four chambered heart with two atria जो कि तुम्हारे स्मॉलर होंगे और तुम्हारे दो वेंट्रिकल्स जो कि लार्जर होंगे। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत बिल्कुल भी नहीं। अब देखो in the fish the heart pumps out deoxygenated blood. देखो अब मैं तुमको पूरा रिवाइज कराऊंगा। मैंने क्या यहाँ पे बोला बच्चों कि फिश में क्या हो रहा है, हार्ट हरदम क्या पंप कर रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड गिल्स के पास कर रहा है पंप। देखो वही बात तुम्हारी NCERT भी यहाँ पे लिख रही है क्या कि in the fish heart will pump out deoxygenated blood which is oxygenated by the gills. Gills क्या करेगी, उसको ऑक्सीजनेटेड कर देगी and the supply to the body part from where a deoxygenated blood is return to the heart. मतलब क्या, heart will always receive the deoxygenated blood. Heart को हरदम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही मिलता है जी। ऐसे Circulation को अपन कहते हैं सिंगल Circulation जी। याद रहेगा, याद रहेगा। मैं फिर से तुमको बता देता हूं। देखो यहाँ पे समझो ये तुम्हारा गिल्स है और ये हार्ट है। हार्ट क्या करेगा जी मुन्ना, गिल्स को डीऑक्सीजनेटेड ब्लड देगा और गिल्स उसको ऑक्सीजन में कन्वर्ट करके बॉडी में दे देगी। अरे यार ये पता नहीं क्या हो रहा है यार इसको, एक सेकंड बच्चों। और बॉडी क्या करेगा, बॉडी ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिला, बॉडी फिर से उसको यूज करेगा और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है ना वो हार्ट को दे देगा जी, ठीक है। ऐसे Circulation को अपन सिंगल Circulation कहते हैं बच्चों, ठीक है, सिंगल Circulation. अब in the amphibians and the reptiles the left atrium, ध्यान रखो इसमें तुम्हारे पास दो एट्रियम और एक वेंट्रिकल है क्या। सो लेफ्ट एट्रियम क्या रिसीव करेगा जी, डीऑक्सीजन, सॉरी उल्टा क्या, सॉरी नहीं सही सही सही, लेफ्ट एट्रियम जो है वो आपका हरदम ऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव कर रहा है, ठीक है। और आ, मतलब कहां से रिसीव करेगा जी, फ्रॉम द बॉडी और गिल्स, तो from the blood from the gills, lungs और स्किन। और राइट एट्रियम नहीं, मैंने मैं उल्टा बोल रहा हूँ यार यहाँ पे, मैंने पढ़ाया तुमको सही है। लेफ्ट एट्रियम क्या करेगा बच्चों, ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेगा हरदम गिल्स से, या तो लंग्स से, या तुम्हारा स्किन से। इनको ना राइट एट्रियम पहले लिखना चाहिए था, कंफ्यूजन क्रिएट करवा दिया देखो। और राइट एट्रियम क्या करेगा बच्चों, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेगा from the other body parts, ठीक है। However they get mixed up in the single ventricles which pumps out as a mixed blood. इसी को अपन इनकम्प्लीट डबल Circulation कहते हैं बच्चों। अब बर्ड और मैमल्स में क्या होता है, in the birds and mammals oxygenated and deoxygenated blood received by the left and right atria respectively. ध्यान देना, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन रिसीव कर रहा है, लेफ्ट एट्रिया, किसके मदद से, पल्मोनरी वेन की मदद से। ओके ठीक है, ओके हाँ चलो जी आ जाओ जी। हाँ नीरव सोनी, अरे नहीं भाई शांत रहो, is mock test free Shruti, देखो देखो तुम फ्री वाले लोग आ गए, फ्री फ्री वाले लोग यहाँ पे नहीं, आ जाओ जी। अब जो डीऑक्सीजनेटेड है ना वो तुम्हारे पास राइट एट्रिया, डन। आइए जी, अब ये तुम्हारे रिस्पेक्टिव वेंट्रिकल्स में नीचे उतर जाएंगे सेम साइड के, जैसे यहाँ पे सेम साइड के वेंट्रिकल्स में उतरा। अब देखो ventricles will pump it out without any mixing up. अब यहाँ पे क्या ब्लड की मिक्सिंग चल रही है क्या? क्या फोर चैम्बर्ड हार्ट में ब्लड की मिक्सिंग नहीं चलती है? ओके, दो सेपरेट सर्कुलेटरी पाथवे यहाँ पे होते हैं। तुमको पता है वो दो सेपरेट सर्कुलेटरी पाथवे कौन से बच्चों? Do you know? Do you know? एक सेकंड यार, थोड़ा सा ना मैं कैमरे को पीछे कर दूं। यहाँ पे दो तुम्हारे सेपरेट सर्कुलेटरी पाथवे होते हैं जी। पहले का नाम है पल्मोनरी Circulation और दूसरे का नाम है सिस्टेमिक Circulation। पल्मोनरी Circulation और दूसरे का नाम है सिस्टेमिक Circulation। क्लियर है? पल्मोनरी और सिस्टेमिक Circulation आपके दो होते हैं जी, ठीक है। It is present in the organism, hence this animals have a double circulation. अब इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। Let's study the human circulatory system. आइए पढ़ेगा अब ह्यूमन हार्ट के बारे में। अब ह्यूमन हार्ट के बारे में पढ़े क्या बच्चों? ह्यूमन हार्ट के बारे में थोड़ा सा पढ़ते, एकदम मस्त मजा आ जाएगा जी। ओके, बहुत मजा आ जाएगा, ठीक है। चलो जी, हाँ, कौन सा बहुत तगड़ा याद रहता है? अरे मैं पार्ट वाइज ले लूंगा ना, हाँ याद रख, सब याद करवा दूंगा, टेंशन मत लो जी, ठीक है। चलो अब सीधा पहले मैं हार्ट तुमको रिवाइज करवा दूं बच्चों, हार्ट मैं रिवाइज करवा देता हूँ। चलो लेट्स रिवाइज दी हार्ट। अब अगर हम बात करेंगे बच्चों ह्यूमन हार्ट के बारे में, तो ह्यूमन हार्ट को हम लोग कुछ अलग तरीके से समझते हैं। ह्यूमन हार्ट के लिए अपन डब्बा बनाते हैं। क्या बनाते हैं? डब्बा। डब्बा से अपने को जल्दी समझ में आएगा। ओके, डब्बा बना दिया। अगर तुम मतलब, अगर तुम देखो तो जानबूझ का ना मैंने एट्रिया बहुत छोटा बनाया, जानबूझ का ना एट्रिया मैंने बहुत छोटा बनाया, ठीक है। इसके पीछे भी कारण है, थोड़ा सा और नीचे कर लेता हूँ। ये तुम्हारा एट्रिया हो गया। चलो आ जाओ। अब ऊपर तुम्हारे को सबसे पहले क्या मिलेंगे बताओ? ऊपर ये क्या मिल रहा है? ये तुम्हारा एट्रिया है बच्चों, एट्रिया। ये एट्रिया आपका स्मॉलर होता है क्या? आ जाओ। और ये नीचे क्या मिल रहा है? वेंट्रिकल्स। वेंट्रिकल तुम्हारे लार्जर हैं, ये तुम्हारे बड़े हैं, बड़े हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, ये तुम्हारा राइट एट्रिया है बच्चों और ये है तुम्हारे पास लेफ्ट एट्रिया, ठीक है। ये है तुम्हारा राइट वेंट्रिकल है और ये है तुम्हारा लेफ्ट वेंट्रिकल। कोई दिक्कत यहां तक? यहां तक कोई भी दिक्कत नहीं है जी। अब सुनो, हमने क्या बोला है कि राइट एट्रिया जो है ना वो तुम्हारा क्या लेकर आएगा? राइट एट्रिया तुम्हारा क्या लेकर आएगा? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब हमारे बॉडी के दो पार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आते हैं, एक तो ऊपर से आ सकता है और एक तुम्हारा नीचे से आता है। तो डायफ्राम के ऊपर से जो तुम्हारे पास लेकर आता है उसको अपन कहते हैं सुपीरियर वेना कावा। क्या कहते हैं बच्चों इसको अपन? सुपीरियर वेना कावा कहेंगे।
ठीक है। इसके पास किसी प्रकार का वाल्व नहीं है, there is a no valve, और ये डायफ्राम के ऊपर से लेकर आएगा जी, ठीक है। आइए जी, अब जो नीचे से ब्लड लेकर आएगा डायफ्राम के नीचे से, उसको अपन कहते हैं इंफीरियर वेना कावा। और यहां पे आपका वाल्व होता है, उस वाल्व का नाम क्या कोई मुझे बताएगा? Eustachian valve, because against the gravity लेके आ रहा है ना, तो वाल्व होना बहुत जरूरी है यार। यहां तक किसी को डाउट है बच्चों? यहां तक किसी को भी डाउट है क्या? जल्दी बताओ, जल्दी। यहां तक किसी को डाउट नहीं है। अब देखो, अगर तुम देखोगे तो राइट एट्रिया और लेफ्ट एट्रिया आपस में डिवाइडेड है बच्चों, है ना, डिवाइडेड है क्या? तो यहां पर जिससे डिवीजन हुआ है, जिससे डिवीजन हुआ है उसको अपन कहते हैं इंटर एट्रियल सेप्टम कहते हैं। इंटर का मतलब एट्रिया को डिवाइड करने वाला, साथ में इंटर, इंटर एट्रियल सेप्टम कहते हैं इसको। अब कुछ चीजें आपको बड़े फोकस में ध्यान रखना है। ये तुम्हारा थिन है या थिक है बच्चों? ये थिन होता है और ये तुम्हारा मस्क्यूलर वॉल है, वॉल है ना ये, इसने वॉल बनाया है, तो ये तुम्हारा थिन मस्कुलर आपका वॉल होता है जी बच्चों। ये याद रहेगा आपको कि थिन तुम्हारा मस्कुलर वॉल है। अब वहीं पे अगर तुम नीचे उतरोगे बच्चों, अगर तुम नीचे उतरोगे, वेंट्रिकल्स को भी तो डिवाइड किया गया है। अब इसके वॉल कैसे, इस वॉल को अपन क्या नाम देंगे बच्चों? Interventricular septum, interventricular septum. Okay, अब ये तुम्हारा थिक मस्कुलर वाल्व है क्या बच्चों? ये तुम्हारा, अरे यार, थिक मस्कुलर वॉल है। डन अंडरस्टैंड? क्या ये बात है क्लियर है? यहां तक किसी को डाउट है बच्चों? यहां तक डाउट है? डाउट बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो जो एट्रिया को डिवाइड करा उसे, उसे अपन कहेंगे इंटर एट्रियल सेप्टम कहेंगे, जो कि थिन मस्कुलर वॉल है, मस्कुलर है, फाइब्रस नहीं है, ठीक है। और जो वेंट्रिकल को डिवाइड करा उसे अपन इंटरवेंट्रिकुलर वॉल कहते हैं, जो कि तुम्हारा थिक मस्कुलर वॉल होता है। लेकिन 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 रुक जा भाई तिबीशन सोनी, तुम काहे दो कदम आगे जा रहे हो? बता रहा हो ना तिबीशियन वाल्व, हर एक चीज तुम्हारा क्लियर हो जाएगा, रुक जाओ थोड़ा। हम लोग अभी कहां पर हैं, मेरे को पहले पढ़ा लेने दो यार, या तो फिर तुम इधर आ जाओ। अब एट्रिया और वेंट्रिकल्स आपस में भी डिवाइडेड है क्या बच्चों? अगर तुम बड़े गौर से देखोगे तो एट्रिया और वेंट्रिकल्स आपस में भी डिवाइडेड है, ठीक है। इस वाल्व का इस वॉल का नाम है, ये तुम्हारा सेप्टम का नाम है एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम, वेंट्रिकुलर सेप्टम। अब ये तुम्हारा थिक है और ये फाइब्रस नहीं होगा, सॉरी ये तुम्हारा मस्कुलर नहीं होगा, बल्कि ये तुम्हारा फाइब्रस वॉल होगा, नीट में ना सवाल यही आता है, इंटरएट्रियल तुम्हारा मस्कुलर है, लेकिन एट्रियोवेंट्रिकुलर तुम्हारा पास क्या है बच्चों, फाइबरस है। अब अपन NCERT रीडिंग कराऊंगा ना, तुमको सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो, जब एट्रिया से जब वेंट्रिकल्स के अंदर जब ओपनिंग हो रही है तो यहां पे ना वाल्व प्रेजेंट है, जिसमें ना तीन कस्प होते हैं, तीन कस्प, तीन फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, तीन मस्कुलर फ्लैप होते हैं। ओके, इसमें तुम्हारे ये तीन मस्कुलर फ्लैप दिख रहे हैं आपको, इसको अपन कहते हैं ट्राइकस्पिड वाल्व कहते हैं। इसके लिए इसको अपन ट्राइकस्पिड वाल्व कहते हैं। क्लियर है बच्चों? अब इनके बीच में, इनके बीच में भी ना लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में भी वाल्व मिलता है। इस वाल्व को अपन कहते हैं बाइकस्पिड वाल्व, या इसी को अपन क्या कहेंगे बच्चों, मिट्रल वाल्व भी कहते हैं। अगर आए सवाल तो भैया गलती मत करना जी, ठीक है। अब सुनो बेटा, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में कौन सी ब्लड आएगी, डीऑक्सीजनेटेड की ऑक्सीजनेटेड? तो यहां पे आपकी डीऑक्सीजनेटेड आएगी। लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में कौन सी ब्लड आएगी आपकी, यहाँ पे, यहाँ पे तुम्हारी ऑक्सीजनेटेड ब्लड आती है जी। हर एक चीज एकदम स्टेप वाइज समझो। सुनो अब देखो, हमने आपको पीछे क्या बताया था बच्चों कि यहां से ब्लड कहां पर जाएगी, लेफ्ट वेंट्रिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहां से लंग्स के पास जाती है बच्चों, लंग्स के पास जाती है। जो लेकर जा रहा है, जो लेकर जा रहा है बच्चों उसका नाम क्या है, जो लेकर जा रहा है उसका नाम है पल्मोनरी आर्टरी। ये लौती आर्टरी है जो कि तुम्हारी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रही है। तो यहां पर एक वाल्व होगा क्या बच्चों, यहां पर एक वाल्व है, उस वाल्व का नाम है पल्मोनरी वाल्व। क्या नाम है उसका, पल्मोनरी वाल्व, वाल्व। क्लियर है? आ जाओ। अब लेफ्ट वेंट्रिकल से पूरी क्या कैरी आगे जा रही है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहां पे जा रही है, बॉडी में जा रही है क्या, बॉडी में जा रही है। तो ये तुम्हारे बॉडी में जा रही है, किसके द्वारा जा रही है, तो ये है एओटा। तो यहां पर जो वाल्व होगा उसका नाम होगा एओटिक वाल्व। तो साथ में इसको अपन सेमी लूनार वाल्व कहते हैं। क्या यहां तक किसी को डाउट है बच्चों, क्या यहां तक किसी को भी डाउट है क्या, जल्दी बताओ, क्या यहां तक किसी को भी डाउट है, जल्दी बताना। हम्म, तो ये तुम्हारा बेसिक हो गया ह्यूमन हार्ट, खत्म हो चुका है। अब अपन एक बारी NCERT की रीडिंग मार लेते हैं बच्चों, NCERT की रीडिंग। अच्छा, सबसे पहली बात मैं तुमको एक चीज और बता दूं बच्चों, जैसे कि लंग्स तुम्हारा कवर था क्या दो प्लूरल मेम्ब्रेन से, वैसे यहां पर भी पेरिकार्डियम होता है, आउटर पेरिकार्डियम और तुम्हारा इनर पेरिकार्डियम, ठीक है। हमारा जो हार्ट है वो कहाँ पे है बच्चों, वो तुम्हारा अंदर की ओर है क्या, यस। और हमारा हार्ट मायोजेनिक होता है। मायोजेनिक का मतलब क्या होता है बच्चों, कि हमारा हार्ट खुद से ना नर्व इंपल्स को जनरेट कर पाता है। सॉर्टेड है, सॉर्टेड, ठीक है। चलो यार, मजा आ रहा है वीडियो को लाइक कर देंगे सभी लोग, ठीक है। चलो आगे बढ़ो, ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम को अभी शुरू करते हैं। Human circulatory system is also called as a blood vascular system. बेटा इसी का नाम क्या है जी? ब्लड वैस्कुलर सिस्टम होता है। इसी को हम लोग ब्लड वैस्कुलर सिस्टम कहते हैं। कहते हैं क्या ब्लड वैस्कुलर सिस्टम अपन इसी को कहते हैं जी। एक मिनट रुक जाए, और दो तीन लोग आ गए, आ जाओ जी। अब consisting of the muscular chambered heart, हमारा हार्ट कैसा है जी? मस्कुलर चेम्बर्ड है। अच्छा, ये किनसे डिराइव्ड है? ये तुम्हारा मीजोडर्मली डिराइव्ड है क्या? ओके, मीजोडर्मली डिराइव्ड है। ये फोर चेम्बर्ड होता है बच्चों, फोर चेम्बर्ड होता है जी। ओके, फोर चेम्बर्ड होता है। अच्छा एक बात और, ये मायोजेनिक है क्या? हमारा हार्ट जो है ना बच्चों वो मायोजेनिक है। मायोजेनिक का मतलब क्या होता है जी? मायोजेनिक का मतलब क्या होता है बच्चों कि जो हार्ट की मसल्स है ना वो खुद से एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर सकती हैं। हार्ट की muscles can generate action potential. पता नहीं क्या हो जा रहा है कभी कभी। एक्शन पोटेंशियल खुद से जनरेट कर सकती है बच्चों ये। ओके फाइन, ओके ठीक है। हाँ अब सुनो, सो तुम्हारे पास मस्कुलर चेम्बर्ड हार्ट आता है, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम। देखो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम में कौन कौन आएगा? A network of close branching blood vessels आएंगे क्या? एंड ब्लड। इससे क्या बन गया? ये तुम्हारे पास क्लोज हो गया, ओपन हो गया। ये तुम्हारा, ये तुम्हारा क्लोज्ड, अरे यार क्या हो रहा है यार, एक मिनट रुको यार, शायद इसका बैटरी लो हो गया होगा यार, बैटरी तो ये बहुत है। क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, मेरे को एक मिनट दोगे क्या? Just give me a second बच्चों, just give me a second, just give me a second. Close circulatory system, क्योंकि यहां पे ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है ना, यहां पे ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है जी। ओके आ जाओ जी। अच्छा, the fluid which is regulated, अब यहां पे फ्लूइड कौन है? अपना ब्लड है, तो फ्लूइड को रेगुलेट करे मतलब क्या? BP is regulated, blood pressure is regulated, done. अब सुनो हार्ट के बारे में। हार्ट तुम्हारा मीजोडर्मली डिराइव्ड ऑर्गन है बच्चों, mesodermally. Okay, it is situated in the thoracic cavity in between the two lungs. इसे मीडियास्टेनम कहते हैं। ओके, इन बिटवीन जो है ना इसको अपन मीडियास्टेनम कहते हैं।
मीडियास्टीनम। आइए जी, ओके। अब जो अपना हार्ट है वो किसके ओर टिल्टेड है बच्चों, किसके ओर टिल्टेड है, किसके ओर? It is slightly tilted to the left. अब जो साइज होता है हार्ट का, जो साइज होता है हार्ट का वो तुम्हारा क्लिंच फिस्ट, मतलब बंद मुट्ठी के जितना होता है क्या, जितना अगर तुम जब मुट्ठी बंद करोगे उतना तुम्हारे हार्ट का ना साइज है बच्चों, ठीक है। आइए जी, अच्छा, it is protected by the double walled membrane, membranous bag जिसका नाम है पेरिकार्डियम। ओके, पेरिकार्डियम तुम्हारा कैसे डबल लेयर्ड है कि सिंगल लेयर्ड है? डबल लेयर्ड है। एनक्लोजिंग द पेरिकार्डियल फ्लूइड। अब ये पेरिकार्डियल फ्लूइड क्या होता है जी? अब तो पेरिकार्डियल फ्लूइड सिक्रीट कौन करेगा, विसरल करेगा या पराइटल करेगा? तो it is secreted by the visceral pericardium, मतलब inner pericardium, secreted by visceral pericardium. जो अंदर वाला पेरिकार्डियम है ना वो सिक्रीट करता है आपका आ, क्या कहते हैं, पेरिकार्डियल फ्लूइड। अब our heart is a four chamber, ठीक है। ऊपर क्या मिलेंगे, दो आपके छोटे, दो two relatively smaller upper chamber called atria. मैंने लिखा है दो ऊपर तुमको छोटे एट्रिया मिलेंगे और दो नीचे तुमको लार्जर क्या मिलेंगे बच्चों, लोअर वेंट्रिकल्स मिलेंगे। अब आपको भैया एट्रिया के बीच में क्या मिलेगा, देखो ध्यान देना, थिन मस्कुलर वॉल मिलता है which is called interatrial septum, जो कि राइट और लेफ्ट एट्रिया को आपस में सेपरेट करेगा। Where is a thick walled, because atria को सेपरेट करने वाला तुम्हारा वॉल जो है वो तुम्हारा थिन है, वो आपका थिन और मस्कुलर है, लेकिन वेंट्रिकल्स को सेपरेट करने वाला तुम्हारे पास थिक और मस्कुलर होगा जी। थिक वॉल्ड इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम मिलेगा जी, जो सेपरेट करेगा लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल्स को। लेकिन एट्रिया और वेंट्रिकल को सेपरेट कौन करेगा जी, एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम, जो कि तुम्हारे पास क्या होगा, थिक होगा और वो फाइब्रस होगा, याद रखना। बस ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्या कि the atrium and ventricles of the same side are also separated by the thick fibrous. देख रहे हो, देख रहे हो मुन्ना, ये NCERT की हिडन लाइन है भाई। एट्रिया एट्रिया तुम्हारे पास थिन मस्कुलर वॉल होंगे और थिक तुम्हारे मस्कुलर वॉल होंगे, लेकिन एट्रिया वेंट्रिकल तुम्हारे फाइब्रस वॉल द्वारा सेपरेटेड है बच्चों। Okay, is called atrioventricular septum कहते हैं जी। ओके, अब सुनो जी, however each of these septa are provided with the opening through which the two chambers of the same side are connected. देखो आपस में दे आर कनेक्टेड क्या, किसके द्वारा, वाल्व के द्वारा। The opening between the right atrium and the right ventricles is guarded by the valve formed of the three muscular flap और अ कस्प। उसका नाम क्या है? अब राइट एट्रिया और राइट वेंट्रिकल के बीच में जो वाल्व मिलेगा उस वाल्व का नाम क्या बच्चों, उस वाल्व का नाम है आपके पास ट्राइकस्पिड वाल्व।
वेर बाइकस्पिड क्या होता है बच्चों? बाइकस्पिड, बाइकस्पिड और a mitral valve guarded with the opening between the left atrium and left ventricle. अब ध्यान दो, the opening of the right and left ventricle. अब नीचे क्या है, वेंट्रिकल से क्या नीचे, तो अगर तुम बड़े गौर से देखोगे सो राइट वेंट्रिकल्स की जो ओपनिंग है उसको गार्ड कौन कर रहा है, पल्मोनरी वाल्व, और लेफ्ट वेंट्रिकल की ओपनिंग जो है उसको गार्ड कौन कर रहा है, एओर्टिक वाल्व, लेकिन साथ में उसको अपन सेमिलुनर वाल्व कहते हैं। अब वही बोला गया क्या कि the opening of right and left ventricles into the, कहां पे, इनटू द पल्मोनरी आर्टरी। देख रहे हो, देख रहे हो, तो जो आपका राइट है, जो आपका राइट वेंट्रिकल है वो तुम्हारे पास कहां पे जा रहा है, मैं यहां पे लिखा था फॉर कंटिन्यूशन, वो तुम्हारा पल्मोनरी आर्टरी में जा रहा है क्या, वो ओपन कर रहा है क्या, किसके द्वारा जी, पल्मोनरी वाल्व के द्वारा, पल्मोनरी वाल्व के द्वारा। और जो लेफ्ट है आपका and the aorta, left ventricle किसके द्वारा जी, एओर्टिक वाल्व, because respectively लिखा हुआ है ना यहाँ पे, आर प्रोवाइडेड विद, यहाँ पे कौन सा वाल्व होगा जी, सेमी लूनार वाल्व, दोनों को साथ में अपन कह सकते हैं जी। ओके ठीक है, ओके चलो डन, आ जाओ जी। अब the valve in the heart allow the, अच्छा अब वाल्व का काम क्या होता है बच्चों, what is the function of the valve, valve का काम क्या होता है जी, allow the flow of blood only in the one direction from the atria to the ventricles and from the ventricles to the pulmonary artery. ध्यान दो ना मुन्ना। अब कौन सा वेंट्रिकल होगा फिर, ये ये कौन सा वेंट्रिकल होगा बताओ, ये राइट वेंट्रिकल होगा क्या, राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा, और अगर लेफ्ट वेंट्रिकल रहेगा तो वो तुम्हारा एओर्टा में जाएगा। This valve present prevent backward flow, है ना, कि भाई ब्लड का बैक बैकवर्ड फ्लो ना हो जाए, उसको रोकने के लिए ना मुन्ना आपके वाल्व होते हैं। मजा आ गया, मजा आ गया। इस डायग्राम को रंग बिरंग दे बच्चों, इस डायग्राम को भी ना थोड़ा सा रंग बिरंग देते हैं, ठीक है। आइए ठीक, अब सुनो, बड़ा मजा अब यहीं पे आने वाला है, इसको रंगते हैं अपन। रुक जाओ यार, अभी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक अभी अपन कवर करने वाले हैं। सबसे पहले तुम्हारा आएगा बच्चों एओर्टा। ये एओर्टा क्या है, एओर्टा क्या होगा जी मुन्ना, एओर्टा ये तुम्हारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड का सप्लाई करता है क्या पूरे बॉडी में, पूरे बॉडी में। इसकी ओपनिंग को गार्ड कौन करेगा, रिवीजन कर लो यहीं पे। Opening is guarded by semilunar valve, semilunar valve इसकी ओपनिंग को गार्ड कर रहा है बच्चों, ठीक है। अब पल्मोनरी आर्टरी क्या करेगा बच्चों, पल्मोनरी आर्टरी ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रहा है क्या, ओके, कहां पे, लंग्स में लेकर जा रहा है। इसको भी गार्ड कौन कर रहा है जी, Semilunar valve. Done. आ जाओ सुनो, अब पल्मोनरी वेन, कलर बदल बदल के मैं करता हूँ सो कि कंफ्यूजन बिल्कुल भी क्रिएट ना हो। अब पल्मोनरी वेन क्या करेगा बच्चों बताओ? ये तुम्हारे ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आ रहा है, कौन कहां से लेकर आ रहा है, कहां से, कहां से? स्टार्ट विद दी, कहां से आएगा ये? तो ये तुम्हारा लंग्स से लेफ्ट एट्रिया में आ रहा है क्या? ओके यस, ठीक है, आइए जी आइए, अब सुनो, अब अगर हम बात करेंगे sir left atrium, left atrium ये तुम्हारे पास थिन होता है कि थिन मस, इसके जो वाल्व होंगे वो तुम्हारे पास कैसे होंगे जी? थिन मस्कुलर होंगे। राइट और लेफ्ट एट्रिया के थिन मस्कुलर तुम्हारे वॉल मिलेंगे जी। अब ये बंडल ऑफ हिज के बारे में भी अपन पढ़ेंगे। ये बंडल ऑफ हिज तुम्हारे पास क्या करेगा जी? एक सेकंड रुक जाओ, यहां तक कोई डाउट तो नहीं है ना? यहां तक कोई डाउट तो नहीं है ना? ठीक है चलो यार, अब बंडल ऑफ हिज के बारे में भी अपन कंडक्शन सिस्टम के अंदर पढ़ेंगे, यहाँ पे मैंने लिखा उसको, ठीक है। अब लेफ्ट वेंट्रिकल क्या करेगा बच्चों? लेफ्ट वेंट्रिकल ये तुम्हारे पास कैसा होता है जी? लेफ्ट वेंट्रिकल, अरे अरे क्यों ऐसा हो रहा है यार? ये थिक और मस्कुलर होता है क्या जी? ये थिक और मस्कुलर होता है जी। और लेफ्ट वेंट्रिकल ब्लड को पंप करेगा क्या? फ्रॉम एओर्टा टू बॉडी, ये पंप कर रहा है ब्लड को, ठीक है। अच्छा, कोई डाउट है यहां तक? यहां तक कोई डाउट? बिल्कुल भी नहीं। अब बच्चों इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम कैसा होगा? थिक होगा या थिन होगा? ये तुम्हारा दिख रहा है क्या यहाँ पे? मैं साइड हट जाता हूँ रुको। ये तुम्हारा थिक और मस्कुलर होता है, फाइब्रस नहीं होगा, थिक, और ये तुम्हारे पास मस्कुलर होगा। अब ये एपेक्स है क्या? ये एपेक्स की वजह से तुम्हारे पास, एपेक्स ही तुम्हारे पास ये कार्डियक नॉच बना रहा है, यही तुम्हारा कार्डियक नॉच बनाता है बच्चों, ठीक है, जिसके वजह से तुम्हारा हार्ट है ना वो लेफ्ट के ओर टिल्टेड है। फाइन, डन हो गया। अब सुनो जी, राइट वेंट्रिकल, ये तुम्हारे पास राइट वेंट्रिकल, सुनो भाई, सुनो सुनो ध्यान से, मस्त है। तो राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल को सेपरेट कौन कर रहा है जी? अच्छा, ये तुम्हारे पास डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रहा है क्या जी? और ये ब्लड किसको देगा? ये ब्लड किसको देगा जी? ये तुम्हारे पास सीधा लंग्स में जाएगा थ्रू पल्मोनरी आर्टरी। ओके, अब ये तुम्हारा कोडे टेंडिनाई का मतलब क्या होता है? देखो कोडे का मतलब होता है कॉर्ड लाइक, और टेंडिनाई का मतलब है टेंडॉन। तो कॉर्ड लाइक टेंडॉन्स, ये तुम्हारे कॉर्ड लाइक टेंडॉन्स है बच्चों, ठीक है, ये तुम्हारे कॉर्ड लाइक टेंडॉन्स है। ये क्या करते हैं बच्चों, ये तुम्हारे पैपिलरी मसल्स को ना वाल्व से कनेक्ट करके, अगर तुम देखोगे तो ये कनेक्ट करते हैं, it connect papillary muscle, अरे यार, टू वाल्व, है ना। देखो ये वाल्व को पकड़ के रखे हैं क्या, ये बंद ना हो जाए जी, कॉर्ड लाइक टेंडॉन्स, ठीक है। आ जाओ जी, अब ये है, हम लोग अभी नोट्स के बारे में बाद में बात करेंगे, आगे बात करेंगे सब अच्छे से, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, ये एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड क्या होता है जी। हम्म, अब ये राइट एट्रियम क्या रिसीव कर रहा है, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम बॉडी, है ना, वेना कावा द्वारा तुम्हारे पास ये आ जाता है जी, वेना कावा द्वारा। अब ये वेना कावा को बड़े गौर से तुम थोड़ा सुनो, ओके। सो वेना कावा तुम्हारे पास कितने टाइप के हैं जी, दो वेना कावा है हमारे पास, एक होता है सुपीरियर वेना कावा और एक है हमारे पास इंफीरियर वेना कावा। यार सुपीरियर वेना कावा क्या करेगा जी, it will collect the blood below diaphragm, sorry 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 above, अरे यार मैं बिलो क्यों लिख रहा हूं, अबव डायफ्राम, और किसी प्रकार का वाल्व नहीं होगा, there will be a no valve. अब इंफीरियर वेना कावा क्या करेगा जी, it will collect blood below diaphragm, और यहां पर जो वाल्व है उसका नाम है यूस्टेचियन वाल्व। कोई दिक्कत है यहां तक? ओके, कोई दिक्कत है? कोई भी दिक्कत है यहां तक? बिल्कुल भी नहीं होगा जी। ओके ठीक है, आ जाइए। अच्छा, ये जो तुम्हारे पास राइट एट्रियम है तुम्हारा थिन होगा या थिक होगा? ये तुम्हारे पास थिन, तो एट्रिया तुम्हारे थिन होते हैं और वेंट्रिकल्स तुम्हारे थिक होते हैं, बस दैट्स इट, उतना याद रखना। ओके डन। यहां तक किसी को डाउट है? यहां तक किसी को डाउट है? बिल्कुल भी नहीं। कुछ कुछ यहाँ पे बात है मुन्ना सुन लो, जो आपके साइनो एट्रियल नोड है ये कहाँ पे प्रेजेंट है बच्चों? अगर तुम बड़े गौर से देखोगे तो ये आपको यहाँ पे मिल रहे हैं क्या? राइट एट्रिया में मिल रहा है, राइट एट्रिया में, राइट एट्रिया में कहाँ पर मिल रहा है जी? राइट अपर कॉर्नर पे मिल रहा है। तो ये तुमको राइट एट्रिया में मिल रहा है, राइट अपर कॉर्नर पे। यस, अब बड़े गौर से देखना, ये नीचे अगर तुम देखोगे इसको, ये तुम्हारा एवी नोड है क्या? एवी, ये भी तुम्हारा राइट एट्रिया में ही मिल रहा है क्या बच्चों? लेकिन कहां पे मिल रहा है जी? लेफ्ट लोअर कॉर्नर में, लेफ्ट लोअर कॉर्नर में मिल रहा है जी। डन है बच्चों, आ जाओ। अब ये तुम्हारे क्या है जी? This is your AV valve, uh, bundle, sorry, ये जो है ना तुम्हारे सारे के सारे, this is, ये तुम्हारे पास है एवी बंडल। अभी इसके बारे में बात करूंगा जी।
यहां तक किसको डाउट है बच्चों? यहां तक is there any doubt till here, till here? Okay, शुरू करें क्या हम लोग अभी हमारे कंडक्शन ऑफ नर्व इंपल्स को, कंडक्शन ऑफ नर्व इंपल्स को शुरू करें क्या? तो इसको मैं एकदम एक बार पहले देसी भाषा में समझा देता हूं, उसके बाद है ना मैं आपको इसको एकदम डिटेल में समझाता हूँ कि ये क्या है। कंडक्टिंग सिस्टम को पहले मैं एकदम सिंप्लीफाइड तरीके से बताता हूँ, इसके बाद आई होप कार्डियक साइकिल यार चैप्टर खत्म हो गया यार, फिर ईसीजी ओसीजी आ गया यार, बस ज्यादा बड़ा चैप्टर अब नहीं है यार, बस कंडक्टिंग सिस्टम को पढ़ लो और एक कार्डियक साइकिल सिर्फ अपने को समझना है, हो जाएगा दो घंटे में और खत्म हो जाएगा यार, खत्म कर देंगे इसको। कंडक्टिंग सिस्टम यार, कंडक्टिंग सिस्टम देखो क्या कहता है बच्चों। कंडक्टिंग सिस्टम देखो, सबसे पहले बच्चों ह्यूमन हार्ट है वो मायोजेनिक है क्या? वो मायोजेनिक है। Human heart is a myogenic. Myogenic का मतलब क्या है कि हम जो आ, मसल जो है वो आपकी एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर पाती है, जो हार्ट की मसल है ना वो आपकी एक्शन पोटेंशियल को जनरेट कर पाती है जी। ओके, अब देखो, अब यहाँ पे मस्कुलर तुमको नोडल टिश्यू देखने को मिलता है ह्यूमन हार्ट में ना, मस्कुलर नोडल टिश्यू देखने को मिलता है, that is S A and AV node, आपको ये देखने को मिलता है। क्लियर है? अब ये एक्चुअली में क्या करते हैं ना, ये ये दो काम करते हैं। एक काम करते हैं ऑटो रिदमिसिटी का। ऑटो रिदमिसिटी का मतलब क्या है, एसए और एवी नोड क्या करेगा ना, ऑटो रिदमिसिटी को मेंटेन करेंगे। और दूसरा काम क्या है, दूसरा काम क्या है, ऑटो एक्साइटेबिलिटी को मेंटेन करते हैं, बिलिटी को मेंटेन करते हैं। देखो ऑटो रिदमिसिटी का मतलब है कि हार्ट बीट जो है ना वो प्रॉपर मैनर में चले, जो हार्ट का जो बीटिंग है ना वो प्रॉपर मैनर में हो। और ऑटो एक्साइटेबिलिटी क्या है ना कि हार्ट अपना एक्शन पोटेंशियल खुद से जनरेट कर ले। ओके ठीक है, हम्म, चलो यार सुनो यार, heart generates own action potential, अपना एक्शन पोटेंशियल खुद हार्ट जनरेट कर देता है। ठीक है, अब सुनो मैं तुमको पूरा बताता हूँ जी। ओके ठीक है, ओके ठीक है, चलो अब सुनो ध्यान से सुनिएगा। आप यहाँ पे तुमको फ्लो समझना पड़ेगा, बहुत जरूरी। देखो अगर कल के दिन अगर प्रधानमंत्री अगर कुछ योजना लाते हैं, क्या प्रधानमंत्री खुद आके घर घर बोलेंगे क्या, अरे सुनो चारुता मैंने तुम्हारे लिए योजना लाया है, सुनो जूही मैंने तुम्हारे लिए योजना लाया है, ऐसा प्रधानमंत्री थोड़ा ना बोलेंगे यार।
करोड़ों लोग के घर पे आके थोड़ी ना बोलेंगे। तो प्रधानमंत्री क्या करेंगे, एक योजना लाएंगे और वो स्टेट्स को बता देंगे कि भाई एक काम करो, ये योजना इसको इंप्लीमेंट करना है। तो स्टेट में चीफ मिनिस्टर तुम्हारे घर पे जाके बोलेगा क्या? नहीं, नहीं बोलेगा चीफ मिनिस्टर। तो क्या होता है, चीफ मिनिस्टर क्या करता है, सारे डिस्ट्रिक्ट के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को बोल देगा कि भाई मोदी जी ने ये योजना भेजा है, इसको इंप्लीमेंट करना है। अब क्या डीएम सबके घर घर में जाएगा क्या? नहीं। अब हर एक डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग ब्लॉक्स होते हैं, होते हैं ना, एक कंट्री है, कंट्री में स्टेट है, स्टेट में डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट में ब्लॉक है। अब वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट क्या करेगा, सारे बीडीओज को बोल देगा, जो ब्लॉक डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स है ना, ओके, ब्लॉक ऑफिसर्स, उनको बोल देगा बीडीओज को। तो बीडीओ क्या करेगा, वो आके ग्राम पंचायत में बता देंगे और पंचायत के द्वारा वो पूरे घर में, पूरे मोहल्ले में पहुंच जाएगा जी। इस तरीके से फ्लो होता है क्या? इंपल्स भी सेम ऐसे ही फ्लो होता है जी। देखो इसका मतलब है कि एसए नोड ने जो इंपल्स भेजा है, जरूरी नहीं है कि वही इंपल्स तुम्हारे एंड पर्सन को जाए, जरूरी नहीं है। देखो इसका मतलब, तो पहले क्या चलता था कि देखो पहले चलता था ऐसा कि सरकार अगर ऊपर से दस रुपया भेज रही है लोगों के लिए तो लोगों को एक रुपया मिलता था। इसका मतलब क्या, यही काम यहाँ पे हो रहा है। ओके, पहले की जो सरकार थी ऐसी था ना कि दस रुपया ऊपर से भेजा, क्योंकि उस समय किसी के पास जनधन योजना अकाउंट नहीं था, डायरेक्टली अकाउंट में नहीं आता था ना, दस रुपया ऊपर से भेज दिया और लेकिन अकाउंट में एक रुपया, बीच का पैसा कौन, बीच वाले लोग खा गए। तो ये यहाँ पर भी हो रहा है क्या कि एसए नोड बहुत ज्यादा एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर रहा है, उतना दे नहीं सकते हूं लोगों को, तो एक्शन पोटेंशियल को खाता कौन है यहाँ पे, सभी स्टोरी को समझते हैं बच्चों। आइए समझे क्या स्टोरी को, बड़ा मजा आएगा, अब थोड़ा मजा आएगा जी। सुनो, तो एसए नोड जो है ना वो तुम्हारा पीएम मोदी है, समझो ये हमारे मोदी जी हैं, ये हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है। एसए नोड से इंपल्स आया, एसए नोड से इंपल्स गया एवी नोड के पास। सिर्फ तुम ना ये समझ लिए ना, तुम्हारा पूरा काम खत्म हो जाएगा। एवी नोड तुम्हारे स्टेट के सीएम है, स्टेट के सीएम है समझो, ठीक है। एवी नोड के बाद इंपल्स कहां पर जाएगा बच्चों, बंडल ऑफ हिस के पास जाएगा, बंडल ऑफ हिस के पास जाएगा भैया। बंडल ऑफ हिस का मतलब बहुत सारे इसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होंगे, तो bundle of His is like the DM, district magistrate. और बंडल ऑफ हिस से तुम्हारे पास जाएगा परकिंजे फाइबर के पास, परकिंजे फाइबर के पास, ठीक है, जो कि तुम्हारे ब्लॉक डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स हैं, बीडीओ। क्लियर? क्या क्या कंसेप्ट सभी को समझ में आया? इसी तरीके से इंपल्स फ्लो करता है बस। हाँ, SA node, AV node, bundle of His, Purkinje fibre, बात खत्म। अब वही तुम्हारी NCERT में ना, वही तुम्हारी NCERT में भी बोला गया है। ओके, अब बंडल ऑफ हिस तुम्हारे इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम में प्रेजेंट होते हैं, मतलब इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम में ना उसी के एकदम चिप चिपक के प्रेजेंट होते हैं, बस खत्म हो गया। आइए अब NCERT की रीडिंग करते हैं, क्या कह रहा है देखो। मजा आ गया? कितने लोगों को सर समझ में आ गया? ईमानदारी से बताओ। देखो वही तो है, देखो बहुत सिंपल सिंपल सी बात है यार। देखो, the entire heart is made up of the cardiac muscle. भाई कार्डियक मसल से मिलकर बना है, तो कार्डियक मसल की प्रॉपर्टीज तो तुमको पता ही होगी यार।
कार्डियक मसल की प्रॉपर्टी तुमको पता होगी। कार्डियक मसल की क्या क्या प्रॉपर्टीज है बच्चों? सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या है? ये intercalated disc, intercalated disc present होता है और इनवॉलेंट्री होते हैं क्या, और आपको स्ट्राइटेशन देखने को मिलता है। अच्छा, एक बात तुमको और मैं बता दूं बच्चों, अभी वॉल्स के बारे में बात होने वाला है, ठीक है। Thickness of the wall, thickness के बारे में अगर हम बात करेंगे ना, सो लेफ्ट वेंट्रिकल बहुत ज्यादा थिक है, ठीक है, फिर आएगा राइट वेंट्रिकल और उसके बाद तुम्हारा एट्रिया आता है जी। क्लियर है? ये आप लोग ध्यान रखना, ये पेपर में आता है कि सबसे थिक कौन है यार, सबसे थिक कौन है, सबसे थिक कौन है जी? लेफ्ट वेंट्रिकल, उसके बाद राइट वेंट्रिकल और उसके बाद एट्रिया आ गया, ठीक है। ओके, ह्यूमैनिटीज अड्डा 24/7। सुनो मैं एक बात बताता हूँ तुमको, एक बात सुन के जाओ। ओके सुनो मेरी बात सुनो, पापा तुमको इसी के लिए नेट भरवाते हैं क्या? जो भी तुम हो, चलो तुम पापा नहीं हो, तुम किसी के पापा हो समझो, ठीक है। हाँ, तुम अपने बाल बच्चों का पेट ऐसे भर रहे हो? हाँ, कुछ उल्टा बोल दूंगा ना, बुरा लग जाएगा अभी आपको, ठीक है ना। ओके ठीक है, हाँ, तो पढ़ने के लिए आप पढ़ के इज्जत में निकल लो यार। ओके हाँ, क्या सर मुझे अपने आप पे गुस्सा आ रहा है मरने, तो मार लो ना अपने आप का सर, तुम चट चट मार, झापड़ मार लो, ठीक है। ओके ठीक है, चलो यार एक काम करो, इसको भगाओ, ये मारेगा अपना बाद में, डिस्ट्रैक्ट कर रहा है। देखो बच्चों, जो वॉल है तुम्हारे वेंट्रिकल्स के, they are much thicker than the that of the atria. तो राइट वेंट्रिकल ज्यादा थिक है बच्चों, राइट वेंट्रिकल की left ventricle, so left ventricle ज्यादा थिक है, then right ventricle, then atria. So ventricles are thicker than the right, ventricles are thicker than the atria, ठीक है। A specialized cardiac musculature called nodal tissue is also distributed in the heart. ध्यान देना बच्चों, क्या तुम्हारे पास स्पेशलाइज्ड, तुम्हारे पास जो नोडल टिश्यूज है, नोडल का मतलब होता है wire like, wire like, wire like जो टिश्यूज हैं वो बिखरे पड़े हैं क्या बच्चों? पूरे बिखरे पड़े हैं जी। ओके ठीक है, आइए जी अब सुनो जी, हमको a patch of a patch of a tissue is present in the right upper corner of the right atrium, जिसको अपन एसए नोड कहते हैं, साइनो एट्रियल नोड कहते हैं। देखो तो एसए नोड में एक्चुअली में क्या है बच्चों, अगर तुम बड़े गौर से इस डायग्राम को देखोगे तो ये कहां पे प्रेजेंट है SA node? Right upper corner of right atrium. Okay आइए जी, another mass of the tissue is seen in the lower left corner of the right atrium which is close to the atrioventricular septum. बड़े गौर से देखोगे तो अगर यहां पे अगर तुम देखोगे तो ये तुम्हारे पास एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम आ जाएगा बच्चों, this is your atrioventricular septum.
ठीक है, वहीं पर एकदम उसी के बगल में प्रेजेंट है क्या ये? आइए, राइट एट्रियम में ही मिल रहा है, दोनों दोनों राइट एट्रियम में ही मिल रहा है आपके। समझ में आया कि नहीं? मैं तुमको तुम डब्बा है, मैं बच्चे सब डब्बा है यार। ये मेरा राइट एट्रियम है, कौन है बच्चों? ये मेरा, ये मेरा राइट एट्रियम। राइट एट्रियम का जो अपर कॉर्नर है यहाँ पे क्या मिल रहा है जी? आपका एसए नोड मिल रहा है, और यहाँ पे क्या मिल रहा है जी? आपका एवी नोड मिल रहा है। ओके ठीक है, हम्म, चलो आ जाओ जी, आओ। Which is called atrioventricular node भी कहते हैं अपन, ठीक है। एक हो गया एसए नोड और एक हो गया एवी नोड हो गया। आगे सुनो क्या होता है बच्चों, a bundle of nodal fibers, atrioventricular bundle continues from the AV node which passes through the atrioventricular septa to emerge on the top of the interventricular septum and immediately divides into the right and left bundle. अब यहाँ पे इसने पूरा का पूरा महाभारत बोल दिया, बच्चों को समझ में नहीं आया। वापस सुनो क्या बोला गया, अब ये एवी नोड तुम्हारा नीचे उतरेगा और नीचे उतर के बंडल ऑफ हिस में तुम्हारा सेपरेट होगा। अब ये बंडल ऑफ हिस क्या होता है, जो इंटरवेंट्रिकुलर जो सेप्टम है ना उसकी वॉल से ना एक, एक फाइबर जाता है, उसी को अपन बंडल ऑफ हिस कहते हैं। ओके सुनो, तो वही बात यहाँ पे क्या बोला गया है कि अब बंडल ऑफ नोडल फाइबर, कौन सा एवी नोड का जो बंडल है, एट्रियोवेंट्रिकुलर बंडल, एवी बंडल जो है वो नीचे गया from the AV node, AV node से एवी बंडल नीचे गया, आइए, which passes through the atrioventricular septa. Septa को तो पास करना ही पड़ेगा ना, एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टा कैसा है वो, थिक और फाइब्रस है क्या? ये थिक और फाइब्रस था, याद है, उसने पास किया उसको और वो इमर्ज कर गया on the top of the interventricular septum. बोलने का मतलब क्या है, एवी नोड कहाँ पे है बच्चों, ये तो राइट एट्रियम में है ना, उसको वेंट्रिकल्स में नीचे उतरने के लिए तो उसको एवी, अ, सेप्टा पास करना पड़ेगा, उसने पास किया और एट्रियोवेंट्रिकुलर जो सेप्टा है ना उसके वॉल से वो डिवाइड कर गया। देखो वो आपके राइट और लेफ्ट बंडल में डिवाइड कर गया। अब this branches will give rise to a minute fibre throughout the ventricular musculature of the respective side and they are called Purkinje fibre. तो वो जो बंडल ऑफ हिस है, अब मैं यहाँ पे ना तुमको पूरी स्टोरी अब समझाऊंगा जी, अब पूरी स्टोरी समझाऊंगा। अ, अ, किधर गया, एक डायग्राम बनाओ दो बच्चों, एक डायग्राम, चलो यहीं पे बनाता हूँ, यहीं पे ये तुम्हारा हार्ट है, समझो ये हार्ट है, ये हार्ट है, ठीक है। ये तुम्हारा राइट एट्रियम है बच्चों, लेफ्ट एट्रियम, कोई दिक्कत बात नहीं बेटा। यहां पे क्या प्रेजेंट है, एसए नोड, और यहां पे एवी नोड। इंपल्स ऊपर से आया और यहां पे आके गिरा। अभी क्या होगा जी मुन्ना, AV node, AV node, AV node से तुम्हारे उसको ये, ये अभी किसको किसको पार करेगा, देखो इसने तुम्हारे पास एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टा को पास किया और ये, ये तुम्हारे पास क्या बच्चों, ये this is your interventricular septa है क्या, जो कि तुम्हारा थिक है। अब इन्हीं के वॉल से ना ये तुम्हारे आगे कंटिन्यू कर गया, ये तुम्हारा है बंडल ऑफ हिस, समझे? समझे? अब ये बंडल ऑफ हिज तुम्हारा डिवाइड करके राइट और लेफ्ट तुम्हारे पास बंडल ऑफ हिज में, ये डिवाइड कर गया तुम्हारे पास राइट और लेफ्ट के अंदर। अब वो फर्दर बाद में डिवाइड करके परकुंजे फाइबर बना दिया। This is the Purkinje fibre. Story आपको समझ में आई कि नहीं? आपको story AV bundle is a bundle of His, ठीक है। तो एसए नोड को बेटा आप आज कुछ कुछ बातें ना मैं तुमको अभी बताऊंगा, तुम थोड़ा ध्यान रखना, लिखा दूंगा मैं। यहां तक स्टोरी सभी को समझ में आ गई जी? ओके ठीक है, हम्म, हम्म। ओके ठीक है, आ जाओ जी। ओके चलो यार। हाँ सर कितना भगाओगे बच्चे? हाँ बच्चों को भगा रहा हूँ मैं, ठीक है। देखो यार यही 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 है भाई, तुम्हारे क्लास में वेटिंग है, मैं मानता हूँ यार तुम बड़े लोग हो यार, you are a very biggest, हम लोग छोटे लोग हैं यार अभी, ठीक है ना। कहते ना यार कि राजा के दरबार में ना ज्यादा लोगों को न्योता नहीं मिलता है, ठीक है ना। हमारे क्लास में बहुत सीरियस बच्चे हैं और ये लोग सिलेक्शन करवा देंगे। नया आईडी बना के आ गया यार, हैं क्या बात है। सुनो ये क्लियर हो गया, परकुंजे फाइबर मेरा बन गया। अब सुनिए, the fibres, these fibers along with the right and left bundles are known as a bundle of His. तो बंडल ऑफ हिज कौन बना रहा है बच्चों? बंडल ऑफ हिज तुम्हारे पास देखो फिर से एक नया आ गया, कितने लोग आ रहे हैं यार ये लोग है, है? देखो तो बंडल ऑफ हिज कौन बना रहा है जी? राइट और लेफ्ट तुम्हारे बंडल और Purkinje fibre. Bundle of His तुम्हारे कौन बना रहा है? Right plus left bundle plus Purkinje fibre, ये मिलके तुम्हारे बंडल ऑफ हिज बना रहे हैं क्या? क्लियर है? आइए जी। This nodal musculature has the ability to generate the action potential without any external stimuli. इसका मतलब क्या? वो आपका ऑटो एक्साइटेबल है बच्चों, ये आपका ऑटो एक्साइटेबल है, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे खुद का ही इंपल्स जनरेट कर ले रहा है। However the number of action potential that could be generated in the minute vary at the different parts of the nodal system. ये बात बहुत जरूरी है। क्या सेम ही तुम्हारे पास होगा क्या हर जगह? नहीं। एसए नोड में 75 बिट्स पर मिनट बनता है, लेकिन एवी नोड में अलग होगा, तो अलग अलग जगह पे अलग अलग प्रकार से बनता है आपको। ओके ठीक है, हम्म, ठीक है, आइए जी आगे सुनो जी। SA node can generate the maximum number of action potential that is 70 to 75 beats per minute. Per minute यहाँ पे ध्यान रखना minus to the power minus one है, ठीक है। अब is responsible for initiating and maintaining the rhythmicity contractile activity of the heart. इसका मतलब क्या है बच्चों कि हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कराने के लिए ये चीज बहुत जरूरी है। देयरफॉर एसए नोड को अपन क्या कहते हैं? पेस मेकर कहते हैं जी। पेस मेकर क्यों? तो ये तुम्हारा देखो, अब ये तुम्हारा स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बन गया क्या? एसए नोड जो है वो ऑटो रिदमिसिटी को मेंटेन कर रहा है, hence it is called as pacemaker. तो असर्शन और रीजन दोनों करेक्ट है और रीजन प्रॉपर्ली आपका समझा रहा है जी, ठीक है। आइए जी अब, लेकिन एवी नोड को अपन क्या कहते हैं बच्चों? एवी नोड को यहां पे मैं लिखवा दूं क्या? एवी नोड को अपन पेस सेटर कहते हैं।
ओके, पेस सेटर कहते हैं बच्चों। आ जाओ जी। अब our heart normally beat 70 to 75 times per minute. Average हमारी बीटिंग जो है वो 72 बीट्स पर मिनट होती है बच्चों, ये हमारी एवरेज बीटिंग टाइम होती है। ओके चलो, यहां तक कोई डाउट है किसी को बच्चों? यहां तक is there any doubt, single utter of doubt किसी को भी थोड़ा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। कार्डियक साइकिल और ये ईसीजी ना, ये मैं अगली क्लास में लेता हूँ। इस तीन टॉपिक और इंपॉर्टेंट है, कार्डियक साइकिल, ईसीजी और डबल सर्कुलेशन, ठीक है। अगला क्लास रखवा देते हैं अपन मंडे को और उसमें मैं इसको खत्म कर देता हूँ, फाइन। ओके आइए जी, थोड़ा सा आज डिस्ट्रैक्ट भी कर लिया, कार्डियक साइकिल बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको फ्रेश माइंड से अपन खत्म कर लेंगे, ठीक है। ओके आइए, कोई दिक्कत है किसको यहाँ तक? यहाँ तक ओके नहीं, इसमें कंसेप्चुअल टॉपिक है वो। ओके चलो यार, हाँ मंडे को कर लेंगे ना। आइए जी, हाँ फैमिली भी करवाना है, संडे को तो टेस्ट होता है ना, संडे को टेस्ट होता है, संडे को तो मैं मतलब छुट्टी देता हूँ ना, बच्चे एग्जाम देने जाते हैं जी। ओके आइए जी, पैराग्राफ वाइज क्वेश्चन क्यों नहीं ले रहे हो? मैं साथ में ले लूंगा यार, सब साथ में ले लूंगा, ठीक है। चलिए, कोई डाउट है क्या? एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और प्लीज एक सुंदर सा कमेंट डाल के जाना, सारे स्पैमर्स के लिए मुंह पे एक तमाचा होना चाहिए, ऐसा एकदम कमेंट डाल के एकदम जाना, ठीक है। ओके इतना तुम रिवाइज कर लोगे क्या बच्चों? इतना तुम रिवाइज कर लोगे? छह बजे आज कोई क्लास नहीं है बच्चों, आज कोई क्लास नहीं है, ठीक है। वो क्या है ना, एनयूईटी का पूरा पेपर सेट कर रहा हूँ ना, आज का और कल का दिन उसी में जाएगा पूरा, मतलब पंद्रह पेपर सेट हो गया, रिव्यू करना है बस। जिसने भी एनयूटी बाय नहीं किया भाई, क्यों नहीं बाय कर, बाय करने वाले नहीं करने वाले, मैंने इसका फिर रेट बढ़वा दूंगा, बाय कर लेना, ठीक है। सभी लोग बाय कर लेना और मुझे व्हाट्सएप पे इस नंबर पे स्क्रीनशॉट इनवॉइस का भेज देना, ठीक है। ओके ठीक है, चलो मिलते हैं बच्चों अपन अगले क्लास में। अभी के लिए बस इतना ही guys, thank you thank you thank you. और जो बच्चे सोचते हैं ना कि मैं सिलेबस कंप्लीट नहीं कराऊंगा वाईटी पे, तुम देखते चले जाना। ओके क्या करूँ, बाय कर लूँ? हाँ कर ले, ठीक है। एनएफएसटी वालों को फ्री नहीं मिलेगा, नहीं, ठीक है। चलो thank you guys, thank you. अभी रिकॉर्डिंग अवेलेबल होगा, एक फीडबैक डाल देना, ठीक है। चलो जय हिंद, बाय बाय।